हेलो दोस्त, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो कैसे हैं आप सब लोग, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे, एकदम बिंदास होंगे और बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो एक बार सभी दोस्त बताएंगे कैसे हैं आप सब लोग, कैसे हैं आप सब लोगों के हलचल, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई। एक ऐसा टॉपिक, एक ऐसा महत्वपूर्ण टॉपिक बार बार पढ़ने के बाद भी एक ही जवाब आता है मन से कि ये टॉपिक जी समझ में नहीं आया है, क्योंकि इसके साथ एक वर्ड जुड़ा हुआ है एडवांस मैथ। और जब एडवांस मैथ की बात होती है तो दोस्त हम लोगों के तोते उड़ जाते हैं कि भाई हम लोगों से ये टॉपिक नहीं हो पाएगा, हम लोगों से ये टॉपिक नहीं हो पाएगा। हम पहले से ही लगा के चल रहे होते हैं कि एक दो क्वेश्चन छूटेगा। मैंने बहुत लोगों को बात करते हुए सुना है, मैंने बहुत लोगों से अगर मैं बात करता हूं तो पूछता हूं कि भाई कैसा स्कोर चल रहा है, कि जी एक दो क्वेश्चन छोड़ दो, बस मेंसुरेशन के एक दो क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं, बाकी हमारे सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं। तो बच्चा पहले से ही इमेज बनाए हुए है कि मेंसुरेशन के क्वेश्चंस जो हैं वो छुटने वाले हैं। मैं आप लोगों को एक चीज बता दूं कि एक दो क्वेश्चन छूटने का मतलब है बहुत पीछे मेरिट में जाना। उस मेरिट में अगर हम लोग बरकरार रहना चाहते हैं तो इन एक दो क्वेश्चंस पे हम लोगों को कमांड बनानी होगी। अब आप कहेंगे जी एक दो क्वेश्चंस के लिए हम इतनी मेहनत क्यों करें, तो भाई मेहनती तो नहीं है, मेंसुरेशन में मेहनती नहीं है। केवल दो तीन कॉन्सेप्ट अगर आप लोगों ने पढ़ लिए और फॉर्मूले याद कर लिए तो दोस्त मेंसुरेशन में मेंसुरेशन जितना आसानी चैप्टर कोई नहीं है। मैं बस आप लोगों से यह कहना चाह रहा हूं कि सबसे पहले आप लोगों को अपने दिमाग के अंदर जो कूड़ा भरा हुआ है मेंसुरेशन को लेके मेरे दोस्त उसको साफ करना होगा। उसे मन में यह सोचना होगा कि यार ये भी तो एक चैप्टर ऐसा ही है जैसे मैं लाभ हानि करता हूं, ये भी तो एक चैप्टर परसेंटेज की ही तरह है, तो फिर मैं मेंसुरेशन से इतना डर क्यों रहा हूं। और जहां आपको यह पता है कि मेंसुरेशन से दो क्वेश्चन आने हैं और दो क्वेश्चन का मतलब है कि पचास हजार साठ हजार लोगों से आगे या पीछे जाना। भाई दो क्वेश्चन कर लेते हो तो आप पचास साठ हजार लोगों से आगे चले जाओगे और इन दो क्वेश्चन को छोड़ दोगे तो पचास साठ हजार लोगों से पीछे आ जाओगे। तो मेरे दोस्त मैं ये कहना चाह रहा हूं कि बहुत जगह जो है ये मेंसुरेशन चैप्टर जो है ये आपके सिलेक्शन को भी डिसाइड कर सकता है और ये सिलेक्शन से आपको बाहर का रास्ता भी दिखा सकता है। अगर एक तरफ आप लोगों को एक छोटा सा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिया और आपने मेंसुरेशन का समझ के ये कह के छोड़ दिया जी मेंसुरेशन तो हमने पढ़ी नहीं है और पूरी दुनिया ने वो किया है, तो भाई वो आप लोगों को केवल पछताने के अलावा और कुछ नहीं देके जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सभी को राधे राधे, सभी को दोस्त जय हिंद। आप लोगों को ठानना होगा कि जब तक मेंसुरेशन खत्म नहीं हो जाती है तब तक हम लोग बने रहेंगे और इस बार नहीं तो कभी नहीं, इस बार चीजें हम लोगों को सीखनी होंगी, हर हाल में मुझे सीखनी होंगी।
ठीक है, कल वाला रिव्यू वाले क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं थी, मतलब इतने सारे क्वेश्चंस हमने किए उसी के जैसा वो क्वेश्चन था और वो क्वेश्चन हमने रिव्यू के लिए डाल दिया। बाद में मतलब मुझे लगा कि यार कितनी बेकार चीज हम लोगों ने की है, कुछ नहीं करना था, 79 की गुणा 99 में करनी थी, ये उसका योग आ जाएगा। फिर उसे 80 पारियों में 100 का औसत लाना था तो टोटल 8000, 8000 में से वो घटा दोगे तो 80 पारी में रन आपके आ जाएंगे कि 80 पारी में रन कितने बनाए। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, शायद उसे मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। फ्रेश रहिए, कूल रहिए, बहुत शांति से पढ़िए, बहुत शांति से पढ़िए और दोस्त चीजों को समझने की कोशिश करिए, है ना। तो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं मेंसुरेशन, और मेंसुरेशन ऐसे स्टार्ट नहीं करूंगा दोस्त, आपकी आपकी परमिशन की जरूरत पड़ेगी मेंसुरेशन स्टार्ट करने में। तो दिल से स्वागत किया जाए एक बार मेंसुरेशन का, मेरा नहीं, दिल से स्वागत किया जाए एक बार मेंसुरेशन का कि हाँ आज हम वास्तव में मेंसुरेशन सीखने आए हैं और आज हम मेंसुरेशन सीख के ही जाएंगे। और ऐसा नहीं है दोस्त आज ही खत्म करा दूंगा, जब तक हम लोगों को लगेगा कि हाँ प्रॉपर क्लास चल रही है, प्रॉपर चीजें हम लोगों के समझ में आ रही हैं, तब तक ही मैं इस क्लास को चलाऊंगा। बिल्कुल भी आप मैराथन देख के घबराना नहीं है कि मैराथन लिखा हुआ है तो हम लोग इसे 10-20 घंटे की चलाने वाले हैं, 5-6 घंटे की चलाने वाले हैं। नहीं, ये तब तक चलेगी जब तक आपका सपोर्ट रहेगा, ये तब तक चलेगी जब तक चीजें आपके दिमाग में आएंगी। नहीं होगा कल हो जाएगा, कल नहीं होगा परसों हो जाएगा, परसों नहीं होगा उससे अगले दिन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मेरा मैराथन लिखवाने का मेन मोटो ये था कि मुझे इस चैप्टर में समय चाहिए ज्यादा, और वो समय जो है वो मैं एक एक घंटे की क्लास लेके नहीं ले सकता। तो आज 2-3 घंटे की क्लास होगी तो मुझे ऐसे ही क्लास को बढ़ा बढ़ा के समय ज्यादा मिल जाएगा, और अगर मुझे समय ज्यादा मिल गया तो दोस्त मुझे इतना भी यकीन है कि मैं आप लोगों के दिमाग में चीजों को डाल दूंगा। ठीक है भाई, स्टार्ट करूं? <laughs> स्टार्ट करने जा रहे हैं मेरे दोस्त मेंसुरेशन। मेंसुरेशन यानी क्षेत्रमिति हम लोग बात कर रहे हैं बेटा। एक एक पॉइंट को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, मैं आसान बना दूंगा बेटा आप लोगों के लिए, आप लोग दिक्कत मत लेना, बिल्कुल भी आप लोग इसमें मत घबराना। हर एक चैप्टर से आसान चैप्टर लगेगा आप लोगों को मेंसुरेशन। मैं बात कर रहा हूं मेरे साथी क्षेत्रमिति की, मैं बात कर रहा हूं क्षेत्रमिति की। अब सबसे पहले इसकी इंपॉर्टेंस देख लें कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, रेलवे पुलिस में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, उस पर हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं मेरे साथी। ठीक है, तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की अगर मैं बात करता हूं, डीपी कांस्टेबल की बात करता हूं, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की बात करता हूं मेरे दोस्त, तो यहां से जो है वो दो क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे।
एक क्वेश्चन तो है ही, दो क्वेश्चन मैक्सिमम आ सकते हैं, तो मैं कह सकता हूं एक से दो क्वेश्चन आप लोगों को यहां से देखने को मिलेंगे, एक से दो क्वेश्चन यहां से आप लोगों को देखने को मिलेंगे और बढ़िया लेवल का क्वेश्चन जो है वो लास्ट टाइम यहां से पूछा गया है। आरपीएफ की बात करता हूं मेरे दोस्त, आरपीएफ रेलवे पुलिस फोर्स या रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स कुछ भी कह सकते हैं। तो आप लोग यहां से जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं वो दो से तीन क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो ये चैप्टर जो है अपने आप में इंपॉर्टेंट तो है, चाहे आप किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हैं दोस्त, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चैप्टर बड़ा खतरनाक तो है ही, क्वेश्चन तो यहां से बनती ही है, लेकिन सबसे सबसे खास बात है, सबसे खास बात है कि बच्चे यहां से क्वेश्चन जो बनते हैं वो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं। पहली बात, कुछ रूल्स मैं इसमें फॉलो करने वाला हूं। पहला रूल ये है कि अगर आप लोग फर्जी कमेंट करेंगे तो मैं आपका रिप्लाई बिल्कुल भी नहीं करूंगा, मैं आपके जेन्युइन कमेंट का भी रिप्लाई नहीं करूंगा दोस्त। अगर फर्जी कमेंट पे आप लोग ध्यान देंगे, ठीक है, तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग थोड़ा सा पेशेंस बना के रखें, थोड़ा सा चीजों को समझने की कोशिश करें और ये मेरी गारंटी है कि आप लोगों को चीजें समझ में आ जाएंगी, हंड्रेड परसेंट चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। सब में आएगा बेटा, ऐसा कोई पेपर ही नहीं बना जिसमें इस यहां से क्वेश्चन ना आता हो। आप लोगों को बहुत जगह देखने को मिल जाएगा, अर्थमेटिक आता है, एडवांस नहीं आता है, तो एडवांस का ये चैप्टर जो है ये अर्थमेटिक में ही काउंट किया जाएगा, अर्थमेटिक के अंदर ही पूछा जाएगा, ठीक है भाई। चलिए अब थोड़ा सा ध्यान से सुनिए, आरपीएफ की वैकेंसी कब आएंगी, कब फॉर्म आएंगे, दिल्ली पुलिस के फॉर्म कब आएंगे, दिल्ली पुलिस में ये चैप्टर कब कराओगे, ये फर्जी क्वेश्चन दोस्त मुझसे मत पूछना। और अगर पूछना ही है तो अपने अपने कमेंट जो है अपने कमेंट करते रहना, मैं जवाब देने वाला नहीं हूं, ठीक है। अब सुनना मेरी बात को दोस्त, मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं आप लोगों का क्षेत्रमिति करने जा रहा हूं, मेंसुरेशन करने स्टार्ट जा रहा हूं बेटा। तो मेंसुरेशन क्षेत्रमिति, क्षेत्रमिति यानी कि किसी भी एरिया, कोई भी एरिया आप लोगों को दिया हुआ है उसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। कोई भी स्पेस आप लोगों को दिया हुआ है उसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। कोई भी फिगर आप लोगों को दी हुई है उसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो मेंसुरेशन जो है बेटा वो दो पार्ट में डिवाइड है। सबसे पहले इसका आज जो है वो काफी देर तक तो थ्योरी पार्ट चलेगा। एक टू डी होता है जिसे कहते हैं टू डायमेंशन, और एक होता है मेरे दोस्त थ्री डी। बहुत शांति से बहुत आराम से पढ़ा रहा हूं, इसीलिए मैंने इस संडे को चुना है जिससे कि आप लोगों को अच्छा खासा टाइम दे पाऊं। थ्री डी का मतलब होता है थ्री डायमेंशन।
थ्री डायमेंशन, डायमेंशन का मतलब होता है विमाएं, यानी थ्री डी के अंदर होंगी बेटा तीन विमाएं और टू डी के अंदर होंगी दोस्त टू डी दो विमाएं। दो विमाएं यानी कि जब हम लोग टू डी की बात कर रहे होते हैं तो हम लोग लंबाई और चौड़ाई की बात कर रहे होते हैं। जब हम थ्री डी की बात कर रहे होते हैं तो दोस्त हम लोग लंबाई की भी बात करते हैं, चौड़ाई की भी बात करते हैं और ऊंचाई की भी बात करते हैं। तो ये किस में आ जाएगा मेरे दोस्त, ये थ्री डी में आ जाएगा। ठीक है, जब हम लोग टू डी की बात करते हैं तो क्वेश्चन में हम लोगों से एरिया के बारे में बात हो रही होती है, यानी कि क्षेत्रफल के बारे में बात हो रही होती है। दूसरी चीज हम लोगों से पेरीमीटर के बारे में बात हो रही होती है मेरे दोस्त, पेरीमीटर के बारे में बात हो रही होती है। इसको कहा जाता है परिमाप बोला जाता है। लेकिन जब हम लोग थ्री डी की तरफ जाते हैं, जब हम लोग थ्री डी की तरफ जाते हैं तो दोस्त हम लोगों से बात होती है वॉल्यूम की बात होती है, वॉल्यूम की बात होती है यानी कि आयतन की बात होती है। हम लोगों से सरफेस एरिया की बात होती है, हम लोगों से सरफेस एरिया की बात होती है यानी कि पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात हम लोगों से हो रही होती है, चाहे वो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हो, चाहे वो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो, बेटा इनके बारे में हम लोग बात कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले मैंने मेंसुरेशन को दो पार्ट में डिवाइड किया मेरे दोस्त, टू डायमेंशन यानी दो विमाओं वाला, थ्री डायमेंशन, थ्री डायमेंशन तीन विमाओं वाला। दो डायमेंशन मतलब लंबाई और चौड़ाई, लेंथ और ब्रेथ दोनों होंगे, और थ्री डायमेंशन मतलब लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों होंगे। ठीक है भाई, अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं यहीं पे बात करता हूं बेटा, टू डायमेंशन में हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है, क्वेश्चन कहां कहां से आते हैं, उन पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जो हम लोग शुरुआत करेंगे टू डायमेंशन की, वो ट्रायंगल से शुरुआत करेंगे। ट्रायंगल से शुरुआत करेंगे दोस्त, हम लोग त्रिभुज से शुरुआत करेंगे। इसके बाद जो है ट्रायंगल के बाद जो है हम लोग क्वाड्रिलेटरल पढ़ेंगे। क्वाड्रिलेटरल का मतलब होता है मेरे साथी चतुर्भुज होता है। तीन भुजाओं वाले को त्रिभुज कहा जाता है और चार भुजाओं वाले को दोस्त चतुर्भुज बोला जाता है। और इस चतुर्भुज के अंदर हम लोग पढ़ने क्या क्या वाले हैं वो सारी चीज बता देता हूं। सबसे पहले हम लोग रेक्टेंगल पढ़ेंगे। रेक्टेंगल आप लोगों का फेवरेट टॉपिक हो सकता है, जिसे हम लोग आयत कहते हैं। दूसरा इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर हम लोग पढ़ेंगे बेटा स्क्वायर पढ़ेंगे, जिसे हम लोग वर्ग कहते हैं। तीसरा हम लोग इसके अंदर पैरेललोग्राम पढ़ेंगे। तीसरा इसके अंदर हम लोग पैरेललोग्राम पढ़ेंगे, जिसे हम लोग समांतर चतुर्भुज कहते हैं। समांतर चतुर्भुज कहते हैं मेरे दोस्त, समांतर चतुर्भुज बोलते हैं।
और चौथा हम लोग इसके अंदर जो पढ़ने वाले हैं मेरे साथी वो रोहम्बस पढ़ने वाले हैं। चौथा जो हम लोग पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक रोहम्बस पढ़ने वाले हैं, यानी जिसे समचतुर्भुज बोला जाता है। क्वेश्चन डायरेक्टली आप लोगों से 2017-2020 में दिल्ली पुलिस में पूछे गए हैं। यहां पांचवा जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो ट्रपेजियम पढ़ने वाले हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं मेरे साथी, जिसे हम लोग कहते हैं समलंब चतुर्भुज बोलते हैं, समलंब चतुर्भुज बोलते हैं। ये जो होते हैं ये चतुर्भुज होते हैं, तो ये सारे चतुर्भुज हम लोगों को पढ़ने हैं। मैं फिर से एक बार रिकॉल कराता हूं, धीरे धीरे चीजों को समझते हैं। शुरुआत जो करेंगे हम लोग ट्रायंगल से शुरुआत करेंगे। ट्रायंगल में दोस्त हम लोग त्रिभुज पढ़ रहे होंगे, मतलब ट्रायंगल त्रिभुज होता है। सेकंड हम लोग क्वाड्रिलेटरल पढ़ रहे होंगे। क्वाड्रिलेटरल में दोस्त हम लोग कैसे पढ़ेंगे, रेक्टेंगल से शुरुआत करेंगे, रेक्टेंगल पढ़ेंगे, स्क्वायर पढ़ेंगे, पैरेललोग्राम पढ़ेंगे, रोम्बस पढ़ेंगे, ट्रेपेजियम पढ़ेंगे। ये सारे जो हैं ये आपके क्वाड्रिलेटरल में काउंट होने वाले हैं। नेक्स्ट इसके अंदर ही जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो मेरे दोस्त सर्किल पढ़ने वाले हैं। तीसरा जो टॉपिक हम लोगों का होगा वो सर्किल होगा, और सर्किल यानी वृत्त को हम लोग पढ़ने वाले हैं। और इसका जो लास्ट टॉपिक होगा वो हेक्सागन होगा, यानी कि षटभुज को भी इसी के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसका जो लास्ट टॉपिक होगा वो षटभुज होगा। ये है दोस्त, ये है दोस्त हम लोगों का 2D का सिलेबस जो हमें 2D के अंदर पढ़ना है। आप लोग एक बार इसका फोटो छाप देंगे कि क्या-क्या हम लोगों को 2D के अंदर पढ़ना है। ये है मेरे साथी 2D का आप लोगों का सिलेबस। अगर मैं बात करता हूं कि 3D के अंदर हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है, अगर मैं बात करता हूं मेरे दोस्त 3D के अंदर हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है, तो 3D के बारे में थोड़ा सा सुनेंगे। 3D के अंदर दोस्त हम लोगों को सबसे पहले जो पढ़ना है वो क्यूबॉइड पढ़ना है। क्या पढ़ना है? तो आप कहेंगे क्यूबॉइड पढ़ना है, जिसे घनाभ बोला जाता है। ठीक है भाई। दूसरी चीज जो हम लोगों को पढ़नी है इसके अंदर, इसके अंदर हम लोगों को क्यूब पढ़ना है, जिसे हम लोग घन कहते हैं। ठीक है। अगर मैं तीसरी चीज हम आप लोगों से पूछूं तो तीसरी चीज इसके अंदर पढ़ना है right circular cylinder. Right circular cylinder होता क्या है वो अभी थोड़ी देर में देखेंगे, क्या-क्या चीजें ये होती हैं, सबकी इमेज से हम लोग समझेंगे कि एक्चुअल में ये बवाल है क्या। तो बेलन इसे बोला जाता है, राइट सर्कुलर सिलेंडर यानी कि बेलन इसे बोला जाता है। कह रहा भैया जी सूत्र लिख दो, भैया सूत्र पे तो अभी आया ही नहीं हूं, सूत्र रुक जाओ थोड़ी देर। तो चौथी चीज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो राइट सर्कुलर कौन पढ़ने वाले हैं, कौन पढ़ने वाले हैं, यानी जिसे कहा जाता है मेरे दोस्त शंकु बोला जाता है।
पांचवी चीज की अगर इसी के अंदर बात करूं तो हम लोग स्फीयर पढ़ने वाले हैं, जिसे हम लोग गोला कहते हैं। क्या कहते हैं? गोला कहते हैं। और छठी चीज इसके अंदर जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो हेमिस्फीयर पढ़ने वाले हैं, जिसे मेरे साथी अर्धगोला कहते हैं। क्या कहते हैं? तो आप कहेंगे अर्धगोला कहते हैं। और आठ छठी चीज कितनी हो गई? तीन चार छह हो गई। सातवीं चीज जो होती है, सातवीं चीज जो होती है इसके अंदर फ्रस्टम ऑफ कोन पढ़ने वाले हैं, यानी कि दोस्त छिन्नक पढ़ने वाले हैं। प्रिज्म और पिरामिड आप लोगों से नहीं पूछा जाता है, इसलिए हम लोग इसके अंदर प्रिज्म और पिरामिड दोस्त नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। तो ध्यान से सुनिएगा बेटा, ये हम लोगों का जो है ये सिलेबस है। उल्टी बाल्टी ये रहा, उल्टी बाल्टी फ्रस्टम ऑफ कोन दोस्त ये रहा। अब जो है अब हम शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्त ट्रायंगल से। तो एक बार ना पहले इसका पूरे का पूरे फोटो ले लो आप लोग। फोटो लेने के बाद जो है हम लोग शुरुआत करेंगे मेरे दोस्त, शुरुआत करेंगे किससे? शुरुआत करेंगे दोस्त ट्रायंगल से शुरुआत कर रहे होंगे। ठीक है, शंकु में ही छिन्नक आता है क्या? बात करेंगे, जब शंकु पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा बेटा शंकु में छिन्नक आता है या नहीं आता है। चलिए हेडिंग डालिए अपनी कॉपी पर दोस्त ट्रायंगल। हेडिंग डालिए अपनी कॉपी पर मेरे साथी, ट्रायंगल क्या होता है डिटेल में बात करेंगे। बड़ा टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है दोस्त, क्वेश्चन बहुत बनते हैं और बहुत टाइप के ट्रायंगल होते हैं, इसलिए थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है। ट्रायंगल यानी त्रिभुज क्या होता है? राज यादव, मैंने पहले ही कहा था। हाँ, इसके बीच में जो है वो पॉलीगन भी करेंगे, विकर्णों की संख्या पूछ लेता है। इन दोनों के बीच का टॉपिक होगा, इन दोनों के बीच का टॉपिक होगा। 2D खत्म करके और 3D को स्टार्ट करने से पहले एक पॉलीगन कराऊंगा जिसे बहुभुज कहा जाता है, जिसे मेरे साथी बहुभुज बोला जाता है। ठीक है, चलिए, हाँ पंचभुज नहीं होता, पंचभुज इसी के अंदर आता है, हम लोग बहुभुज करेंगे। ठीक है, नहीं प्रिज्म और पिरामिड नहीं आता है, और अगर आता होगा तो उसे काउंट कर लेंगे। अभी फिलहाल जो है आप लोग ट्रायंगल पे ध्यान दो कि ट्रायंगल होता क्या है, कैसे करना है। और दोस्त आज ये सोच के अब क्लास में बैठना कि आज के बाद हम लोग मेंसुरेशन नहीं पढ़ेंगे, आज के बाद हम केवल मेंसुरेशन, मतलब आज के बाद नहीं, आज जो स्टार्ट हो रहा है इसे खत्म करने के बाद हम जीवन में कभी मेंसुरेशन नहीं पढ़ेंगे, हम केवल और केवल जो है वो प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, अब सुनना मेरी बात को, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाने जा रहा हूं, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो देखिए ध्यान से सुनिए, अगर कोई आप लोगों से पूछे कि ट्रायंगल क्या होता है, त्रिभुज क्या होता है, तो नाम से ही कंफर्म हो रहा होगा ट्राई एंगल, यानी जिसमें तीन कोण होते हैं, ऐसे ऐसी आकृति को हम लोग त्रिभुज कहते हैं। या मैं बेसिक भाषा में बात करूं, बेसिक देसी लैंग्वेज में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ए, तीन भुजाओं से मिलकर बनी कोई भी बंद आकृति, तीन भुजाओं से मिलकर बनी कोई भी बंद आकृति, उसे हम लोग त्रिभुज कहते हैं। जैसे तीन भुजा तो ये भी है, तो क्या ये बंद आकृति है? तो आपने कहा ये चारों तरफ से बंद आकृति नहीं है, तो दोस्त ये त्रिभुज नहीं कहलाएगा। त्रिभुज वही कहलाएगा जिसमें तीन भुजाएं होती हैं, तीन साइड्स होती हैं, थ्री साइड्स होती हैं और एक क्लोज्ड फिगर होती है, उनसे मिलकर जो आकृति बनती है दोस्त उसे ही त्रिभुज कहा जाता है। ठीक है, अगर मैं बात करूं कि त्रिभुज में इसे ए मान लेता हूं, इसे बी मान लेता हूं, इसे सी मान लेता हूं, तो बेटा त्रिभुज के तीनों कोनों का योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। अब आपके दिमाग में आएगा जी आज तक हमें ये पता नहीं चला कि त्रिभुज के तीनों कोनों का योग जो होता है वो 180 ही क्यों होता है। तो ये चीज की हम लोग बात करेंगे दोस्त बहुभुज के अंदर, पॉलीगन के अंदर की त्रिभुज के तीन कोनों का योग जो होता है वो 180 ही क्यों होता है। ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर मैं कहूं कि तीन भुजाओं से मिलकर बनी कोई भी बंद आकृति, तीन भुजाओं से मिलकर बनी कोई भी बंद आकृति, उसे हम लोग त्रिभुज कहते हैं। और पहला पॉइंट हम लोगों ने यह सीखा कि त्रिभुज के तीनों कोनों का योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। ठीक है, दूसरी बात, अब जब त्रिभुज की डेफिनेशन बन चुकी है, त्रिभुज की डेफिनेशन हम लोगों के समझ में आ चुकी है, तो क्वेश्चन एक और उठता है। क्वेश्चन ये उठता है कि क्या कभी भी तीन भुजा अगर वो हमें देगा क्या हमेशा त्रिभुज बन जाएगा? तो मेरा जवाब होगा हमेशा त्रिभुज नहीं बनेगा। तो फिर त्रिभुज के बनने की कंडीशन क्या है? तो यहां एक साइड में अपनी कॉपी में लिखेंगे कि कंडीशन ऑफ, मतलब त्रिभुज के बनने की कंडीशन क्या है। यहां पे लिखेंगे कोई भी कोई भी साइड्स जो है कब त्रिभुज बना पाएंगी, उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं, उन कंडीशन को देखिए बेटा, उनके लिए कुछ शर्तें हैं। शर्तें ये कहती है कि कोई भी दो साइड का सम जो है हमेशा तीसरी साइड से बड़ा आना चाहिए, तभी हम लोग त्रिभुज बना पाएंगे। जैसे अगर मैं इन दोनों साइड्स का सम करता हूं, ए बी और ए सी का सम करता हूं, तो ये हमेशा बड़ा आना चाहिए तीसरी भुजा से, यानी ये बीसी से बड़ा आना चाहिए। आप कहोगे जी इन दोनों का सम करें, अगर हम एसी और बीसी का सम करें तो मैं कहूंगा कि ये हमेशा एबी से बड़ा आना चाहिए।
आप कहोगे जी हम बीसी और एबी का सम करें, एबी और बीसी का सम करें, तो मैं कहूंगा मेरे दोस्त ये एसी से बड़ा आना चाहिए। यानी कोई भी दो साइड का सम जो है हमेशा तीसरी से बड़ा आना चाहिए। अगर ऐसा हुआ है तो ही त्रिभुज बन पाएगा और अगर ऐसा नहीं है तो त्रिभुज नहीं बन पाएगा। जैसे एग्जाम्पल के साथ अगर मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूं मेरे साथी, मैंने आप लोगों से क्या कहा, मैंने आप लोगों से कहा कि ये जो है ये तीन साइड आप लोगों को दी हुई है, क्या ये कभी त्रिभुज बन पाएगा? क्या ये कभी त्रिभुज बना पाएंगे? तो आप ये कहेंगे जी दो भुजाओं का योग जो है वो तीसरी से बड़ा होना चाहिए। तो जब आप इन दोनों भुजाओं का योग करते हैं तो क्या वो तीसरी से बड़ा है? तो आप कहेंगे तीसरी से तो बड़ा नहीं है। अगर तीसरी से बड़ा नहीं है तो ये साइड कभी भी ट्रायंगल नहीं बना पाएंगे, ये साइड जो है वो कभी भी ट्रायंगल दोस्त नहीं बना पाएंगी। एक और एग्जांपल मैं आप लोगों के सामने कहता हूं, मैंने आप लोगों से कहा 5 7 6, मैंने आप लोगों से कहा किसी भी त्रिभुज की क्या ये तीनों साइड हो सकती हैं? तो आपने कहा जी मैं एक बार कंडीशन को चेक कर लेता हूं। मैंने इन दोनों को जोड़ा, 7 और 5 12 बड़ा है 6 से, मैंने इन दोनों को जोड़ा 7 और 6 13 बड़ा है 5 से, मैंने 5 और 6 को जोड़ा 11 बड़ा है 7 से, यानी कि यहां जो है दो साइड का सम जो है वो तीसरी से हर केस में बड़ा आ रहा है। तो ऐसे केस में बेटा त्रिभुज बन पाएगा, ऐसे केस में जो है ये त्रिभुज बन पाएगा, यानी ये वाली साइड जो है ये त्रिभुज को आसानी से बना देंगी। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूं, क्या ये जो है कभी त्रिभुज बना पाएगा? मैंने आप लोगों से पूछा एक त्रिभुज की क्या ये साइड हो सकती है क्या? 3 2 5, 3 2 5 क्या कभी किसी त्रिभुज की साइड हो सकती है? तो आपने कहा जी 3 और 2 5 है, और ये दो साइड का सम हमेशा बड़ा होना चाहिए तीसरी से, ये बड़ा तो नहीं है, ये तो बराबर है, बराबर है तो दोस्त कभी भी त्रिभुज नहीं बनेगा। कंडीशन ही ये कहती है कि कोई सी भी दो साइड जोड़ लो वो हमेशा बड़ी आनी चाहिए तीसरी साइड से। अगर ऐसा पॉसिबल है तो त्रिभुज बनेगा, ट्रायंगल बनेगा, और अगर ऐसा पॉसिबल नहीं है, चाहे बराबर आ जाए चाहे छोटा आ जाए, तो दोस्त त्रिभुज नहीं बनेगा। ठीक है, ये बात समझ में आ गई क्या? बहुत शानदार। तो सबसे पहले त्रिभुज के बनने की कंडीशन क्या होती है कि कोई सी भी दो साइड का सम जो है वो हमेशा तीसरी साइड से बड़ा होना चाहिए।
बात क्लियर है बेटा? बेटा ये बेचा नहीं, ये जो है ये है सम वाला कॉन्सेप्ट। डिफरेंस वाला कॉन्सेप्ट क्या कहता है, अंतर वाला कॉन्सेप्ट क्या कहता है? अंतर वाला कॉन्सेप्ट ये कहता है अगर दो साइड का डिफरेंस आप लोग लेते हैं, अगर दो साइड का डिफरेंस आप लोग लेते हैं तो ये हमेशा तीसरी साइड से छोटा आना चाहिए। अगर दो साइड का सम लेंगे तो वो हमेशा तीसरी से बड़ा आना चाहिए, और अगर दो साइड का डिफरेंस लेते हैं, अगर आपने इन दोनों का डिफरेंस ले दिया मेरे दोस्त, तो हमेशा वो तीसरी साइड से छोटा आना चाहिए। आपने कहा जी क्या अगर मैं इन दोनों का डिफरेंस लूंगा, क्या अगर मैं इन दोनों का डिफरेंस लूंगा तो वो भी छोटा आएगा क्या इससे? तो मैं कहूंगा बिल्कुल छोटा आएगा। आपने कहा जी अगर मैं इन दोनों का डिफरेंस लेता हूं, ए बी और बी सी का डिफरेंस लेता हूं, ए बी और बी सी का डिफरेंस लेता हूं, तो आप कहेंगे हमेशा छोटा आएगा, ए सी से छोटा आएगा। तो बेटा डिफरेंस के केस में जो होता है, दो साइड का डिफरेंस जो होता है वो हमेशा छोटा होता है तीसरी साइड से, और दो साइड्स का जो सम होता है वो हमेशा बड़ा होता है तीसरी साइड से। ये बात समझ में आ गई क्या? पांच दो तीन से बड़े हैं ऐसा नहीं, नहीं बेटा, कोई से भी दो साइड। अब बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि इन दो साइड्स को ले लो जी, पांच और तीन आठ, आठ तो दो से बड़ा है, ठीक है आपकी बात मैंने मान ली, आठ जो है वो दो से बड़ा है। आपने कहा जी मैं इनको भी ले सकता हूं, पांच और दो सात, सात जो है वो तीन से बड़ा है, ये दोनों तो सेटिस्फाई हो रही हैं। तो मैं ये कह रहा हूं भैया ये तो सेटिस्फाई नहीं हो रही, तीन और दो पांच, पांच से बड़ा आना चाहिए तो पांच के बराबर। अगर कोई सी भी एक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है तो मेरे दोस्त वो साइड्स जो हैं कभी भी ट्रायंगल नहीं बना पाएंगी। ये बात समझ में आ गई क्या? ये बात समझ में आ गई क्या बेटा? ये जो है ये ट्रायंगल के बनने की कंडीशन है। भाई लोगो हटा देना, ये जो है ये ट्रायंगल के बनने की कंडीशन है, दिमाग में सेट कर लेना। पहला क्वेश्चन मुझे, पहला एक क्वेश्चन मैं आपसे यही पूछूंगा आज, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से यही पूछूंगा, ये आया हुआ क्वेश्चन है दोस्त, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। हर बच्चे को जवाब देना है, चाहे उसे मेंसुरेशन आती है चाहे उसे मेंसुरेशन नहीं आती है, जो चीज मैंने सिखाई है उसी चीज का मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं। तो इस क्वेश्चन का जवाब सभी बच्चों को देना है और चैट रेट जो है वो पैंतीस सौ हो जानी चाहिए। सारे लोगों हटा दो भी, हा? क्यों?
चलो ठीक है, जो ना हटेगा तो उसे हटाना ही ना, जो हम हटा सकें उसे हटा लो। <laughs> आंसर में वेरिएशन नहीं आना चाहिए। जो बी आंसर दे रहे हैं, डी आंसर दे रहे हैं, भाई एक सिंगल आंसर देना है, एक सिंगल आंसर देना है मेरे साथी। बहुत शानदार, बहुत लाजवाब, काबिल तारीफ। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी त्रिभुज की भुजाएं नहीं है, यानी कौन सी ऐसी भुजाएं हैं जो त्रिभुज नहीं बना पाएंगे। तो मेरे साथ चेक करेंगे, 12 और 9 21, 21 जो है 15 से बड़ा है, बिल्कुल बड़ा है। 15 और 9 24, 24 क्या 12 से बड़ा है, बिल्कुल बड़ा है। 12 और 15 27, 27 क्या 9 से बड़ा है, बिल्कुल बड़ा है। ये तो त्रिभुज बना देंगी। यहां आ जाओ, 20 और 20 40 बड़ा है क्या 20 से, बिल्कुल बड़ा है। 20 और 20 40 बड़ा है क्या 20 से, बिल्कुल बड़ा है। 20 और 20 40 बड़ा है क्या 20 से, बिल्कुल बड़ा है। तो दूसरी भी कंडीशन सेटिस्फाई है। यहां देखेंगे 3 और 5 8 क्या 4 से बड़ा है, बिल्कुल बड़ा है। 5 और 4 9 बड़ा है क्या 3 से, बिल्कुल बड़ा है। 4 और 3 7, 7 क्या बड़ा है 5 से, बिल्कुल बड़ा है, बहुत सही। 3 और 5 8 बड़ा है क्या 1 से, बिल्कुल बड़ा है। 5 और 1 6 बड़ा है क्या 3 से, बिल्कुल बड़ा है। लेकिन जैसे ही आप इन दोनों को जोड़ोगे, 3 और 1 4, 4 क्या बड़ा है 5 से, तो आप कहेंगे बिल्कुल बड़ा नहीं है, नहीं बड़ा है, तो ये कभी भी ट्रायंगल नहीं बना पाएगा, ये कभी भी दोस्त ट्रायंगल नहीं बना पाएगा। और उसने वही आप लोगों से पूछा है कि भैया कौन सा त्रिभुज की भुजाएं नहीं है, तो ये वाली कभी भी त्रिभुज की भुजाएं नहीं हो सकती है। ये बात समझ में आ गई क्या? इसी पर बेस्ड जो है वो मेरे दोस्त दूसरा क्वेश्चन भी इसी पर बेस्ड है, थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना। 17 मार्च 2020 में आप लोगों से पूछा गया है, 17 मार्च 2020 में आप लोगों से पूछा गया है। क्वेश्चन को एक बार पढ़ेंगे, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त कि एक त्रिभुज की दो भुजाएं, लंबाई 3 सेंटीमीटर है और 8 सेंटीमीटर है। यानी मेरे साथी एक त्रिभुज है जिसकी दो भुजाएं आप लोगों को दी हुई है। पहली भुजा 3 सेंटीमीटर दी हुई है, दूसरी भुजा 8 सेंटीमीटर दी हुई है। मैंने कहा है कि हमेशा दो साइड का सम जो है वो तीसरी से बड़ा आएगा, तो तीसरी भुजा अगर x है, हमेशा दो साइड का सम जो है वो 11 आ गया, ये हमेशा तीसरी से बड़ा आएगा, तो क्या ये x से बड़ा आएगा? हमेशा दो साइड का डिफरेंस जो है, हमेशा दो साइड का डिफरेंस जो है वो तीसरी से छोटा आएगा, तो तीसरी x से छोटा आएगा इन दोनों का डिफरेंस, यानी इन दोनों का डिफरेंस 5 है। यानी कि बेटा जो तीसरी साइड होगी वो 5 से तो बड़ी होगी और तीसरी साइड जो है वो 11 से छोटी होगी।
वो आपसे दो क्वेश्चन पूछ सकता है। उसने पहला क्वेश्चन पूछा है, यदि तीसरी भुजा की लंबाई x सेंटीमीटर है तो कौन सा ऑप्शन जो है वो मैच कर रहा है। क्या x 5 से बड़ा है? बिल्कुल बड़ा है, लेकिन इसने पूरी कंडीशन नहीं दी है तो इस ऑप्शन को अभी हम लोग नहीं देखेंगे। X जो है वो 5 से तो बड़ा है लेकिन 11 से छोटा है, तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा। एक दूसरा क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है कि नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने बन सकते हैं, नंबर ऑफ ट्रायंगल जो है वो कितने बन सकते हैं। तो बेटा ऐसी भुजा देख लो जो 5 से तो बड़ी हो और 11 से छोटी हो, तो 5 से बड़ी 6 भी हो सकती है, 6 से 7 भी हो सकती है, 8 भी हो सकती है, 9 भी हो सकती है, 10 भी हो सकती है। हाँ या ना भाई, 5 से बड़ी 11 से छोटी, 5 से बड़ी 11 से छोटी कितनी हो सकती है? तो आप कहेंगे 6 भी हो सकती है, 7 भी हो सकती है, 8 भी हो सकती है, 9 भी हो सकती है, 10 भी हो सकती है, लेकिन गलती से 11 मत बोल देना क्योंकि 11 से छोटी होनी चाहिए। तो ऐसे कितने त्रिभुज पॉसिबल हैं? ऐसे बेटा 5 त्रिभुज पॉसिबल हैं। लाखों बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, कोई सी भी दो साइड आप लोगों को दे देगा और आपसे कहेगा कि तीसरी साइड क्या क्या हो सकती है या फिर कितने त्रिभुज पॉसिबल है। तो उन दोनों साइड के डिफरेंस से तो बड़ी होगी तीसरी साइड और उन दोनों साइड्स के सम से छोटी होगी तीसरी साइड्स। ठीक है भाई, तो 5 से बड़ी होगी और 11 से मेरे दोस्त छोटी होगी, ये वाली कंडीशन इसको सेटिस्फाई करती है। और मेरे दोस्त कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ये बात क्लियर हो गई क्या? बहुत बढ़िया। डी क्यों नहीं है? एक्स जो है तीसरी साइड 11 से बड़ी कैसे हो सकती है? तीसरी साइड 11 से बड़ी कैसे हो सकती है मेरे दोस्त? 6 होगा। मैंने कहा दो साइड्स का सम तीसरी साइड से बड़ा होना चाहिए, तो दो साइड का सम कितना है? 11 है। 11 से जो है वो इससे बड़ा होना चाहिए, तो x से बड़ा है 11। मेरी बात समझ रहे हो? तो तीसरी साइड 11 से बड़ी थोड़ी ना हो जाएगी। चलिए ये बात समझ में आगे क्या? बहुत शानदार। अब आ जाते हैं अपनी थ्योरी पार्ट की तरफ। बेटा मैं बार बार रिकॉल कराता रहूंगा चीजें, घबराने की जरूरत नहीं है। हम लोगों को ये टॉपिक सारे पढ़ने हैं। हमने शुरुआत यहां से की है। ट्रायंगल तीन भुजाओं से मिलकर बनी कोई भी बंद आकृति उसे हम लोग त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज के तीनों कोनों का योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। त्रिभुज के बनने की कंडीशन क्या होती है? कोई भी दो साइड का सम जो है वो तीसरी साइड से हमेशा बड़ा होना चाहिए। दो साइड का सम हमेशा तीसरी से बड़ा होना चाहिए। दो साइड का सम हमेशा तीसरी से बड़ा होना चाहिए। और दो साइड का डिफरेंस जो है, दो साइड का डिफरेंस जो है वो हमेशा तीसरी से छोटा होना चाहिए।
वो हमेशा तीसरी से छोटा होना चाहिए। कैसे पता चला है गुरुजी x 11 से बड़ा है? अच्छा ये बताओ, आगे तो मैं तब तक नहीं बढ़ूंगा जब तक आप लोग चीजें नहीं समझ लेंगे। तीसरी साइड कितनी दी हुई है? x दी हुई है। अभी मैंने आप लोगों को क्या बताया है ये बताओ बेटा। पहले मैंने मैंने बताया है दो साइड का सम करो। आपने कहा दो साइड का सम जो बैठ रहा है 11 बैठ रहा है, तो दो साइड का सम हमेशा बड़ा होता है तीसरी साइड से। तो क्या x से बड़ा होगा? ये x से बड़ा होगा, तो ये हो गया x से बड़ा हो गया। दो साइड का डिफरेंस जो है हमेशा छोटा होता है, 8 में से 3 गया, हमेशा छोटा होगा तीसरी साइड से। तीसरी साइड x है, इससे छोटा होगा ये दो साइड का डिफरेंस, तो कंडीशन आ गई ये। अब ऐसी कितनी वैल्यूज पॉसिबल है, ऐसी कितनी वैल्यूज पॉसिबल है तो वो आप लोग मुझे बताइए। तो आप कहेंगे 5 से बड़ी और 11 से छोटी, तो 5 से बड़ी 6 भी है, 5 से बड़ी 7 भी है, 5 से बड़ी 8 भी है, 5 से बड़ी 9 भी है, 5 से बड़ी 10 भी है, लेकिन मेरे दोस्त 11 मत लिख देना क्योंकि 11 से छोटी चाहिए। तो ऐसी कितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं तो आप लोग कहोगे ऐसी 5 वैल्यूज पॉसिबल है। ठीक है, चलिए बहुत शानदार। देखिए अब आगे की तरफ चलते हैं। तो ये त्रिभुज के बनने की कंडीशन हो गई है। दो साइड का सम जो है हमेशा तीसरी से बड़ा होगा, दो साइड का डिफरेंस जो है वो हमेशा तीसरी से छोटा होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं दोस्त, अब ट्रायंगल का क्लासिफिकेशन थोड़ा सा कर लेते हैं। तो हेडिंग डालिए क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल, हेडिंग डालिए मेरे दोस्त classification of triangle, classification of triangle, यानी कि क्वेश्चन दिया हुआ है संख्याओं का वर्गीकरण, संख्याओं का नहीं त्रिभुज का वर्गीकरण, त्रिभुज का वर्गीकरण, वर्गीकरण हम लोग पढ़ने वाले हैं। और बेटा ये थ्योरी पार्ट से क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान देना। त्रिभुज का वर्गीकरण हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल हम लोग पढ़ने वाले हैं। हाँ, मुझे लग रहा था कि इसमें दिक्कत आ सकती है। मैंने कहा कि x जो है वो 7 से बड़ा है, जो बड़ा होता है उसकी तरफ मुंह खोल दो। x जो है 7 से बड़ा है, इसका मतलब ये है दोस्त।
अगर मैं कहूं y जो है वो 9 से छोटा है, 9 से छोटा है यानी 9 बड़ा है तो 9 की तरफ मुंह खोल दो। जो बड़ा होगा उसकी तरफ मुंह खुलेगा और जो छोटा होगा वो मेरे दोस्त उसकी तरफ मुंह बंद होगा। अगर मैं आप लोगों से कहूं y जो है छोटा है 9 से तो ऐसे बनेगा। मैं कहूं z जो है वो y से बड़ा है, z जो है वो बड़ा है, बड़ा है तो मुंह खुलेगा, y से बड़ा है तो y की तरफ मुंह बंद हो जाएगा। ठीक है भैया, देखो आ जाओ, अब यहां पे आ जाओ। त्रिभुज का वर्गीकरण हम लोग बनने वाले पढ़ने वाले हैं। ठीक है, त्रिभुज के वर्गीकरण को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। त्रिभुज के वर्गीकरण को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं बेटा। पहला होता है on the basis of angle, on the basis of angle यानी कि कोण के आधार पे त्रिभुज को बांटा गया है। किसके आधार पे? तो आप कहोगे कोण के आधार पर। कोण के आधार पर। आज आपको पता लग जाएगा कि आप लोगों से आज तक मेंसुरेशन क्यों नहीं आया। तो जवाब मिलेगा जब हमने लग के क्लास ही नहीं की तो मेंसुरेशन हम लोगों से आ कैसे सकता था। बहुत सारे बच्चे जो होंगे वो क्लास छोड़ेंगे, तो वो बच्चे ये ठान लें कि उनसे मेंसुरेशन आने वाला भी नहीं है, चाहे वो दुनिया के किसी भी टीचर से पढ़ लें, किसी भी टीचर से पढ़ लें दोस्त, उन्हें पढ़ना तो होगा, बैठना तो होगा, सेटिंग तो देनी होगी। अब देखिए बेटा, त्रिभुज को बांटा किस आधार पे गया है? त्रिभुज को दो पार्ट के आधार पे बांटा गया है। एक तो कोण on the basis of angle यानी कि कोण के आधार पे बांटा गया है, और एक बांटा गया है बेटा भुजा के आधार पे। एक बार दिखाना ऊपर कमेंट पढ़वाना, चेतना सैनी 11 ग्रेटर देन एक्स ग्रेटर, हाँ बिल्कुल ये सही है, 11 से छोटी बिल्कुल सही है, लेकिन आप देखोगे ना तो चीजें वही लिखी हुई हैं, चीजें वही लिखी हुई हैं। आपने कहा है 11 सबसे बड़ा होना चाहिए, 11 सबसे बड़ा है। आपने कहा है 11 से छोटा एक्स होना चाहिए, एक्स छोटा है। आपने कहा है 5 सबसे छोटा होना चाहिए, 5 सबसे छोटा है। तो जो आप लोग इधर की तरफ लिख रहे हो उसे ही ऐसे घुमा के लिख दोगे तो मेरे दोस्त ये ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा आप लोगों को बस थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है, बाकी तो मैं हूं ही आपके लिए, यहाँ खड़ा ही हूं मेरे दोस्त, दिक्कत नहीं आने दूंगा। जब वादा किया है आप लोगों से तो वादा निभाऊंगा जरूर, है ना। आप लोग ही बीच में साथ छोड़ सकते हैं, मैं नहीं छोड़ने वाला। सुनिए थोड़ा अब ध्यान से। <clears throat> देखिए अब क्वेश्चन आगे, मैंने कहा क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल यानी कि हम लोग त्रिभुज का वर्गीकरण कैसे करते हैं। तो वर्गीकरण कैसे करते हैं? On the basis of angle, कोण के आधार पे वर्गीकरण कैसे होगा और भुजा के आधार पे वर्गीकरण कैसे होगा। ठीक है, अब देखना बेटा, on the basis of angle त्रिभुज होते हैं तीन टाइप के। बचपन से सुनते आए हो, एक्यूट एंगल है, एक्यूट एंगल ट्रायंगल है मेरे दोस्त, एक्यूट एंगल ट्रायंगल है। तो आप कहना एक्यूट एंगल ट्रायंगल वो होता है जो न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। क्या कहलाता है? न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। एक्यूट एंगल ट्रायंगल जो होता है वो न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है, ठीक है। दूसरा होता है बेटा obtuse angle triangle. Obtuse angle triangle जो होता है वो दूसरा होता है मेरे दोस्त। ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल जो होता है वो दूसरा होता है और इसे कहा जाता है अधिक कोण त्रिभुज। ये बस आप लोगों को याद रखने हैं, आप लोगों से बहुत रेयर केस में पूछा जाएगा। अधिक कोण त्रिभुज होता है, ठीक है। तीसरा जो यहीं पे होता है इंपोर्टेंट पार्ट है बेटा राइट एंगल ट्रायंगल। तीसरा जो होता है वो राइट एंगल ट्रायंगल होता है, यानी कि मेरे साथी समकोण त्रिभुज होता है। क्या होता है? तो आप कहना समकोण त्रिभुज होता है। तो कोण के आधार पे त्रिभुज को तीन पार्ट में मैंने डिवाइड किया है। पहला होता है मेरे दोस्त एक्यूट एंगल ट्रायंगल, दूसरा होता है बेटा ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल और तीसरा होता है तीसरा होता है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। हाँ, अब देखिए थोड़ा सा ध्यान से समझिए। अगर मैं भुजा के आधार पे बात करता हूं तो पहला जो ट्रायंगल होता है वो स्केलन ट्रायंगल होता है। स्केलन ट्रायंगल होता है। क्वेश्चन बनते भी सबसे ज्यादा इसी पे हैं, जिसे हम लोग विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, जिसे हम लोग विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। दूसरा जो होता है वो आइसोसेल्स ट्रायंगल होता है। क्या होता है मेरे साथी? तो मेरे साथ बोलेंगे आइसोसेल्स ट्रायंगल होता है, जिसे हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? समद्विबाहु त्रिभुज बोलते हैं। तीसरे की अगर मैं बात करूं, तीसरे की अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है और जिसे हम लोग क्या कहते हैं? समबाहु त्रिभुज कहते हैं। क्या कहते हैं? समबाहु त्रिभुज कहते हैं। ये बात आप लोगों को समझ आ जानी चाहिए। तो बेटा ये जो आपके सामने लिखा हुआ है ये त्रिभुज का वर्गीकरण लिखा हुआ है, कैसे हम लोगों को त्रिभुज में क्या-क्या चीजें पढ़ने वाली हैं, ठीक है। हाँ, क्या-क्या चीजें हम लोगों को पढ़ने वाली हैं दोस्त। अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा समझिए। हाँ, कहां से समझ में आएगा? जब मैं समद्विबाहु लिख रहा हूं तो आधे लिख रहे हैं समधि और बाहु, समधि और बहु, आधे लिख रहे हैं समधि और बहु। भाई क्यों है?
हाँ टू डी पढ़ाऊंगा, दिक्कत क्यों ले रहे हो, टू डी भी कंप्लीट नहीं पढ़ाऊंगा मेरे दोस्त। जब तक आप लोग ये सेट करके रखोगे भाई मुझे फॉर्मेलिटी पूरी करनी है तो नई चीजें समझ में आएंगी। शांति से पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे, हंसते मुस्कुराते हुए पढ़ेंगे। सर मेरा एक क्वेश्चन है, भाई क्वेश्चन भी पूछते रहो साथ के साथ, है ना। कुमार आर आर का जब क्वेश्चन आए तो मुझे बता देना। चलिए भाई, हाँ समझिए बात को। एक्यूट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? मैंने आपके सामने ना एक त्रिभुज बनाया, तो आपने कहा बना दो ना एक त्रिभुज, तो मैंने आपके सामने ये त्रिभुज बना दिया। बना दिया क्या? अगर त्रिभुज के तीनों कोण जो हैं वो 90 से छोटे हैं, बस ये ओरली सुनना है, यहां से क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन हमें पता होना चाहिए। अगर त्रिभुज के तीनों कोण जो है वो 90 से छोटे हैं, ये 80 डिग्री, ये 70 डिग्री, ये 30, 80 और 70 150 और 30 180 डिग्री हो जाएगा। तो अगर त्रिभुज के तीनों कोण जो है वो 90 डिग्री से छोटे हैं तो वो जो कहलाएगा वो एक्यूट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा, ठीक है। अगर त्रिभुज का एक कोण जो है वो 90 से बड़ा आ गया, मान लो ये 110 हो गया, मान लो ये 50 हो गया, 110 और 50 160, मान लो ये 20 हो गया, तो ऐसा ट्रायंगल जिसमें एक कोण जो होता है वो 90 डिग्री से बड़ा होता है तो उसे कहा जाता है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल कहा जाता है, ठीक है भाई। अगर मैं बात करूं राइट एंगल ट्रायंगल की, तो एक ऐसा त्रिभुज जिसमें एक कोण जो होता है वो 90 डिग्री का होता है, एक कोण जो होगा वो 90 डिग्री का हो जाएगा, तो ऐसे त्रिभुज को कहा जाता है राइट एंगल ट्रायंगल। मेरे साथ एक बार बोलेंगे, मेरे साथ एक बार बोलेंगे, एक्यूट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? एक्यूट एंगल ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें सारे कोण जो होते हैं वो 90 डिग्री से छोटे होते हैं। 90 डिग्री से छोटे होंगे वो ट्रायंगल कौन सा कहलाएगा? एक्यूट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। अगर एक भी कोण 90 डिग्री से बड़ा हो गया तो वो ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। एक कोण अगर 90 डिग्री का हो गया तो वो राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। मेरे दोस्त बस यहां केवल आप लोगों को इतना सीखने की जरूरत थी, क्योंकि ये वाला पार्ट जो आता है वो ज्योमेट्री के अंदर आता है, लेकिन ये बेसिक चीज थी जो हम लोगों को पता होनी जरूरी थी। अब मेंसुरेशन की चीज जो है वो यहां से है, ये चीजें जो है वो मेंसुरेशन में आप लोगों से पूछी जाती हैं, ये चीजें जो हैं वो क्षेत्रमिति से आप लोगों से पूछी जाती हैं, ठीक है। सुनिएगा, अब इधर आ जाते हैं मेरे साथी, नोट्स बना लेना प्रॉपर तरीके से, वो नोट्स ही बार बार पढ़ना मेरे दोस्त, जिंदगी में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। यहां आ जाइए, स्केलन ट्रायंगल विषमबाहु त्रिभुज। ध्यान से सुनिएगा दोस्त, मैं आज आपको कुछ मतलब चीजें जो कीवर्ड आप लोग पकड़ के आंसर दे सकते हो उसको बताने की कोशिश करूंगा।
आपने देखा होगा विषम, विषम माने डिफरेंट होता है, डिफरेंट होता है, विषम वर्ड छांटिए। रीजनिंग में आपने देखा होगा विषम वर्ड छांटिए तो उसका मतलब होता है कि डिफरेंट वर्ड छांटिए। तो जिसकी सारी भुजा अलग अलग होती है उसे कहा, अरे कहां गया, जिसकी सारी भुजा अलग अलग होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है विषमबाहु त्रिभुज। यानी कि अगर मैं बात करूं मेरे साथी तो विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है? अगर मैं आपके सामने ट्रायंगल ले लेता हूं एबीसी, तो इसकी सारी भुजा अलग अलग होती है। ये भुजा अलग होगी, ये भुजा अलग होगी और ये भुजा अलग होगी। तो ऐसे त्रिभुज को कहा जाता है विषमबाहु त्रिभुज। ऐसे त्रिभुज को क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे विषमबाहु त्रिभुज कहा जाता है। अगर मैं यहां पे बात करता हूं, सम मतलब समान, दी मतलब दो, जिसकी दो भुजा समान होती है उसे आइसोसेल्स ट्रायंगल कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? उसे आइसोसेल्स ट्रायंगल कहा जाता है। अगर ये दोनों भुजा बराबर हैं तो इसे आइसोसेल्स ट्रायंगल कहा जाएगा। तो कोई आपसे पूछे समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, तो आप कहना कि जिसकी दो भुजा समान होती हैं ऐसे त्रिभुज को बच्चा आइसोसेल्स ट्रायंगल कहा जाता है। ठीक है, तीसरी बात करूं समबाहु त्रिभुज क्या होता है, तो बेटा समबाहु, सम मतलब समान और बाहु मतलब भुजा, जिसकी तीनों भुजा समान होती हैं ऐसे त्रिभुज को हम लोग समबाहु त्रिभुज कहते हैं। ऐसे त्रिभुज को हम लोग समबाहु त्रिभुज कहते हैं। मान लो ये एबीसी आप लोगों के सामने एक ट्रायंगल है, अगर तीनों की तीनों भुजा जो हैं वो डिफरेंट हैं, तीनों की तीनों भुजा समान है, मान लो ये ए है तो ये भी ए होगी और ये भी ए हो जाएगी, तो तीनों की तीनों भुजा जिसमें समान होती हैं ऐसे त्रिभुज को कहा जाता है समबाहु त्रिभुज। और याद रखना समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण जो होता है वो साठ डिग्री का होता है। समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण जो होता है वो साठ डिग्री का होता है। ये विशेष चीज का याद रखना, क्योंकि दिल्ली पुलिस दो हज़ार बीस में आप लोगों से समबाहु त्रिभुज के एक कोने पे घोड़ा बांधने का क्वेश्चन आया था। जहां एक कोने पर घोड़ा बांधने का क्वेश्चन आया होगा वहां इस साठ डिग्री का यूज बहुत ज्यादा होने वाला है। वहां इस साठ डिग्री का यूज बहुत ज्यादा होने वाला है। दो हज़ार बीस में समबाहु त्रिभुज के एक कोने पर घोड़ा बांधने का क्वेश्चन आया है। अब दिमाग में ये मत लाने लगना जी घोड़ा बांधने वाला क्वेश्चन कैसा आया होगा, तो भाई जब मैं पढ़ाऊंगा तब आपको समझ में आ जाएगा। अभी फिलहाल में मुझे ये बताओ, क्या डेफिनेशन में किसी को कोई दिक्कत है?
अभी फिलहाल में दोस्त मुझे ये बताओ, क्या किसी को डेफिनेशन में कोई दिक्कत है? हम लोगों ने उसको कोण के आधार पे बांट लिया, हम लोगों ने उसे भुजा के आधार पे बांट लिया, सबकी डेफिनेशन मैंने आप लोगों को बता दी है। अब शुरुआत करूंगा, शुरुआत करूंगा दोस्त अब फॉर्मूले से, है ना। अब हेडिंग डालूंगा सबसे पहला सबसे छुटकू सा क्वेश्चन से, राइट एंगल ट्रायंगल से अब हम लोग शुरुआत करेंगे। नहीं, स्केलन से शुरुआत करते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल सबसे लास्ट में पढ़ेंगे। चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार, लाजवाब, लाजवाब। अगर तुम एक दिल भेज देते तो क्या तुम्हारा बिगड़ जाता। एक दिल से मतलब कह देते कि हाँ दिल से कह रहे हैं जी, चीज़ें सारी समझ में आ गई हैं, तो क्या आप लोगों का बिगड़ जाता है। मतलब दिल जो है वो हमारे लिए नहीं, दिल कहीं और के लिए। चलिए बेटा <laughs> एक्सेप्टेड, सारे के सारे दिल जो हैं वो स्वीकार हैं दोस्त। शुरुआत करते हैं हम लोग आज के अपने टॉपिक से। स्केलन ट्रायंगल जी क्या होता है, कैसा क्वेश्चन बनता है, क्या इसके फॉर्मूले होते हैं, सारी डिटेल अब हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्त। टॉपिक का नाम है स्केलन ट्रायंगल, नाम होता है हिंदी में विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। चलिए ध्यान से समझिए विषमबाहु त्रिभुज होता क्या है। मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना। एक ही दिल है, हाँ एक ही दिल है तो कोई नहीं, एक ही दिल चल जाएगा। <laughs> चलो अब यहां आ जाओ और टॉपिक पे इतनी बहुत है। देखो मैं अभी आप लोगों को पढ़ा के आया हूं विषमबाहु त्रिभुज होता क्या है। तो आप कहेंगे विषमबाहु त्रिभुज वह त्रिभुज होता है जिसकी तीनों भुजा अलग अलग होती हैं, ए, बी और सी। ठीक है भाई, अब ध्यान से सुनना दोस्त, क्वेश्चन कैसे पूछेगा और आप लोगों को उन क्वेश्चन से निकलना कैसे है। पहला क्वेश्चन, अगर उसने कभी भी यह कह दिया कि एक विषमबाहु त्रिभुज है जिसका आधार जो है वो आप लोगों को इतना दिया हुआ है और उसकी ऊंचाई जो है वो इतनी दी हुई है, मतलब ऊंचाई भी उसने दे दी। अगर उसने किसी भी त्रिभुज का आधार दिया हुआ है और किसी भी त्रिभुज की ऊंचाई दी हुई है, तो चाहे कोई से भी टाइप का त्रिभुज हो, आप लोग क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या लगाएंगे मेरे साथी, आप लोग एरिया का फॉर्मूला क्या लगाएंगे? आप कहेंगे एरिया का एक ही फॉर्मूला है, बचपन से पढ़ते आए हैं और पचपन तक पढ़ रहे हैं मेरे दोस्त, एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई।
अगर कभी भी आप लोगों को ट्रायंगल के केस में आधार भी दिया है, ऊंचाई भी दी है, तो हमेशा ये गांठ बांध लो कि हमेशा हमें इस फॉर्मूले का यूज करना है, एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। याद रखेंगे, मेरे साथ बोलेंगे। कब यूज होगा अब ये मत पूछना जी हमें कैसे पता चलेगा, तो भाई साहब आपको पता ऐसे चलेगा जब भी क्वेश्चन के अंदर आधार आप लोगों को दिया हो, बेस आप लोगों को दिया हुआ हो और आप लोगों को हाइट दी हुई हो, ऊंचाई आप लोगों को दी हो, तो बेटा कोई से भी टाइप का त्रिभुज आप लोगों के सामने हो, आपको देखने की जरूरत नहीं है, आप जो है बच्चे एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई लगा देना, आपका क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। बात क्लियर है या नहीं? बात क्लियर है या नहीं? तो आप कहेंगे जी चलो ये बात तो क्लियर हो गई। तो कॉन्सेप्ट नंबर पहला ये था, कोई सा भी त्रिभुज आधार और ऊंचाई दी हुई है तो फॉर्मूला लगाऊंगा एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई और चुटकियों में आंसर दोस्त निकाल दूंगा। अब आते हैं मेन मुद्दे पर कि भाई साहब ऊंचाई नहीं दी हुई है, ये पहला कॉन्सेप्ट था। अब हम लोगों को ऊंचाई नहीं दी हुई है, तो ध्यान से देखेंगे बेटा, अगर ऊंचाई नहीं दी हुई है तो मामला कैसे होगा फाइनल। सबसे पहले ये वाली साइड ए दी गई है, ये वाली साइड बी है, तीनों साइड जो है वो डिफरेंट डिफरेंट आप लोगों को दी गई है। तो आप लोगों को समझ में तो ये आ गया है कि ये विषमबाहु त्रिभुज है, यानी ये स्केलन ट्रायंगल है। तो अब वो आपसे यहां से दो चीज पूछ सकता है। पहली चीज तो बेटा परिमाप आप लोगों से पूछ सकता है। परिमाप को इंग्लिश में कहा जाता है मेरे दोस्त पेरीमीटर। परिमाप को इंग्लिश में क्या कहा जाता है? पेरीमीटर कहा जाता है। और दूसरी चीज वो आप लोगों से पूछ सकता है क्षेत्रफल। दूसरी चीज वो आप लोगों से क्षेत्रफल पूछ सकता है, जिसे हम लोग एरिया कहते हैं। ध्यान से सुनना बेटा, बहुत दिमाग बैठाने की जरूरत है, यहीं से क्वेश्चन बनना आपके स्टार्ट हो जाएंगे। अभी कराऊंगा यहीं से क्वेश्चन। कभी भी आप लोगों को बेटा एक ऐसा त्रिभुज दिया हुआ हो जिसकी तीनों साइड अलग अलग हो, तो बेटा उसका एरिया कैसे निकालते हैं, तो अपनी कॉपी में छाप दीजिए। उसका एरिया निकालने का फॉर्मूला हम लोगों ने टेंथ में पढ़ा होगा, हम लोग हीरोन्स फॉर्मूला से उसका एरिया निकाल रहे होते हैं। कौन से फॉर्मूला से? तो आप लोग कहेंगे हम हीरोन्स फॉर्मूला से उसका एरिया निकाल रहे होते हैं। एक बात और समझिए, अगर मेरे पास कोई भी एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल है और जहां मैंने ये येलो पेन चलाया है, अगर इन सबको जोड़ देता हूं, मतलब कोई भी फिगर जिन साइड से मिलकर बनी है, अगर उन सबको जोड़ दोगे तो आपके पास पेरीमीटर आ जाएगा।
आपके पास क्या आ जाएगा? पेरीमीटर आ जाएगा। तो ये ट्रायंगल किन साइड से मिलके बना हुआ था? एक तो इस वाली साइड से, एक दोस्त इस वाली साइड से और एक इस वाली साइड से। तो अगर कोई ट्रायंगल तीन साइड से मिलके बना है तो तीनों साइड को दोस्त जोड़ देना, ये उस ट्रायंगल का पेरीमीटर हो जाएगा। तो पेरीमीटर तो निकालना बड़ा आसान है, कोई भी फिगर जिनसे मिलकर बनी है उन सबको जोड़ दो। अगर आयत का परिमाप पूछा जाए तो आयत की चारों भुजा जोड़ दो, अगर वर्ग का परिमाप पूछा जाए तो वर्ग की चारों भुजा जोड़ दो, अगर आप लोगों से पंचभुज का परिमाप पूछा जाए तो पंचभुज की पांचों भुजा जोड़ दो। तो मतलब जिसका भी परिमाप आप लोगों से पूछा जाता है, जिसका भी परिमाप आप लोगों से पूछा जाता है, उनकी भुजाओं को आप लोगों को जोड़ना होगा। तो परिमाप में तो आज के बाद आप लोगों को दिक्कत नहीं आने वाली है। मेरी बात समझ में आ गई? परिमाप में आप लोगों को आज के बाद दिक्कत नहीं आने वाली है। परिमाप में बेटा आप लोग तीनों भुजाओं को जोड़ देंगे, ठीक है। अब देखना मेरी बात को थोड़ा सा समझना। बात करते हैं बेटा क्षेत्रफल की। हम लोग क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? तो दोस्त क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला होता है, सबसे पहले आप लोगों को एस निकालना होगा। एस क्या होता है? एस होता है अर्ध परिमाप। अभी क्वेश्चन कराऊंगा, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है दोस्त, अभी क्वेश्चन आप लोगों को कराऊंगा। एस क्या होता है? अर्ध परिमाप होता है। अर्ध परिमाप मतलब परिमाप का आधा, परिमाप का आधा मतलब परिमाप मतलब तीनों भुजाओं का योग और उसको आधा कर देंगे तो परिमाप का आधा आ जाएगा। क्या आप लोग किसी भी विषमबाहु त्रिभुज का एस निकाल पाएंगे, अर्ध परिमाप निकाल पाएंगे? तो आपने कहा जी सेमी पेरीमीटर हम लोग निकाल चुके हैं, अर्ध परिमाप हम लोग निकाल चुके हैं, ठीक है भैया। अब मैंने आपसे कहा जैसे ही आप लोग अर्ध परिमाप निकाल देंगे तो क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? अंडर रूट बनाइए, इस एस को लिखिए, एस में से पहली भुजा घटाइए, एस में से दूसरी भुजा घटाइए और एस में से तीसरी भुजा घटाइए और ट्रायंगल का क्षेत्रफल आपके सामने आ जाएगा। एक बार फिर से देखिए दोस्त चीजों को, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं मेरे साथी कि अगर आप लोग किसी भी विषमबाहु त्रिभुज आप लोगों को दिया हुआ है तो वो केवल दो चीजें आप लोगों से पूछ सकता है। पहली चीज आप लोगों से परिमाप यानी पेरीमीटर पूछा जा सकता है, तो बेटा तीनों चीजों को जोड़ देना, ये पेरीमीटर आपके सामने आ जाएगा। दूसरी चीज आप लोगों से मेरे साथी एरिया आपसे पूछा जाता है, तो एरिया के लिए आपको हमेशा एस निकालना होगा यानी पेरीमीटर निकालना होगा। और पेरीमीटर के लिए बेटा सेमी पेरीमीटर के लिए आपको तीनों भुजाओं का योग करके आधा करना होगा और फिर क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये लगाना होगा। एस क्या है जो यहां निकाला है, एस में से ए घटाओ, एस में से बी घटाओ, एस में से सी घटाओ, क्षेत्रफल आप लोगों के सामने आ जाएगा। Sir please write formula in English also है।
इंग्लिश में भैया देखियो, माफ करियो, इंग्लिश में बस केवल मैं इसे लिख सकूं, अर्ध परिमाप को सेमी पेरीमीटर कहते हैं, बाकी एस को इंग्लिश में भी एस कहते हैं, ए को इंग्लिश में भी ए कहते हैं, बी को बी इंग्लिश में भी बी कहते हैं, सी को इंग्लिश में भी सी कहते हैं, और टू को इंग्लिश में भी टू ही कहते हैं, है ना। तो और कुछ बचा नहीं है, ये स्क्वायर रूट ऐसे ही इंग्लिश में बनाते हैं, ऐसे ही हिंदी में बनाते हैं। क्षेत्रफल का फॉर्मूला, क्षेत्रफल का जो साइन है ये वाला, ये वाला जो साइन है मेरे दोस्त इंग्लिश में भी ऐसे ही बनता है और हिंदी में भी ऐसे ही बनता है। दोस्त माफी चाहूंगा हाथ जोड़ के, वह क्यों फालतू के पॉइंट बना रहा है मेरे साथी, हैं? इंग्लिश में बताओ ये क्या क्या लिखा है, ये तो बताओ। <laughs> इंग्लिश में लिखो मेरे दोस्त, इंग्लिश हर जगह यूज कर रहा हूं। यहां क्षेत्रफल लिखा है, यहां एरिया लिख दिया, यहां स्केलन ट्रायंगल लिखा है, यहां विषमबाहु त्रिभुज लिख दिया, यहां परिमाप लिखा है, यहां पेरीमीटर लिख दिया, यहां क्षेत्रफल लिखा है, यहां एरिया लिख दिया। इंग्लिश ही फालतू लिख रही है, हीरोन्स फॉर्मूला हिंदी में ना लिखा। देखो तो सही, युगांडा से ही आया मेरा साथी। S is equal to अर्ध परिमाप हो गया, क्षेत्रफल का formula S into S minus A, S minus B और S माइनस सी हो गया। ठीक है, मेरी बात समझ में आप लोगों को आ गई? क्या इसमें कोई दिक्कत है? एक भी बच्चे को अगर दिक्कत हो तो बता दो, आगे तब बढ़ूंगा जब आप कह दोगे जी दिक्कत नहीं है, एक क्वेश्चन करा दो। दिक्कत नहीं है जी, एक क्वेश्चन करा दो। एक बार आप देखो, मैं क्वेश्चन का सिलेक्शन करता हूं, है ना, फटाफट देखेंगे एक बार। हाँ देखो, दिल्ली पुलिस एसआई का क्वेश्चन दिखाऊंगा भाई साहब, मजा ही आ जाएगा, जिसे कहते हैं मजा आ जाएगा आज। ठीक है, त्रिभुज के क्वेश्चन भी कराऊंगा, हाँ त्रिभुज के क्वेश्चन भी कराऊंगा। ये रे त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ऐसा मजा आने वाला है। अब अगले क्वेश्चन में मुझे ये बताओ, क्या किसी को दिक्कत है? <laughs> क्या किसी को दिक्कत है? चलिए भाई क्वेश्चन करा रहा हूं अब आप लोगों के सामने, आप मुझे ये बताना कि इसका जवाब क्या होगा। पहले मुझसे बताओ भाई, तीसरे क्वेश्चन का जवाब बताओ फटाफट, तीसरे क्वेश्चन का जवाब बताओ। एक त्रिभुज के कोण आप लोगों को दिए हुए हैं, तो x का मान क्या है? तो बेटा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है? तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री। तो अगर मैं तीनों कोणों को जोड़ दूं तो क्या उसे 180 के बराबर लिख सकता हूं? तो आप कहना आप 8x माइनस पंद्रह, दूसरा कोण है 6x माइनस ग्यारह और तीसरा कोण है मेरे साथी 4x माइनस टेन। अगर आप इनको जोड़ दोगे तो ये हमेशा 180 के बराबर आने चाहिए, हमेशा 180 के बराबर आने चाहिए। भाई त्रिभुज के कोण है तो तीनों कोणों का योग 180 डिग्री रहेगा। देखियो भैया आठ और छह चौदह और चार अट्ठारह एक्स हो जाएगा, माइनस पंद्रह माइनस ग्यारह माइनस छब्बीस हो गया, माइनस छब्बीस और दस माइनस छत्तीस हो जाएगा। और इधर क्या है मेरे साथी 180 दिया हुआ है।
अब देखिए मेरे दोस्त, माइनस छत्तीस है, इधर आके प्लस छत्तीस हो जाएगा, तो आप क्या कहेंगे, ये 216 हो जाएगा। 18 गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा। 18 एकम 18, 3 बचेगा, 36 हो जाएगा, 18 दूनी 36 हो जाएगा। तो क्या आप कह सकते हैं कि x की वैल्यू 12 आ जाएगी? क्या आप कह सकते हैं कि x की वैल्यू मेरे साथी 12 हो जाएगी? बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बहुत बढ़िया भैया, देखना डीपी कांस्टेबल का पूछा हुआ, भाई साहब करना पड़ेगा, अगर चीजें समझ में आई है ना करना पड़ेगा। सबसे पहले ना, सबसे पहले मेरे साथ जैसे आप लोग क्वेश्चन को पढ़ते हैं वैसे ही मैं पढ़ने की कोशिश करूंगा, थोड़ा सा ध्यान से सुनना। एक त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात ये है। जैसे ही आपने इस रेशो को देखा आपके दिमाग में एक बात आई। मैंने कहा है रेशो जब पढ़ाया होगा, मैंने कहा होगा भाई साहब कभी भी ऐसा रेशो लिखा मत रहने देना। आप क्या करना, ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई कर लेना जो तीनों से कटता हो। 2 3 5 से कटने वाली संख्या 30 होती है, तो आपने 30 से गुणा कर ली। अच्छा मैं आपसे पूछूं कि आपने 30 से क्यों गुणा की है, तो आपने कहा रेशो को भिन्न से हटाने के लिए, सीधा सीधा नंबर बनाने के लिए हमने ये गुणा की है। तो क्या 15, 10 और 6 जो है वो रेशो आ जाएगा तीनों साइड का। जो मतलब इस रेशो का है क्या वही मतलब इस रेशो का है? तो आपने कहा जी वही मतलब है। तो मेरे हिसाब से त्रिभुज की तीनों साइड का रेशो जो है वो 15, 10 और 6 दे रखा है। अब आपकी तरह मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूं, यदि त्रिभुज का परिमाप, परिमाप को याद करो, त्रिभुज की, त्रिभुज का परिमाप मतलब सभी भुजाओं का योग ही परिमाप होता है। तो आपने सभी भुजाओं का योग करा, 15 और 10 25 और 6 31 आपके हिसाब से परिमाप आया। उसने कहा परिमाप जो है वो 186 दिया हुआ है, तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 186 बटे इकतीस आ जाएगी। क्या एक हिस्सा जो है वो 6 के बराबर आ जाएगा? अगर एक हिस्सा 6 के बराबर आ चुका है तो सबसे बड़ी भुजा की लंबाई क्या है? सबसे बड़ी भुजा बताइए भैया कौन सी है? ये वाली। वो आपसे 15 की वैल्यू पूछना चाह रहा है। अगर एक बराबर 6 आया है तो 15 बराबर दोस्त कितना आएगा? तो आपका जवाब होगा सबसे बड़ी भुजा की लंबाई जो है ये 90 सेंटीमीटर है। ये 90 सेंटीमीटर है दोस्त। कहां ये क्वेश्चन पूछा गया है? दिल्ली पुलिस एग्जीक्यूटिव यानी कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा गया है।
कांस्टेबल में ये दोस्त क्वेश्चन पूछा गया है, बात समझ में आ गई। एक भी ऐसा प्राणी क्लास में मौजूद हो जिसके ये बात समझ में ना आई हो। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020 का ये क्वेश्चन जिसके समझ में ना आया हो, ऐसा एक भी बालक मौजूद है क्या? बहुत शानदार, बहुत शानदार बेटा, बहुत शानदार। चलिए आ जाइए, क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं मेरे साथी। बस कमेंट पे ध्यान मत दो यार, सब कुछ हम लोग पार कर लेंगे। एक बार मुझे बता दो, मैंने कहा था कि अगर क्वेश्चन में ऊंचाई देखने को मिल जाए तो फॉर्मूला एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई लगा देना। मुझे मतलब नहीं है कि वो कौन से टाइप का त्रिभुज है। अगर मुझे क्वेश्चन के अंदर आधार दिया है, ऊंचाई दी है, तो मैं हमेशा क्षेत्रफल का फॉर्मूला कैसे लगाऊंगा? एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। क्या यही लगाओगे? आपने क्वेश्चन को पढ़ा, त्रिभुज की एक भुजा 15 सेंटीमीटर है, बहुत सही, एक साइड आप लोगों को दी हुई है। संगत ऊंचाई यानी उसी पर ऊंचाई जो है ये आप लोगों को दी हुई है। क्वेश्चन की हिंट मुझे मिल गई कि अगर हाइट भी दी हुई है क्वेश्चन में तो क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या होगा मेरे साथी? एक बटे दो बेस इंटू हाइट, यानी कि एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई ही उसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला हो जाएगा। तो मेरे दोस्त यहां से आप लोग क्या देखेंगे, आधार कितना दिया है, 15 दिया है, ऊंचाई कितनी दी है, 6 दी हुई है, आंसर कितना आ जाएगा, 45 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। भैया कहां है, ऑप्शन नंबर 20 का जवाब हो जाएगा। एक भी प्राणी क्लास में मौजूद हो जो ये कह पाए कि ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया, या वो ये कह पाए मेरे साथी कि हमें कैसे पता चलेगा। चलिए देखिए बच्चे, आप लोगों को एक साइड दी हुई है, हाइट दी हुई है। याद रखना अगर किसी क्वेश्चन के अंदर साइड और हाइट, हाइट यानी ऊंचाई अगर आप लोगों को दी हुई है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का डायरेक्टली फॉर्मूला ये आप लोगों को लगाना है, ठीक है। आप लोगों को बेटा मैंने ये बताया कहाँ था, ये वाला फॉर्मूला मैंने आप लोगों को यहाँ बताया था कि जब भी किसी ट्रायंगल का आधार दिया है, ऊंचाई दी है, तो हमेशा इस फॉर्मूले का यूज करना है, और सारी साइड जो है वो डिफरेंट दी हुई है तो आपको क्षेत्रफल के लिए इस फॉर्मूले का यूज करना है। पेरीमीटर का कोई फॉर्मूला नहीं है बच्चा, तीनों भुजाओं को जोड़ देना वही पेरीमीटर हो जाएगा, ठीक है भैया। चलिए बहुत शानदार, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है भाई, देखना अभी समकोण त्रिभुज पे थोड़ी देर में आने वाला हूं। ये भी समकोण त्रिभुज का क्वेश्चन है, जीडी का क्वेश्चन है। ये जीडी का क्वेश्चन नहीं है मेरे साथी, ये बच्चे आप लोगों को दिया हुआ है, इसका क्षेत्रफल बताइए।
बताइए फटाफट। वैसे तो ये क्वेश्चन जो है राइट एंगल ट्राइंगल का क्वेश्चन है, लेकिन अगर तीनों साइड डिफरेंट दी हुई है तो स्केलन से इसे कैसे करेंगे, कैसे इसे विषमबाहु त्रिभुज से क्वेश्चन करेंगे, जल्दी बताइए। हाँ, जरूरी थोड़ी है बेस पंद्रह हो बेटा, बेस कितना भी हो। एक बच्चे ने बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है कि जरूरी थोड़ी है बेस पंद्रह हो, बेस अगर कुछ भी हो, आपने कोई सी भी साइड मान ली, मान लो ये वाली साइड मान ली पंद्रह, ठीक है, उसकी संगत ऊंचाई यानी इसी पर पड़ने वाला ऊंचाई ये दी हुई है, तो आधार अगर ये लोगे मेरे साथी तो ऊंचाई यही तो काम करेगा। ये संगत वर्ड इसलिए ही लगा हुआ है क्योंकि आधार अगर आप इसको लोगे तो इसी के परपेंडिकुलर में ये ऊंचाई आप लोगों को लेनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए आप मुझे, क्या हो जाएगा? ये कहां पूछा गया था, आ, कौन सा क्वेश्चन था, कौन सा क्वेश्चन था? ये क्वेश्चन था एसएससी सीएचएसएल 25 मई 2022 में आपसे पूछा है। वैसे तो ये राइट एंगल ट्रायंगल का एक लाइन का क्वेश्चन है, लेकिन जब मैंने अभी राइट एंगल ट्रायंगल आप लोगों को नहीं पढ़ाया है तो हम लोग इसे विषमबाहु त्रिभुज से कर लेते हैं, ठीक है। एक त्रिभुज की तीन भुजाएं दी हुई हैं, पहली भुजा कितनी है? तीन सेंटीमीटर है, दूसरी भुजा कितनी है? चार सेंटीमीटर है, और तीसरी भुजा कितनी है? पांच सेंटीमीटर है। तो क्या आप लोगों को तीनों भुजा ये अलग अलग दिख रही हैं? तो जैसे ही आप लोगों को ये अलग अलग दिखी तो अपने दिमाग में एक चीज लाना, जब त्रिभुज की तीनों भुजा अलग अलग होती हैं तो वो दो टाइप के त्रिभुज हो सकते हैं, या तो वो स्केलन ट्रायंगल होगा, या तो वो स्केलन ट्रायंगल होगा, विषमबाहु त्रिभुज होगा, या वो राइट एंगल ट्रायंगल होगा। अब हम पहचान कैसे करेंगे दोस्त, क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझ लेना। इस क्वेश्चन में इतना कुछ था नहीं जितना मैं समझा रहा हूं, लेकिन बहुत सारी चीजें क्लियर करने की कोशिश करूंगा, ध्यान से सुनिएगा। अगर त्रिभुज की तीनों साइड अलग अलग आप लोगों को दी हुई है तो दिमाग में सबसे पहले एक बात आनी चाहिए कि या तो वो स्केलन ट्रायंगल होगा, विषमबाहु त्रिभुज होगा, या फिर वो राइट एंगल ट्रायंगल होगा। अब हम कैसे पहचान करें कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है या ये स्केलन ट्रायंगल है? पहचान करनी बता रहा हूं दोस्त, ध्यान से आप लोग सुनिएगा। सबसे बड़ी भुजा का वर्ग कितना होगा? 25 होगा। इस वाली भुजा का वर्ग 16 होगा और इस वाली भुजा का वर्ग 9 होगा। अगर सबसे बड़ी भुजा का वर्ग का वर्ग जो है अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के इक्वल आ जाता है, जब मैंने इन दोनों के वर्गों को जोड़ा तो वो 25 आया, जो कि सबसे बड़ी भुजा का वर्ग है। अगर सबसे बड़ी भुजा का वर्ग जो है अन्य दो भुजा के वर्गों के योग के इक्वल आ जाता है, तो ऐसी भुजाएं जो हैं वो राइट एंगल ट्रायंगल की भुजाएं कहलाती हैं। वो किसकी भुजाएं कहलाती हैं? वो राइट एंगल ट्रायंगल की भुजाएं कहलाती हैं। ये बात समझ में आ गई। अब ये क्वेश्चन जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से भी हो सकता है और ये क्वेश्चन मेरे साथी स्केलन ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से भी हो सकता है। अगर अगर सबसे बड़ी भुजा का वर्ग जो है वो अन्य दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर नहीं आया तो बेटा ये फिर राइट एंगल ट्रायंगल नहीं होगा, ये फिर मेरे दोस्त स्केलन ट्रायंगल ही रहेगा। कौन सा रहेगा? तो आप कहेंगे ये फिर स्केलन ट्रायंगल ही रहने वाला है। तो आज समझ गए मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। मेरा मेरा सबसे पहला पॉइंट कि अगर त्रिभुज की तीन साइड आप लोगों को दी हुई है, तीनों साइड अलग अलग दी हुई है, तो दिमाग में एकदम से क्लिक होना चाहिए, या तो ये राइट एंगल ट्रायंगल होगा या फिर ये स्केलन ट्रायंगल होगा। अब ये कैसे डिसाइड करें? तो सबसे बड़ी भुजा का वर्ग जो है अन्य दोनों भुजा के वर्गों के योग के बराबर आ जाता है तो वो राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा, और अगर बराबर नहीं आता है तो वो मेरे स्केलन ट्रायंगल कहलाएगा। ये बात समझ में आ गई, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व दोनों तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को पता चल चुका है कि ये जो साइड दी हुई है, दिमाग में बेटा इस चीज को रखिए, मैं दोनों तरीके से आपको बताऊंगा कि ये साइड जो है राइट एंगल ट्रायंगल की भी भुजा है और ये साइड जो है वो स्केलन ट्रायंगल यानी विषमबाहु त्रिभुज की भी भुजाएं आप लोगों को दी हुई है। तो सबसे पहले अभी हम लोगों ने पढ़ा है विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज का एरिया कैसे निकालते हैं, मैंने बताया था सबसे पहले आप लोगों को एस निकालना होता है। तो एस क्या हो जाएगा, तीनों भुजाओं का योग, पांच और चार नौ और तीन बारह। एस कैसे निकलता है, तीनों भुजाओं के योग को आधा कर दोगे तो एस निकल के आ जाएगा। फिर आप लोगों को क्षेत्रफल कैसे निकालना है, अंडर रूट लगाइए, इस एस को ऐसे का ऐसे ही लिखिए, एस में से पहली भुजा घटाइए, एस में से दूसरी भुजा घटाइए, एस में से तीसरी भुजा घटाइए, क्या ये क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। छह तिया बारह, छह तिया अट्ठारह दूनी छत्तीस, और छत्तीस का वर्गमूल कितना होता है, तो आप कहेंगे छह सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। यानी इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे छह सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। ये पहला तरीका था ये स्केलन ट्रायंगल से निकालने का। दूसरा तरीका है दोस्त राइट एंगल ट्रायंगल से क्वेश्चन को करने का। जब भी समकोण त्रिभुज आपके सामने हो तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई होता है।
क्षेत्रफल का फॉर्मूला एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई होता है। और बेटा सबसे बड़ी भुजा को छोड़ देना, अन्य दोनों भुजा में से एक आधार होगा एक ऊंचाई होगा, एक आधार होगा एक ऊंचाई होगा, और इसकी गुणा एक बटे दो में कर दोगे तो ये इसका क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। तो चाहे आप लोग राइट एंगल ट्रायंगल से करो, चाहे आप स्केलन ट्रायंगल से करो, दोनों से आंसर सेम आएगा। सर हिंदी में बताया करो त्रिभुज के नेम को, पेपर में हिंदी में आता है, इसी में कंफ्यूजन हो जाता है। शांत शांत गोवर्धन शांत। विषम बाहु बेटा हिंदी में बोलते हैं, विषम बाहु हिंदी में बोलते हैं, और समकोण जो है वो हिंदी में बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल को। ठीक है, चलिए कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत लाजवाब। हाँ एक दिखाना कमेंट, हमें कैसे पता चलेगा भाई, यही वर्ड नहीं सुनना चाहता मैं, यही वर्ड सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी हाइट है कौन सा बेस है, पता करने की जरूरत नहीं है। मैंने कहा है मेरे दोस्त सबसे बड़ी साइड को छोड़ देना, इन दोनों में से एक हाइट होगी एक बेस होगा। हाइट इसको मानते हो बेस ये होगा, बेस इसको मानते हो हाइट ये हो जाएगी, लेकिन करनी दोनों की गुणा करनी है और उसका आधा करना है। ठीक है, सही है, ये बात समझ में आ गई। चलिए बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं दोस्त। एक और क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा आप लोगों को, फटाफट बताओ भाई, रुकना मत। अब दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा गया है ग्यारह ग्यारह नहीं ये एसआई का क्वेश्चन है, ग्यारह ग्यारह दो हजार बाईस में दिल्ली पुलिस एसआई में क्वेश्चन पूछा गया है, दिल्ली पुलिस एसआई में। दोस्तों मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, नहीं तो ऐसे तो बहुत टीचर हैं यूट्यूब पे जो क्वेश्चन करा देंगे, समझ में आया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आया है तो बहुत बढ़िया है, वो आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन मैं सोच रहा हूं कि अगर अड़तीस सौ उनतालीस सौ बालक देख रहे हैं, चार हज़ार बच्चा देख रहा है, तो वो अपना टाइम भी खर्च कर रहा है, तो किसी के साथ भी ऐसा ना हो कि उसके समझ में नहीं आए। लेकिन शायद मैं गलत कर रहा हूं, सबको साथ लेके चलना पॉसिबल भी नहीं है, क्योंकि आप लोग ना समझने से ज़्यादा कहीं और ध्यान दे रहे हैं। ठीक है, चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। आराम से क्वेश्चन करना भाई, आराम से। आप लोगों को तीन साइड दी हुई है, एक 10 सेंटीमीटर, एक 12 सेंटीमीटर, एक 18 सेंटीमीटर। दोस्त आपकी तरह सोच रहा हूं, जो चीज मैं पूछ रहा हूं बस उसका जवाब दे देना। अगर उसका जवाब दे दिया तो धीरे धीरे सीखने की राह पे आप लोग बढ़ चुके हो।
ये कौन से टाइप का ट्रायंगल है? क्या ये आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल नजर आ रहा है? तो आप कहेंगे सबसे बड़ी भुजा का वर्ग 324 आएगा, 12 का वर्ग 144 होगा, 10 का वर्ग 100 होगा। अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग जो है इसके बराबर नहीं आया, तो ये स्केलन ट्रायंगल ही होगा, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो ही नहीं सकता। तो बेटा हमें स्केलन ट्रायंगल का फॉर्मूला ही लगाना पड़ेगा। लगाइए मेरे साथी फटाफट। सबसे पहले एस निकालिए, स्केलन मतलब विषमबाहु त्रिभुज। एस कैसे निकालते हैं? तीनों भुजाओं का योग 18 और 12 30 और 10 40 का आधा कर देंगे तो एस 20 आ जाएगा। सबकी समझ में आ चुका है कि एस जो है वो 20 आ चुका है। चाय भी ठंडी करा ली आपके चक्कर में। देखिए एस आपने निकाल दिया, ठीक है। क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? अंडर रूट बनाइए, एस लिखिए, एस हो गया, एस माइनस ए, पहली भुजा घटाइए, 20 में से 10 जाएगा 10 बचेगा। एस माइनस बीस, एस माइनस बी, 20 में से 12 गया तो 8 बचेगा। एस माइनस सी, 20 में से 18 गया तो 2 बचेगा। क्या यही जो है वो आपके सामने इसका क्षेत्रफल आ जाएगा? दोस्त क्वेश्चन को सॉल्व करिए। अब आप कहोगे जी इतना बड़ा वर्गमूल निकालेंगे कैसे, जरूरत ही नहीं है। आ जाओ, 20 को तोड़ लो, 2 दूनी 4 पंजे 20 लिख सकते हो। 10 को तोड़ लो, 2 पंजे 10 लिख सकते हो। 8 को तोड़ लो, 4 दूनी 8 लिख सकते हो। 2 को ऐसे ही लिखा रहने दो, कोई दिक्कत ही नहीं है। जो जोड़े में है उनको बाहर निकाल लो क्योंकि वर्गमूल लगा हुआ है। इसका जोड़ा बाहर आ गया, 1 2 बाहर आ जाएगा। 2 बार 5 है तो 1 बार 5 बाहर आ जाएगा। 2 बार 2 है तो 1 2 बाहर आ जाएगा। 4 का वर्गमूल 2 होता है, इसका जोड़ा नहीं बना है, जो जोड़ा नहीं बना पाया वो अंदर ही रहेगा, रहेगा या नहीं? तो आप देखिए 5 दूनी 10 दूनी 20 दूनी 40 रूट 2, option number D, option number D इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो अगर कभी भी आप लोगों को तीनों भुजा अलग देके और आप लोगों से क्षेत्रफल पूछा है तो मेरे दोस्त आप लोग एक बार पहचान कर लेना कहीं ये राइट एंगल ट्रायंगल तो नहीं है। अगर वो राइट एंगल ट्रायंगल होता है तो आप दोस्त 1/2 आधार गुणा ऊंचाई लगा देना, वही उसका क्षेत्रफल होगा। अगर आपको क्वेश्चन में आधार और ऊंचाई दिए हुए हैं तो आपको कोई झंझट पालने की जरूरत नहीं है, 1/2 आधार गुणा ऊंचाई लगा देना, वहीं से आप लोगों का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। कोई सी भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है और तीनों भुजाएं अलग अलग दी हुई है तो आप लोग विषमबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला लगा देना, यानी हीरोन्स फॉर्मूला लगा देना, आपके सामने आंसर आ जाएगा। ये बात समझ में आ गई क्या? <laughs> हाँ, दो की शादी नहीं हुई है, दो भैया जोड़ा नहीं बना पाया है, जोड़ा नहीं बना पाया है तो भाई साहब अंदर है।
जोड़ा नहीं बना पाया है तो अंदर है। चलो बहुत बहुत धन्यवाद। लो आपके लिए है, है ना। चलिए भाई यहां तक चीजें समझ में आ गई। एक और क्वेश्चन आपको कराने की कोशिश करता हूं दोस्त, मिल पाता है या नहीं। बहुत बढ़िया। देखो भाई थोड़ा सा क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का क्वेश्चन है और मैं समझा चुका हूं, जितनी भी थ्योरी मैंने पढ़ाई है ना वो समझा चुका हूं, आप उसके हिसाब से आंसर बता दीजिए। हाँ भाभी नहीं आएगा, स्टूडियो से क्लास ले रहा हूं, स्टूडियो में कौन भाभी है? हाँ जल्दी से बताइए क्या होगा। आज फ्रेंडशिप डे है भाई, अच्छा चलो फ्रेंडशिप डे है तो पुलकित ने दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद मेरी तरफ से आप लोगों के लिए, आप सभी दोस्तों के लिए एक फुल फ्रेंडशिप डे पे हैप्पी फ्रेंडशिप डे। और दोस्ती ऐसी निभाओ जो सिलेक्शन तक लेके जाए, दोस्ती ऐसी निभाओ, दोस्त ऐसे बनाओ उसका भी सिलेक्शन हो तुम्हारा भी सिलेक्शन हो। दोस्ती ऐसी होनी चाहिए मेरे साथी जो सिलेक्शन तक लेके जाए, जो एक दूसरे के सपनों को साकार करने का काम करे। दोस्ती ऐसी नहीं है भाई आ बिगाड़ने में तो दोस्त को साथ लेके जा रहा है और जहां पढ़ने की बात आ रही है तो ये वेट कर रहा है कि कब दोस्त सोए और कब मैं पढ़ूं, है ना। <laughs> तो जल्दी से बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। देखिए क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझना भाई, मैं बिल्कुल भी आप लोगों को ये नहीं चाह रहा, जितनी थ्योरी पढ़ाई है उसी को आपको क्लियर करना चाह रहा हूं क्वेश्चंस के थ्रू। मैं ये कहना चाह रहा हूं किसी त्रिभुज का परिमाप 40 सेंटीमीटर है, क्या मेरी आप इस बात से सहमत हैं कि अगर कोई त्रिभुज है तो त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं तो उन सब का योग जो होगा वही परिमाप होता है? क्या उन सब का योग 40 दिया हुआ है? क्या मेरी इस बात से आप लोग सहमत हैं? क्या मेरी आप इस बात से सहमत हैं? तो आप कहेंगे जी भाई इस बात से तो सहमत हैं, तीनों भुजाओं का योग जो है वो मेरे दोस्त 40 आएगा। ठीक है, एक भुजा 11 सेंटीमीटर है, जो भी मन करे आप उस भुजा को 11 मान लीजिए, मैंने ए को 11 मान लिया, तो यहां से आपको क्या समझ में आया? आप लोगों को यह समझ में आया प्लस का 11 है, इधर आके माइनस का 11 हो जाएगा, तो b प्लस सी की वैल्यू 29 हो जाएगी। क्या ये बात समझ में आ चुकी है? भाई 40 में से 11 जाएगा तो 29 बच जाएगा। आगे आते हैं, तथा अन्य दो भुजाओं का अंतर, भाई ए तो आपने मान ली है 11, तो अन्य दो भुजाओं का अंतर यानी b माइनस सी का अंतर आपको कितना दिया हुआ है? 3 सेंटीमीटर आप लोगों को दिया हुआ है। अन्य दो भुजाओं का अंतर जिसको आपने 11 माना है उसको छोड़ के अन्य दो भुजाओं का अंतर b माइनस सी की वैल्यू कितनी दे रखी है? 3 दे रखी है। ठीक है भाई, अभी देख लूंगा भाई, देख लूंगा, क्रॉस चेक कर लेंगे उसे। तो यहां से दोनों यहां से दोनों इक्वेशन को आप लोग जोड़ दीजिए, c से c कट जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे एक प्लस एक माइनस है, b और b कितना हो जाएगा, 2b हो जाएगा, 29 और 3 कितना हो जाएगा, 32 हो जाएगा, तो b की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 16 आ जाएगी। A की वैल्यू आपकी 11 थी, b की वैल्यू 16 आ चुकी है, और यहां से देखेंगे b और c को जोड़ के 29 बैठ रहा है, जिसमें b 16 है तो c कितना हो जाएगा, 29 माइनस 16 यानी c की वैल्यू 13 हो जाएगी। क्या तीनों भुजा आप लोग निकाल चुके हैं? क्या तीनों भुजा आप लोग निकाल चुके हैं? तो उसने त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा है। अगर त्रिभुज का तीनों भुजा आप लोगों के पास है तो आप लोगों को एक चीज समझ में आ रही होगी कि त्रिभुज की तीनों भुजाएं जो हैं वो अलग-अलग दी हुई हैं। तो क्या यहां हमें हीरोन्स फॉर्मूला लगाना पड़ेगा? तो S की वैल्यू बताइए, फटाफट S की वैल्यू बता दीजिए। अब आप लोग सीख चुके हैं चीजें, फटाफट मुझे बताइए S कितना होगा। तो आप कहेंगे भैया तीनों को जोड़ लो, तीनों का योग 40 दिया हुआ है, उसी को आधा कर देंगे तो S की वैल्यू आपके सामने 20 आ जाएगी। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है मेरे दोस्त? S यानी 20 दिया हुआ है, S में से पहली भुजा घटाएंगे 13 घटाई 7 आया, S में से दूसरी भुजा घटाई 16 घटाए 4 आया, S में से तीसरी भुजा घटाई 11 घटाया तो 9 आया। ठीक है, अगर मैं यहां से बात करता हूं 20 को मैं क्या लिख सकता हूं, 5 चौक 20 होगा, यहां 7 हो गया, यहां 4 हो गया, यहां 9 हो गया। आप देखेंगे दो चार हैं, एक 4 बाहर आ जाएगा, यहां 9 का वर्गमूल 3 होता है, अंदर देखिए बेटा 5 और 7 की गुणा करेंगे ये बाहर नहीं आएगा, ये 35 ही रहेगा। तो यहां से क्या हो जाएगा, 12 रूट पैंतीस इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्त? तो आप लोग कहेंगे, आप लोग कहेंगे 12 रूट पैंतीस इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई क्या? बहुत शानदार, बहुत शानदार। सर खाना खाने के लिए छुट्टी होगी क्या? अभी तो पड़े हुए को भाई 1 घंटा हुआ है और अभी से खाना खाने के लिए। ठीक है भाई, यहां तक चीजें समझ में आ गई क्या? बहुत शानदार, बहुत शानदार। तो बेटा ये क्वेश्चन जो था बड़ा लाजवाब क्वेश्चन था, बड़ा लाजवाब क्वेश्चन था। जो चीज आज आपको पढ़ाई है उसी में से ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, उसी में से दोस्त ये क्वेश्चन आप लोगों से साथी पूछा गया है। और क्वेश्चन एक बार देख लेता हूं, बहुत बढ़िया। हाँ, अब जो हम लोग चल रहे हैं वो चल रहे हैं दोस्त दूसरे टाइप के त्रिभुज की तरफ हम लोग चल रहे हैं। अभी हम लोगों ने जो पढ़ा वो स्केलन ट्रायंगल पढ़ा, यानी कि केवल और केवल हम लोगों ने जो पढ़ा बेटा वो पढ़ा विषमबाहु त्रिभुज। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई। अब दूसरा अपनी हेडिंग में दूसरा जो त्रिभुज है ये राइट एंगल से होगा कि नहीं बेटा चेक कर लो, राइट एंगल ट्रायंगल है या नहीं है। राइट एंगल ट्रायंगल वैसे होगा नहीं।
आगे देखिए आइसोसेल्स ट्रायंगल, दूसरा डालिए आप लोग आइसोसेल्स ट्रायंगल, यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज। क्या होता है समद्विबाहु त्रिभुज को पढ़ लीजिए पहले एक बार, समद्विबाहु त्रिभुज को आप एक बार पढ़ लीजिए, क्या होता है बेटा समद्विबाहु त्रिभुज। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, इसके डेफिनेशन आप लोग मुझे बताइए, समद्विबाहु त्रिभुज होता क्या है। दिखाना भी वो लाल मुंह वाला जो था भी, हाँ। चंदन कुमार सर इतना लंबा आरपीएफ आ सकता है क्या सर, प्लीज बताओ प्लीज। आ सकता है भाई, जब आया है दिल्ली पुलिस 2017 में आया है तो आ सकता है, हैं मेरे दोस्त, आ सकता है, आ क्यों नहीं सकता है। आप ना थोड़ा सा कोशिश किया करो, डिसाइड मत किया करो मेरे साथी, इतना लंबा है इतना छोटा है, नहीं करना डिसाइड भाई, हमें सॉल्व करने की आदत डालनी है। आप खुद सॉल्व करोगे तो 40-45 सेकंड में आंसर लेके आ जाओगे, पर आप डिसाइड करोगे जी लंबा है ये है वो। आइसोसेल्स ट्रायंगल क्या होता है, समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, तो पहले एक बार डेफिनेशन बताएंगे, डेफिनेशन बताएंगे। हाँ, जिसकी दो भुजा बराबर हो। बेटा देखो ना, समद्विबाहु, सम, सम मतलब समान, दी मतलब दो, बाहु मतलब भुजा, जिसकी दो भुजा समान हो। मैंने आपका मतलब ये समझिए कि मैंने आपका बीड़ा उठा लिया है कि मैं आपको मेंसुरेशन सिखा के छोड़ूंगा, तो सिखा के छोड़ूंगा दोस्त। अगर दो भुजा बराबर हैं और तीसरी भुजा मैं बी ले लेता हूं, मैंने मान लिया कि ये दोनों भुजा बराबर हैं, तो ऐसे त्रिभुज को क्या कहा जाता है, ऐसे त्रिभुज को दोस्त समद्विबाहु त्रिभुज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? समद्विबाहु त्रिभुज कहा जाता है। तो यहां पे भी जैसे विषमबाहु त्रिभुज में आई थी, ऐसे यहां पे भी दो ही चीज आएंगी, या तो वो आपसे परिमाप पूछेगा या फिर वो आपसे दोस्त क्षेत्रफल पूछेगा। ठीक है, याद रखना, अगर समद्विबाहु त्रिभुज के अंदर दो बराबर भुजाओं से मैंने परपेंडिकुलर डाल दिया, यहां पे ये ऊंचाई डाल दी 90 डिग्री पर डाल दिया, तो बस इतनी सी बात दिमाग में सेट कर लेना कि ये आधे आधे में बांट देगा। ये इसको किस में बांट देगा? आधे आधे में। दीप गुजर क्लासेस सुबह आठ बज के एक मिनट से यही कह रहा, सर जी मोटे होते जा रहे हो, बता क्या करूंगा, बता मेरे दोस्त मेरे साथी, बता क्या करूं, है मोटे होते जा रहे हो मेरे दोस्त, पढ़ ले, है ना, ये चीज नहीं आने वाली पेपर में।
देखो मैंने आप लोगों को क्या बताया, मुद्दे की बात पे आते हैं। और आप लोग ना, अगर मैं ये चीज़ें बात कर रहा हूं तो केवल और केवल आप लोगों का इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए बातें कर रहा हूं, जिससे कि आप लोगों का इंटरेस्ट जो है वो लगातार बना रहे, है ना। ध्यान से सुनिएगा, मैंने आप लोगों से कहा कि कोई भी आपके सामने एक ट्रायंगल है और ट्रायंगल मेरे दोस्त जिसकी दो भुजा बराबर होती हैं, ऐसे ट्रायंगल को हम लोग आइसोसेलेस ट्रायंगल कहा जाता है, ऐसे ट्रायंगल को समद्विबाहु त्रिभुज कहा जाता है। और समद्विबाहु त्रिभुज की एक खास बात बहुत जरूरी होती है कि बेटा अगर दो बराबर भुजाओं के बीच से परपेंडिकुलर डाल दिया, लंब डाल दिया, तो वो सामने वाली भुजा को आधे आधे में बांट देगा। ये मैं आप लोगों को बस समझाना चाह रहा हूं। ये चीज दिमाग में सेट करना कि अगर दो बराबर भुजाओं के बीच से, अगर दो बराबर भुजाओं के बीच से मैंने यहां पे ये लंब डाल दिया, यानी कि सेंटर डाल दिया, मेरे वो परपेंडिकुलर डाल दिया, तो ये सामने वाली साइड को आधे आधे में बांट देगा। क्या ये बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। अब देखो यहां पे बेटा तीन चीजें आप लोगों, दो चीजें आप लोगों से पूछी जाती हैं। मैं अंतःवृत्त की त्रिज्या की तरफ नहीं जा रहा हूं, मैं परिवृत्त की त्रिज्या की तरफ नहीं जा रहा हूं, क्योंकि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में यहां से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ये सारा जो पार्ट है ये ज्योमेट्री का पार्ट है, लेकिन जो मैंने आपके सामने ये दो चीजें लिखी हैं ये बेटा ये आप लोगों से पूछी जा सकती हैं, ये आप लोगों से पूछी जाएंगी। जब भी समद्विबाहु से क्वेश्चन बनेगा हमेशा इन तीन चीजों से ही क्वेश्चन बनेगा आपके लेवल के एग्जाम में, ठीक है। एक आपको क्वेश्चन में मेंशन करेगा कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है, क्वेश्चन में मेंशन कर दिया कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है। अगर मैं आपसे पूछूं कि परिमाप क्या होता है तो आप कहेंगे सभी भुजाओं का योग जो होता है वो परिमाप होता है। तो मेरे दोस्त सारी भुजाओं को जोड़ दो, पहली भुजा ए है, दूसरी भुजा ए है और तीसरी भुजा बी है, तो क्या सारी भुजाओं का योग जो आएगा वो यही आएगा? क्या यही परिमाप कहलाएगा? क्या यही मेरे दोस्त परिमाप कहलाएगा? तो जब भी मेरे साथी आप लोगों से, जब भी मेरे साथी आप लोगों से यह कहा जाए किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, तो आप क्या करना, बस केवल तीनों भुजाओं को जोड़ देना, ठीक है। क्षेत्रफल की बात करता हूं तो डायरेक्टली आप लोगों को फॉर्मूला याद रखना है। वो फॉर्मूला कौन सा है? One upon four B under root के अंदर four A square minus B square होता है। अगर मैं आपसे किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला पूछूं तो वो डायरेक्टली आप लोगों को याद रखना है one upon four B. B क्या है? असमान भुजा, जो बराबर नहीं है वो वाली भुजा। ए क्या है? जो बराबर भुजाएं हैं वो ए है। माइनस बी स्क्वायर यानी असमान भुजा के स्क्वायर को घटा देना है।
भाई आप उलझो मत, माइंड न्यू गेमिंग भाई मत समझाओ यार, मत समझाओ। कैलकुलेशन कम करा रहा हूं, जैसा करा रहा हूं एकदम बेस्ट करा रहा हूं, और यकीन मानना ऐसा ही आपको पेपर में करना है, ठीक है। सीख लो पहले चीजें। तो मैंने आप लोगों को दो चीजें बताई, पेरीमीटर क्या होगा, टू ए प्लस बी होगा। एरिया क्या होता है, one upon four B under root four A square minus B square होता है। अगर मैं हाइट की बात करता हूं तो one upon two under root के अंदर four A square minus B square होता है। तो बेटा इसे मेरे साथ बोलेंगे, और मैं आप लोगों को बता दूं, मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर मैं भी इन दो, दो दिन या तीन दिन या चार दिन पांच दिन इन फॉर्मूले को ना देखूं तो दोस्त मैं भी आपकी तरह भूल जाऊंगा। मैं कोई ऐसा थोड़ी हूं कि ये फॉर्मूले सामने से रटे हुए हैं, नहीं बेटा, ये बार बार प्रैक्टिस करने से आए हैं। इसलिए फॉर्मूले को अगर बार बार देखोगे ना तो कभी जीवन में इस फॉर्मूले को नहीं भूलोगे। एक बार मेरे साथ पढ़ेंगे, समद्विबाहु त्रिभुज का पूरा निचोड़ देखेंगे। समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है तो मेरे साथ बोलेंगे, जिसकी दो भुजा बराबर होती हैं वो समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के बीच से अगर परपेंडिकुलर डाला जाता है तो वो सामने वाली साइड को बेटा आधे आधे में बांटता है। ये पॉइंट मैंने बताया है। अब तीन चीजें आती हैं। अगर मैं परिमाप आप लोगों से पूछता हूं तो परिमाप होता है बेटा टू ए प्लस बी जो है वो परिमाप होता है। अगर मैं क्षेत्रफल पूछता हूं तो one upon four B under root के अंदर four A square minus B square होता है। और अगर मैं ऊंचाई आप लोगों से पूछूं तो one upon two under root four A square minus B square होता है। अगर तीनों साइड दी हुई है तो यहां भी आप लोग हीरोन्स फॉर्मूला लगा सकते हैं, लेकिन हीरोन्स फॉर्मूला से अगर कैलकुलेशन बड़ी हो रही है तो दोस्त तीनों साइड दी हुई है किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज की, तो आप इन फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देना, एक ही स्टेप में आप लोगों का आंसर आ जाएगा, एक ही स्टेप में आ जाएगा, निकल जाएगा दोस्त, हीरोज फॉर्मूला से निकल जाएगा, है ना। ये बात समझ में आ गई। ये फॉर्मूला कहां से आए, कैसे आए, डेरिवेशन है दोस्त, मैं उसे कराना जरूरी नहीं समझता हूं। जिसको ये है कि करना है तो कर लेना बेटा। यहां इसे ये b है तो ये b by two हो जाएगा, ये h हो जाएगा। तो यहां पे इस वाले ट्रायंगल पे आप लोग जो है पाइथागोरस थ्योरम लगा देना, वहां से ऊंचाई निकाल देना, और एक बटे दो आधार की गुणा ऊंचाई में करोगे तो क्षेत्रफल आपके सामने आ जाएगा। और यहां से पाइथागोरस लगाने के बाद जो h निकालोगे वो ये फॉर्मूला आपके सामने आएगा। लेकिन मेरा मानना ये है मेरे दोस्त कि आपको डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है, आपको ये तीन फॉर्मूले दिमाग में सेट होने चाहिए। Two A plus B, two A plus B ये याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि याद है पेरीमीटर जो होता है वो तीनों भुजाओं का योग होता है, ठीक है।
क्षेत्रफल का फॉर्मूला याद रखने की जरूरत है, one upon four B under root के अंदर four A square minus B square होता है। हमें ऊंचाई का फॉर्मूला याद करने की जरूरत है, one upon two under root four A square minus B square होता है। ठीक है, बहुत शानदार। अब मैं क्वेश्चन देख रहा हूं, अगर कोई क्वेश्चन समद्विबाहु का आज मिलता है, वैसे क्वेश्चन होगा नहीं क्योंकि मैंने आगे जो है वो समबाहु के रखे हैं। देख लेते हैं दोस्त, समद्विबाहु का कोई क्वेश्चन अगर टकराता है। समबाहु त्रिभुज है, बहुत बढ़िया। लो CHSL 3/6/2022 में क्वेश्चन पूछा है। आराम से क्वेश्चन करना और मुझे बताना कि क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्या होगा मेरे साथी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है, तो सबसे पहले आप ना फोटो बनाने की कोशिश करना कि फोटो आप लोग बना पाओ। ये हो गया मेरे दोस्त समद्विबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा बराबर होती हैं, दिमाग में क्लियर हो जानी चाहिए पिक्चर। ये भुजा जो है वो बराबर नहीं होती है। परिमाप 80 दिया है, यानी तीनों भुजाओं को जोड़ के, तीनों भुजाओं को जोड़ोगे तो ये आएगा। इसकी वैल्यू कितनी दी है, 80 दी हुई है। तीनों भुजाओं का योग जो है वो 80 आप लोगों को दिया हुआ है। यदि इसका आधार, आधार मतलब b की वैल्यू 20 सेंटीमीटर दी हुई है, तो b की वैल्यू 20 सेंटीमीटर आप लोगों को दे दी है मेरे दोस्त। ये क्या है, 80 दिया है, 80 में से 20 जाएगा तो 60 बचेगा। 2a की वैल्यू 60 है तो a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 30 हो जाएगी। यानी बराबर भुजा क्या आ जाएंगी, बराबर भुजा 30 आ जाएंगी। आपसे पूछा है इसकी समान लंबाई वाली भुजाओं की लंबाई ज्ञात करें, तो दोस्त क्या कोई कठिनाई परेशानी हुई? क्वेश्चन में नहीं पूछी है, लेकिन मैं आपसे पूछता हूं, इसका क्षेत्रफल बताइए, इस समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए, इस समद्विबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बताइए। फटाफट बता दीजिए जितनी जल्दी बता पाओ। एक तो ये ऊंचाई आप लोगों को बतानी है, एक इसका क्षेत्रफल बताना है। जल्दी से बेटा तेजी से एक बार मुझे बताएंगे। ये क्वेश्चन में आप लोगों को परिमाप दिया हुआ था, असमान भुजा आधार दिया हुआ है, यानी बी की वैल्यू आप लोगों को दी हुई है, ए की वैल्यू आप लोगों ने दी। भैया इसका सौरभ राघव का कमेंट पढ़वाना। हाँ बिल्कुल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है। और आराम से पढ़ो मेरे साथी, और यकीन मानना कि पेड बैच वेड बैच, मतलब मैंने ताकत लगाई है इस बैच में, परिणाम बैच में मैंने ताकत लगाई है, शायद इतनी ताकत मैंने कभी पेड में भी ना लगाई हो। तो मेरे साथी मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कुछ चीज़ छूटी होगी अगर आपने चीज़ें सीक्वेंस में पढ़ी है। अब डिफरेंस क्या रह जाएगा पेड में और इसमें, तो डिफरेंस रह जाएगा केवल और केवल प्रैक्टिस का। जब पेड बैच आप लोगों का आएगा तो नए नए क्वेश्चंस आप लोगों के सामने आएंगे, वो प्रॉपर सीक्वेंस में आप लोगों को पीडीएफ वगैरह मिलेंगी। तो बस इतना सा डिफरेंस जो है वो मैथ में रहने वाला है।
ज्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मेरे हिसाब से जिसने परिश्रम बैच लिया हुआ है उसे तो वो बैच फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। और कोई अगर हमारे सिलेक्शन में 500, 700, 800 की कोई चीज़ मिल रही है तो मेरे दोस्त मेरे ख्याल से हमें पीछे नहीं हटना चाहिए। मजबूरी हो सकती है, फाइनेंशियल दिक्कत हो सकती है, बिल्कुल मानता हूं, हर कोई परिवार नहीं होता, इतनी क्षमता नहीं होती कि वो इतना जो है वो पे कर पाए। लेकिन 700-800 रुपये अगर हमारे भाग्य बनाने का काम कर रहे हैं, जीवन बनाने का काम कर रहे हैं, अगर हम ये श्योर हैं कि हम लोग मेहनत करेंगे और चीज़ें हम लोग पार कर देंगे, तो मेरे दोस्त आपको लेना चाहिए फिर, है ना, क्योंकि उसमें पेड बैच पेड ही रहता है, है ना। डिफरेंस बहुत सारी चीज़ों का आ जाता है। एक तो प्रॉपर सीक्वेंस क्लासेस का, रेगुलर बेसिस पर वर्कशीट सॉल्यूशन, नए नए क्वेश्चंस, डाउट, ये सारी चीज़ें जो हैं उसके अंदर ऐड हो जाती हैं। यहाँ इतना टाइम नहीं होता है। फटाफट मुझे इसका क्षेत्रफल बताइए, ऊंचाई बताइए। कंटेंट आप लोगों को यही सॉलिड में रहेगा, ठीक है। कंटेंट में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ऐसा कोई कंटेंट नहीं होगा जो वहां अद्भुत पढ़ाऊंगा और यहां वो पढ़ाया नहीं गया होगा, तो उसकी तो टेंशन आप लोग छोड़ दीजिए। एरिया की बात कर रहा हूं दोस्त, ऊंचाई की बात कर रहा हूं, तो एरिया का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं। समद्विबाहु त्रिभुज होता है तो वन अपॉन फोर, जो बराबर भुजा नहीं है वो लिखिए बी, अंडर रूट के अंदर फोर ए स्क्वायर, बराबर भुजा का स्क्वायर तीस का स्क्वायर नौ सौ होगा, माइनस बी स्क्वायर बीस का स्क्वायर चार सौ होगा। क्या यही क्षेत्रफल निकल के आएगा? तो यहां से देखिए चार से काटेंगे पांच बार कटेगा, पांच हो गया, अंडर रूट के अंदर 900 चौक 3600 में से चार जाएंगे 3200 आ जाएगा, आएगा या नहीं? दो जीरो का वर्गमूल एक जीरो हो जाएगा, अंदर 32 बचेगा, 32 को मैं लिख सकता हूं 16 गुणा दो लिख सकता हूं, 16 का वर्गमूल चार आएगा, 50 चौक 200 हो जाएगा। ये इसका क्षेत्रफल जो आने वाला है वो 200 रूट दो आने वाला है। अगर उसने क्वेश्चन में आपसे क्षेत्रफल पूछा होता, अगर क्वेश्चन में उसने क्षेत्रफल आप लोगों से पूछा होता तो आंसर जो आता वो 200 रूट दो आता। लेकिन अगर क्वेश्चन में अगर उसने ऊंचाई आप लोगों से पूछी होती तो याद रखना वन अपॉन टू अंडर रूट के अंदर four A square, A square बराबर भुजा का स्क्वायर माइनस असमान भुजा का स्क्वायर, असमान भुजा बेटा 20 है और 20 का स्क्वायर 400 होगा, ठीक है। 3600 में से 400 3200 होगा और 3200 का बेटा अंडर रूट कितना होता है, तो यहां से चीजों को समझने की कोशिश करना, दो जीरो का वर्गमूल एक जीरो बाहर आ जाएगा और 32 को क्या लिख दोगे, 16 गुणा दो लिख दोगे। 16 का वर्गमूल 4 आएगा, यहां से देखोगे 5 होगा, 5 चौक 20 रूट दो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 20 रूट दो हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई क्या?
तो हाइट जो रहने वाली है वो बीस रूट दो रहने वाली है। फॉर्मूले में केवल वैल्यू पुट करी, और एरिया जो रहने वाला है वो टू हंड्रेड रूट टू यानी दो सौ रूट दो रहने वाला है। पचास कैसे हो गया? कौन सा बेटा पचास? बेटा दो जीरो है ना, दो जीरो मतलब सौ, सौ का वर्गमूल क्या होता है? दस होता है, और दस होता है तो दस पंजे पचास हो जाएगा। यहाँ बत्तीस बच जाएगा, बत्तीस मतलब सोलह गुणा दो, सोलह का वर्गमूल चार होता है, पचास चौक दो सौ हो जाएगा, दो सौ रूट दो हो जाएगा। ठीक है, ये बात समझ में आ गई क्या? एक और क्वेश्चन देखने की कोशिश करता हूं, अगर समद्विबाहु क्वेश्चन मिलता है। हाँ असमान ठीक है भाई, देखना क्या होगा, देखना Delhi police head constable ministerial तेरह अक्टूबर 2022 में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है। Delhi police head my new gaming sir trick से कराओ भाई, मेरे पास नहीं है, मेरे पास नहीं है, हाथ जोड़कर माफी आपसे, है ना। जो भी ये ट्रिक से कह रहे थे, उसने क्वेश्चन क्या पूछा है, शायद आपने क्वेश्चन नहीं देखा है, उसने क्वेश्चन इतना पूछा नहीं है जितना मैंने कराया है, उसने क्वेश्चन केवल यहां तक पूछा था, लेकिन मैंने क्षेत्रफल अपनी तरफ से दिया है, मैंने ऊंचाई अपनी तरफ से दी है, केवल और केवल प्रैक्टिस के लिए। तो मेरे दोस्त हाथ जोड़ के माफी चाहूंगा अगर इससे भी ज्यादा शॉर्ट कहीं आप लोगों को चाहिए। फटाफट इससे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। कहना क्या चाह रहा है क्वेश्चन, कहना ये चाह रहा है बत्तीस सौ कैसे आया बेटा, नौ की गुणा चार सौ में करेंगे, छत्तीस सौ माइनस चार सौ कितना आएगा, बत्तीस सौ ही तो आएगा। ठीक है, जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर चौदह का जवाब क्या होगा। आसान सा क्वेश्चन है। एक समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज उसने बोला, उसने समद्विबाहु त्रिभुज बोला तो आपने दो समान भुजा बना दी, एक असमान भुजा बना दी। असमान लंबाई वाली भुजा जो है वो सोलह दी हुई है, परिमाप पचास है, यानी दोनों भुजाओं को जोड़ेंगे, दोनों भुजा को जोड़ा, तीसरी को जोड़ा, ये परिमाप हो गया, और परिमाप उसने पचास दिया है, परिमाप उसने मेरे दोस्त पचास दिया है, तो ये सोलह प्लस है, इधर आके माइनस होगा, पचास में से सोलह जाएंगे तो कितना बचेगा, चौंतीस बचेगा, चौंतीस और छह चालीस, पचास, ये दो है इधर गुणा में, इधर आके भाग में होगा, तो क्या ए की वैल्यू सत्रह हो जाएगी। ये भी सत्रह हो चुकी है, ये भी सत्रह हो चुकी है, और ये सोलह दी हुई है आप लोगों को। आपसे त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा है तो कुछ करना ही नहीं है भाई, वन अपॉन फोर लिखो, बी क्या है, असमान भुजा जो कि सोलह है, four A square, A square मतलब दो सौ नवासी, ए स्क्वायर मतलब दो सौ नवासी, फोर ए स्क्वायर चार की गुणा करो, माइनस बी स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है। बस इसे सॉल्व कर लेना है आप लोगों को, इसे सॉल्व कर लेना है मेरे दोस्त।
ठीक है, अब आप देखिए चार से काटेंगे चार बार कटेगा, चार हो गया है। जब आप यहां गुणा करेंगे नौ चौक छत्तीस को छह हासिल तीन, आठ चौक बत्तीस और तीन पैंतीस को पांच हासिल तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह सौ छप्पन में से दो सौ छप्पन घटाइए नौ सौ आ जाएगा, और नौ सौ का वर्गमूल तीस होता है, तो तीस चौक कितने हो जाएंगे, एक सौ बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इस क्वेश्चन को मैं एक और तरीके से कर सकता हूं, इस क्वेश्चन को मैं एक और तरीके से कर सकता हूं। पंद्रह कहां आएगा, पंद्रह कौन सा वाला बेटा, पंद्रह कौन सा वाला, पंद्रह तो है ही नहीं क्वेश्चन में। देखो इस क्वेश्चन को और कैसे कर सकता हूं, मेरे सामने एक समद्विबाहु त्रिभुज दिया हुआ था मेरे साथी, ये वाला त्रिभुज मुझे दिया हुआ था, त्रिभुज ए बी और सी, ये वाली भुजा सत्रह है, ये वाली भुजा सत्रह है और ये वाली भुजा सोलह है। मैंने कहा है दो बराबर भुजाओं के बीच से अगर लंब डाला जाता है तो वो आधे आधे में बांट देता है, ये भी आठ हो जाएगा, ये भी आठ हो जाएगा, होगा या नहीं। और आप जानते हैं आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपलेट होता है, आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपलेट होता है, तो क्या ऊंचाई जो है वो पंद्रह आ जाएगी अगर ये दोनों आठ और सत्रह दी हुई है। हो गया क्वेश्चन। एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई, आधार कितना है सोलह है, ऊंचाई कितनी है पंद्रह है, आंसर कितना है एक सौ बीस है। यहां से भी आप लोग निकाल सकते हैं, यहां से भी आप लोग निकाल सकते हैं। ठीक है भाई, माई न्यू गेमिंग ब्लॉक कर दो। यहां से भी आप क्या कर सकते हैं मेरे दोस्त, यहां से भी हम लोग जो है वो क्या, क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं। ठीक है, <coughs> ये बात समझ में आ गई। पंद्रह कैसे आया बेटा, पंद्रह होता है आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपलेट होता है, लेकिन अगर आपको ट्रिपलेट याद नहीं है तो आप इसका वर्ग करिए, सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी होता है, आठ का वर्ग करिए चौंसठ होता है, इसके वर्ग में से इसका वर्ग घटाइए तो आप कहेंगे दो सौ पच्चीस आएगा, इसका वर्गमूल निकाल दीजिए वो ये वाली भुजा आ जाएगी। पाइथागोरस थ्योरम जो होती है। ठीक है, चलिए बहुत शानदार, हाँ बहुत शानदार। घनश्याम सिंह मेरे दोस्त, पहले मुझे क्लियर बताओ कि क्या समझ में नहीं आया है, क्या समझ में नहीं आया है, फटाफट बताइए, तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे, तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। ट्रिपलेट क्या होता है, ध्यान नहीं देना है अभी, अभी नहीं देना है ध्यान। ट्रिपलेट क्या होता है आगे बात करेंगे ट्रिपलेट पे, जब आएगा तब समझना। चलिए, हाँ प्रशांत ठीक है, ठीक है भाई, ऐसे जो बता रहा है उसे ऐसे टाइम आउट मत करो। चलिए।
अब आप हेडिंग डाल लीजिए मेरे दोस्त, समबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज मैंने आप लोगों को बता दिया है, समद्विबाहु त्रिभुज मैंने आप लोगों को बता दिया है। क्वेश्चन यहां से और भी कराऊंगा, पहले एक एक क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन जो है वो टॉपिक को क्लियर करने के लिए करते रहो। हेडिंग डालो समबाहु त्रिभुज। हेडिंग आप लोग डालेंगे मेरे दोस्त समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज कौन सा त्रिभुज होता है? जिसे इक्विलेटरल ट्रायंगल कहा जाता है। लास्ट ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इसके बाद केवल हम समकोण त्रिभुज के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे और फिर हम लोग जो है वो क्वाड्रिलेटरल की तरफ चलेंगे। हेडिंग डालिए इक्विलेटरल ट्रायंगल। सर मैं कल आपसे मिलने अलीगढ़ आऊंगा सर, आपके साथ एक सेल्फी। अरे भैया आ जाना, आ जाना, आ जाना, कल अलीगढ़ में मिलते हैं, है ना। जो अलीगढ़ के आसपास के हों मेरे साथी जरूर पहुंचे अलीगढ़ में, बात करेंगे आराम से। अभी तो कुछ पता ही नहीं है नाम क्या रख रखा है, किसी ने कोई सा मगरमच्छ, किसी ने कोई सा कुछ रख रखा है, हकीकत में वो है क्या वो कल देखने को मिलेगा, है ना। अभी तो ये पता ही नहीं है, मतलब नामकरण क्या क्या किया हुआ है हमें पता ही नहीं है। सर जी मेरे को सब आ रहा है, सूत्र याद करने में परेशानी हो रही है। <laughs> ये तुम्हारे मन का भ्रम है, ये तुम्हारे मन का भ्रम है कि आप लोगों को सूत्र याद करने में परेशानी होगी। देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, एक छोटा सा एग्जाम्पल, एक मिनट की कहानी है और एक मिनट की कहानी के बाद जो है हम अपने टॉपिक की तरफ आएंगे। आप ना कभी भी डॉक्टर के पास जाते हो, ये वैसे मेरी पुरानी कहानी है लेकिन वो कहानी कहीं ना कहीं सटीक बैठती है। आ, आप कभी भी डॉक्टर के पास जाते हो और रास्ते में आपने किसी से पूछा कि भाई यार डॉक्टर के पास जाना है और मुझे बुखार हो रखा है, कौन से डॉक्टर के पास जाऊं, क्या उस वाले डॉक्टर के पास चला जाऊं? तो अगर सामने वाले ने ये कह दिया भाई किसके पास जा रहा भैया, फर्जी डॉक्टर है, उसके बस की ना है बुखार उतारना, उससे आज तक कोई मरीज ठीक ना हुआ तो तू कहां से ठीक हो जाएगा। तो आपके मन की मेंटेलिटी जो है वो चेंज हो गई। अब अब आप दवाई लेने तो उस डॉक्टर के पास गए, लेकिन दोस्त आपके फायदा नहीं होने वाला। क्यों फायदा नहीं होने वाला? इसीलिए तो कहते हैं भाई विश्वास किया करो डॉक्टर पर। विश्वास करने का मतलब है कि पहले अपने दिमाग को सेट किया करो कि हाँ ये चीज हमसे होने वाली है। आप जैसे अपने दिमाग को सेट कर लोगे चीजें वैसे ही आगे बढ़ती चली जाएंगी। अगर आपने ये सोच लिया, आपके दिमाग में किसी ने ये डाल दिया कि भाई साहब ये डॉक्टर ठीक नहीं है, तो उसकी दवा जो है किसी भी कीमत पे आपके लगने वाली नहीं है। आपने देखा होगा और बहुत जगह ये कह देते हैं भाई इतना फेमस डॉक्टर है वहां चला जा और वहां जाते ही तेरी सारी बीमारी का मतलब आ, काम खत्म हो जाएगा। अगर वहां चले गए तो वहां दवा खाने से पहले ही आपको आराम लगने लगता है।
दवा खाने से पहले ही मैंने देखा है मोहल्ले में भी है और आप नीरज सर भी हैं, नीरज सर के पिताजी को थोड़ी तबीयत खराब रहती है, मतलब डॉक्टर की ऐसी हैबिट में आ चुके हैं, अगर वो उस हॉस्पिटल में भी पहुंच जाते हैं ना तो मतलब थोड़ा ठीक महसूस करने लगते हैं। तो क्या फर्क है? फर्क है केवल मेंटेलिटी का। भाई जिस डायरेक्शन में आप लोगों ने अपनी मेंटेलिटी सेट कर ली, डायरेक्शन उसी डायरेक्शन में आप लोगों को रिजल्ट मिलेगा। अगर आपने सोच लिया कि यार फॉर्मूले में दिक्कत आ रही है, फॉर्मूले हमसे याद नहीं होंगे, तो दुनिया की कोई ताकत आपको फॉर्मूला याद नहीं करा सकती, कोई भी ताकत। लेकिन अगर आपने ठान लिया कि फॉर्मूला याद होगा, मैं बार बार क्वेश्चन करूंगा, दो बार देख के फॉर्मूला लगाऊंगा, तीसरी बार बिना देखे फॉर्मूला आप लोग लगा रहे होंगे। ठीक है, रटना नहीं है उसे एक पेज पे। आपने बहुत जगह सुना होगा जी, आप एक पेज पे सारे फॉर्मूले लिख लो, उन्हें जेब में रख लो या टेबल के सामने चिपका लो। भाई ये मैं बस सब फर्जी बात मानता हूं। मैं एक्चुअल जो बात मानता हूं कि आप तीन क्वेश्चन करो, दो क्वेश्चन में फॉर्मूला देखो कि हाँ ये फॉर्मूला है, जब तीसरे क्वेश्चन पे आओगे तो शायद आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और जब आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो वो वो टाइम होगा जो आप कभी नहीं भूलोगे। रटने वाली विद्या जो है आप भूल जाते हो मेरे दोस्त। प्रैक्टिस करिएगा, क्वेश्चंस देखिएगा कि हाँ ये समद्विबाहु का त्रिभुज है, ऐसा भी बन सकता है, तो सॉल्यूशन देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सॉल्यूशन देखो नहीं, सॉल्यूशन को समझो कि आगे अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो मैं आसानी से निकाल के ले जाऊंगा। ठीक है, ये मेंटेलिटी अपनी सेट कर लो मेरे दोस्त, एक का भी मैथ जो है वो वीक नहीं रहेगा। ठीक है, हाँ पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। अब आ जाओ कहानी पे आ जाओ अपनी। हम लोगों का जो ट्रायंगल चलने वाला है वो समद्विबाहु त्रिभुज चलने वाला है। कौन की जिक्र अभी हम लोग नहीं करेंगे, कौन देके जब आपसे पूछेगा अभी हम लोग दोस्त उस पर बात नहीं करेंगे। ठीक है, समबाहु त्रिभुज यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, और इंपॉर्टेंट हर एक इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर यहां हम लोग दिल लगा रहे होते हैं, आप लोग जानते हैं सारी इंपॉर्टेंट चीजों को आप लोगों ने दिल दिए हुए हैं। समबाहु त्रिभुज होता क्या है? सम मतलब समान, बाहु मतलब भुजा, जिसकी सभी भुजा समान होती है। मान लो ये आप लोगों को एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ए बी और सी, सारी भुजा समान है, सारी भुजा समान है, तो क्या ये तीनों भुजा समान हो जाएंगी? अगर ये तीनों भुजा समान हैं तो बेटा क्या तीनों के तीनों कोण भी बराबर होते हैं, 60-60 डिग्री के हो जाएंगे? आपने कहा जी बिल्कुल सही बात बताई आपने, बढ़िया बात बता दी है। ठीक है, <coughs> यहां से फिर से क्वेश्चन बनते हैं, क्षेत्रफल का क्वेश्चन बनता है, क्षेत्रफल यानी कि वो यहां से एरिया पूछ रहा होता है। दूसरा क्वेश्चन वो यहां से आप लोगों से परिमाप पूछ रहा होता है।
दूसरा वो आपसे यहां परिमाप पूछ रहा होता है, यानी पेरीमीटर पूछ रहा होता है। तीसरा वो आपसे यहां से क्या पूछ रहा होता है, किसी भी समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई पूछ रहा होता है, यानी कि हाइट पूछ रहा होता है। बेटा याद रखना, क्वेश्चन की प्रैक्टिस ही आपको हर एक चीज याद कराएगी, रटना मत। बस मैं ये कह रहा हूं कि फिर से आप लोगों को नया नया लगेगा अगर आप चीजों को रट के करोगे। ठीक है भाई, मैं क्या कहना चाह रहा हूं, उस चीजों को समझने की कोशिश करिए। मैं आप लोगों से ये कहना चाह रहा हूं कि अगर कभी भी किसी भी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आप लोगों से पूछा जाता है तो देखो, सबसे पहले एक बात समझो। मैंने आप लोगों को शुरुआत में एक चीज बताई थी, मैंने आप लोगों से कहा था अगर किसी भी त्रिभुज का आधार आप लोगों को दिया है, ऊंचाई आप लोगों को दी हुई है, तो फर्क नहीं पड़ता कौन से टाइप का त्रिभुज है, आप लोग एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई से निकाल देंगे। ठीक है, काम खत्म हो गया। दूसरा, फिर मैंने स्केलन ट्रायंगल पढ़ाया था, तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हीरोन्स फॉर्मूला हर एक उस त्रिभुज में लग सकता है, हीरोन्स फॉर्मूला हर एक उस त्रिभुज में लग सकता है जिसमें तीन साइड आप लोगों को दी हो, चाहे वो बराबर साइड दी हुई हो, चाहे वो असमान भुजा दी गई हो, चाहे वो दो बराबर एक असमान भुजा दी गई हो। अगर आपके पास तीन साइड दी हुई है तो आप दुनिया के किसी भी ट्रायंगल में हीरोन्स फॉर्मूला लगा के एरिया निकाल सकते हैं। तो फिर आप ये सब कुछ फर्जी बात क्यों बता रहे हैं, ये आप अलग अलग एक्स्ट्रा चीज क्यों बता रहे हैं? ये बेटा क्वेश्चन को केवल छोटा करने का काम करती है, केवल और केवल क्वेश्चन को छोटा काम करने का काम करती हैं मेरे दोस्त। आप इन फॉर्मूले से डायरेक्टली आंसर निकाल रहे होते हैं, जबकि हीरोन्स फॉर्मूले से थोड़ा टाइम टेकिंग क्वेश्चन बन जाता है। क्या बन जाता है? थोड़ा सा टाइम टेकिंग क्वेश्चन बन जाता है। इसलिए हमें हर चीज का सेपरेट फॉर्मूला याद रखना ही जरूरी होता है। ठीक है भाई, अब ध्यान से सुनना, कभी भी आप लोगों को क्वेश्चन में कहा हो समबाहु त्रिभुज, तो आप लोग याद रखना समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला आप लोग बचपन से पढ़ते आए हैं कि रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है, रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है। आपकी इस चीज का भी मैं दुख दर्द दूर करूंगा कि आपसे यहां क्वेश्चन बन जा रहे हैं, बुक से क्वेश्चन नहीं बन पाते हैं। एक दिन मैं बुक का पीडीएफ ही आपके सामने लगाऊंगा, बुक की पीडीएफ ही आपके सामने लगाऊंगा और मैं बताऊंगा कि क्वेश्चन पे अटेम्प्ट कैसे लेना है। भाई क्वेश्चन क्यों नहीं बनेंगे, कोई अलग चीज थोड़ी ना पढ़ाई है, कोई ऐसा थोड़ी ना है कि आपको मैं भारत में अलग क्वेश्चन है और मैं आपको पढ़ा रहा हूं युगांडा के क्वेश्चन, ऐसे थोड़ी ना भाई, वही क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक दिन बुक की पीडीएफ लगवाऊंगा और मैं बताऊंगा कि आपको क्वेश्चन पे अटेम्प्ट कैसे लेना है। आप दो चार लोगों को छोड़ दिया जाए तो और लोगों से भी क्वेश्चन बन रहे हैं, तो दोस्त उनको भी आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। तो क्षेत्रफल की अगर मैं बात करता हूं तो रूट तीन बटे, आप कहोगे जी आज युगांडा शब्द बहुत ले रहे हो, तो भाई सुबह सुबह ऐसे ही जब मैं आ रहा था घर से तो एक वीडियो देख के आ रहा था युगांडा वाली।
एक वीडियो देख के आ रहा था, वो कौन सा रिपोर्टर है, एक रिपोर्टर है, है ना, आप लोग समझ गए होंगे, मैं यूज़ नहीं करना चाह रहा हूँ उस वर्ड को यहाँ, है ना। तो उसकी मैं एक वीडियो देख रहा था, तो उसके साथ जो वो वीडियोग्राफर रहता है वो रहता है युगांडा वाला, है ना। हाँ, हर्ष राजपूत समझ गए हो। चलिए, क्षेत्रफल क्या होता है मेरे दोस्त, रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है। तो ये आप लोगों को क्षेत्रफल देखने को मिल गया है मेरे साथी। अगर मैं आप लोगों से परिमाप कहूं तो आप कहेंगे जी परिमाप तो वाकई में बहुत शानदार रहने वाला है। परिमाप तीनों भुजाओं का योग ही क्या हो जाएगा, परिमाप हो जाएगा। तो ए ए और ए क्या थ्री ए हो जाएगा? हाँ, बहुत शानदार। अगर मैं ऊंचाई की बात करता हूं तो कभी भी आप लोगों से समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई पूछा जाता है तो मेरे दोस्त ऊंचाई का फॉर्मूला साथी ये रहता है, ऊंचाई का फॉर्मूला जो है वो ये रहता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि इसके तीन फॉर्मूले होते हैं, पहला अगर क्षेत्रफल की बात करता हूं तो क्षेत्रफल होता है रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर। परिमाप की बात करता हूं तो परिमाप होता है थ्री ए होता है। और बेटा ऊंचाई की बात करता हूं, ऊंचाई की बात अगर मैं करता हूं तो root three by two A होता है, रूट थ्री बाई टू मेरे दोस्त ए होता है। तो ये चीज आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। लेकिन मेरे दोस्त अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं तो दो स्पेशल चीज यहां मैं आप लोगों को बतानी चाह रहा हूं। दो स्पेशल चीज, दो स्पेशल चीज क्या क्या है। अगर कभी भी आप लोगों से अंतःवृत्त की त्रिज्या पूछी जाए, अंतःवृत्त की त्रिज्या का मतलब होता है इन सर्किल की रेडियस पूछी जाए। इन सर्किल का मतलब होता है किसी भी ट्रायंगल के अंदर, किसी भी ट्रायंगल के अंदर बना त्रिभुज, किसी भी ट्रायंगल के अंदर बना वृत्त, अगर इसकी रेडियस आपसे पूछ ली जाती है तो ये क्या कहलाती है, अंतःवृत्त की त्रिज्या, यानी अंदर बने वृत्त की त्रिज्या होती है। अंदर बने वृत्त की त्रिज्या होती है। तो कभी भी आप लोगों से, कभी भी आप लोगों से अंदर बने वृत्त की त्रिज्या पूछ ली जाए तो मेरे दोस्त आप लोग क्या करना, आप लोग उसकी भुजा को दो रूट तीन से डिवाइड कर देना, ये आ जाएगी अंदर बने वृत्त की त्रिज्या, अंधे अंदर बने अंदर बने वृत्त की त्रिज्या आ जाएगी। अगर मैं आपसे कहूं परिवृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगी, परिवृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगी, परिवृत्त यानी सरकम रेडियस क्या हो जाएगी, तो दोस्त आप क्या करना, आप उसकी भुजा को रूट थ्री से डिवाइड कर देना, बाहर बने वृत्त की त्रिज्या आ जाएगी। तो अंदर बने वृत्त की त्रिज्या पूछी जाती है तो साइड को दो रूट तीन से डिवाइड करना होगा, और अगर बाहर बने वृत्त की त्रिज्या पूछी जाती है तो साइड को रूट तीन से डिवाइड करना होगा। आपके पास ये दोनों त्रिज्याएं आ जाएंगी, ठीक है।
ये दो चीजें मैंने एक्स्ट्रा बताई हैं। और लास्ट इन दोनों का कभी कभार वो रेशो पूछ लेता है, छोटी त्रिज्या बटे बड़ी त्रिज्या, तो ये हमेशा एक बटे दो होता है। लेकिन अगर उसने उल्टा पूछ लिया, बड़ी त्रिज्या बटे छोटी त्रिज्या, तो ये हमेशा दो बटे एक होता है। तो इसको छाप दो अपनी कॉपी पे या इसका फोटो ले लो, इसको छाप दो कॉपी पे या इसका फोटो ले लो मेरे दोस्त। सर एक ही दिन ज़्यादा मत कराओ, दिमाग से बाहर जाने लगता है, इतने पे प्रैक्टिस के लिए एच डब्ल्यू क्वेश्चन दे दो। अब भाई अभी अभी रुक जाओ, थोड़ी देर, थोड़ी देर रुक जाओ, आधा घंटा रुको, आधा घंटा एक बार रेक्टेंगल पढ़ा लूं, स्क्वायर पढ़ा लूं, बस रेक्टेंगल और स्क्वायर पढ़ा लूं। दोस्त मैं बोर नहीं होने दूंगा, मैं जो नहीं हूं मैं वो बनने की कोशिश कर रहा हूं, मैं चीजों को आपको हंसाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं आपका इंटरेस्ट क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूं। तो थोड़ा सा आप लोग मुझे टाइम देंगे, ठीक है। हाँ, तो मैंने आप लोगों को यह बताया समबाहु त्रिभुज में बेटा आप लोगों को सबसे पहले पांच चीजें पढ़नी है। पांच चीजें। पहली चीज होती है क्षेत्रफल क्या होता है, तो आप कहेंगे रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है। दूसरी चीज परिमाप आपको पूछना है, तो बेटा सभी भुजाओं का योग जो होता है वो परिमाप होता है। तीसरी चीज ऊंचाई आप लोगों को बतानी है, तो रूट थ्री बाई टू ए होता है, ठीक है। चौथी चीज अंदर बने वृत्त की त्रिज्या यानी अंतःवृत्त की त्रिज्या बतानी है, तो बेटा साइड को दो रूट तीन से डिवाइड कर देना। बाहर बने वृत्त की त्रिज्या निकालनी है तो बेटा साइड को रूट तीन से डिवाइड कर देना। और अगर दोनों का रेशो पूछा जाता है तो वो एक बटे दो होता है, और अगर बड़े बटे छोटा पूछा जाता है तो दो बटे एक होता है। एक बार इसका फोटो लो और फिर हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, फिर हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक बार इसका फोटो लेंगे आप। सर भूख लग रही है, आपसे ज्यादा मुझे लग रही है। <laughs> हाँ, आप चलिए भाई, ये चीजें समझ में आ गई हैं आप लोगों को। अब मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को करा रहा हूं मेरे दोस्त, उनका जवाब आप लोग देने की कोशिश करना है ना। ला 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 ला। चलिए डुक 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 डुक। बेटा क्वेश्चन नंबर बारह पढ़िए। सीजीएल तीन मार्च 2020 में क्वेश्चन पूछा है। घबरा मत जाना दोस्त, बस मैं आप लोगों की ये घबराहट जो है ना, ये घबराहट जो है, ये घबराहट दूर करना चाह रहा हूँ। बस घबरा मत जाना, बाकी मैं खड़ा हूँ आप लोगों के सामने, बाकी मैं खड़ा हूँ आप लोगों के सामने, है ना। देखिए फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। त्रिभुज एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है। फर्स्ट फोटो बना सकते हो क्या? तो आप कहेंगे फोटो तो बना लेंगे, फोटो तो क्वेश्चन देख के बनाना है। तो एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है, एडी जो है वो परपेंडिकुलर है बीसी पर, ये जो है लंब दिया हुआ है, लंब दिया हुआ है बेटा। ये वाला साइन जो होता है ये परपेंडिकुलर का होता है, यानी एडी जो है वो परपेंडिकुलर है बीसी पर, वो ये क्वेश्चन कहना चाह रहा है। तो परपेंडिकुलर जो होता है बच्चा वही ऊंचाई का काम करता है, यानी यही परपेंडिकुलर जो है इस समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई का काम करेगा। अगर समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा ए है तो ये इसकी ऊंचाई का काम करेगा। याद रखना कि अगर मैं आपसे कहूं कि कोई भी 90 डिग्री पर कोण बना रहा है तो ये ऊंचाई का ही काम करता है, ये हाइट का ही काम करता है मेरे साथी, ठीक है। उसने कहा यदि एडी, एडी मतलब उसने ऊंचाई जो है वो चार रूट तीन आप लोगों को दी हुई है। अच्छा एक बात मुझे बताओगे, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई कितनी होती है? तो आप कहेंगे समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई जो है वो रूट थ्री बाई टू ए होती है। क्या यही समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई होती थी? और ऊंचाई उसने दी कितनी है? चार रूट तीन दी है। तो ऊंचाई होती ये है, ऊंचाई उसने ये दी है, तो क्या दोनों ही ऊंचाई है? तो दोनों को बराबर लिख सकते हैं। चलिए अब देखिए यहां ध्यान से, रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जो भाग में इधर आके गुणा में चार दूनी आठ हो जाएगा। यानी आप कह सकते हैं ये समबाहु त्रिभुज की भुजा जो है वो आठ सेंटीमीटर आने वाली है। समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजा बराबर होती हैं, इसलिए बेटा सभी के सभी जो है वो आठ रहने वाली है, ठीक है। तो त्रिभुज एबीसी का परिमाप कितना होगा, यानी वो बेटा तीनों का योग आपसे पूछना चाह रहा है। पेरीमीटर मतलब तीनों का योग आपसे पूछना चाह रहा है। तो आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number B. बस एक चीज जो बताने वाली थी वो ये थी कि अगर कहीं ये लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है हाइट दी हुई है, या 90 डिग्री का ये कोण बना रहा है बीसी पर, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को क्या दिया हुआ है?
चलिए, Delhi police head constable ministerial 20 अक्टूबर 2022 में ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है। 20 अक्टूबर 2022 में according to exam sir question के थोड़ा लेवल बढ़ाओ, ठीक है भाई बढ़ा दूंगा लेवल। उस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा जो है वो 12 सेंटीमीटर लंबी है। तो 12 सेंटीमीटर लंबी है, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, root three by four A square होता है। अगर आपको दोस्त मेरे क्या निकालना है, आपको निकालना है इसकी इसका क्षेत्रफल, तो ए कितना दिया है, भुजा 12 दी है, 12 का स्क्वायर 144 हो जाएगा। तो 4 से काटेंगे, चार तिया बारह, चार छिंग चौबीस, तो आप लोगों क्या कह देंगे, इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो छत्तीस रूट तीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करते हैं, फटाफट से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। समबाहु त्रिभुज का एक और क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताएंगे दोस्त क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है, एक समबाहु त्रिभुज के आकार के मेज के शीर्ष का क्षेत्रफल। एक समबाहु त्रिभुज के आकार की एक मेज है, यानी मेज कुछ इस टाइप की बनी हुई है, इसका क्षेत्रफल अगर भुजा इसकी ए है तो इसका क्षेत्रफल कितना होता है समबाहु त्रिभुज का, तो आप कहेंगे रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर होता है। और क्षेत्रफल उसने दिया कितना है, नौ रूट तीन दिया है। जब दोनों ही क्षेत्रफल होते हैं तो क्या दोनों को बराबर लिख सकता हूं। यहां रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, जो चीज भाग में है इधर आके गुणा में होगी तो नौ चौक छत्तीस हो जाएगा। स्क्वायर यहां से हटेगा, स्क्वायर रूट लगेगा तो क्या उस समबाहु त्रिभुज की भुजा जो है वो छह आ जाएगी। तो मेज की प्रत्येक भुजा की लंबाई पूछा है तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। ज्यादा पुराना क्वेश्चन नहीं है, 2021 में आप लोगों से पूछा गया है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के तरफ चलते हैं। देखिए ये जीडी कांस्टेबल 2021 में आप लोगों से पूछा गया है। ये जीडी कांस्टेबल 2021 में भाई अच्छे क्वेश्चन जो बनेंगे ना वो तब बनेंगे जब सारे टॉपिक क्लियर हो जाएंगे, जो मिक्स क्वेश्चन बन रहे होते हैं। आप ना चीजों को डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहे हो, चीजों को डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहे हो, है ना। देखिए अगर एरिया आप लोगों को दिया हुआ है तो उसकी यूनिट जो होती है स्क्वायर में होती है, वो सेंटीमीटर स्क्वायर भी हो सकती है, वो मीटर स्क्वायर भी हो सकती है, वो डेसीमीटर स्क्वायर भी हो सकती है, वो हेक्टामीटर स्क्वायर भी हो सकती है, वो मिलीमीटर स्क्वायर भी हो सकती है। यानी स्क्वायर जो रहता है वो हमेशा एरिया की यूनिट में रहता है। क्यूब जो रहता है वो सेंटीमीटर क्यूब हो सकती है, वो मीटर क्यूब हो सकती है, वो डेसीमीटर क्यूब हो सकती है, वो हेक्टामीटर क्यूब हो सकती है, वो मिलीमीटर क्यूब हो सकती है। क्यूब जो यूनिट होती है वो हमेशा वॉल्यूम की यूनिट होती है।
वॉल्यूम की यूनिट होती है। तो याद रखना अगर स्क्वायर दिया हुआ है तो वो हमेशा एरिया के यूनिट आएगी, और कभी भी क्यूब दिया हुआ है तो वो हमेशा वॉल्यूम की यूनिट आएगी। ठीक है, टू डी हो जाती है, थ्री डी नहीं होती भाई, थ्री डी भी हो जाएगी, गारंटी लेने के लिए मैं बैठा हूं, है ना। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप, समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या थ्री ए होता है, और उसने परिमाप कितना दिया है, छत्तीस रूट तीन दिया है। तो तीन से काटेंगे तो क्या भुजा जो है वो बारह रूट तीन आ जाएगी, आएगी या नहीं। अब उसने कहा है उसकी ऊंचाई कितनी होगी, तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई कितनी होती है, रूट तीन बटे दो ए होती है। ए मतलब उस समबाहु त्रिभुज की भुजा, और भुजा कितनी दी हुई है, बारह रूट तीन दी हुई है। तो दो से काटेंगे कितनी बार कटेगा, छह बार कटेगा। अब देखिए रूट तीन की गुणा रूट तीन में करते हैं तो तीन आता है, और तीन की गुणा छह में करेंगे तो जवाब कितना आएगा, तो आप कहेंगे अट्ठारह आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मैं जितना समझा सकता था आपको, जितना मैं गाइड कर सकता था आपको, उतना मैंने गाइड कर दिया है। अब मर्जी आप लोगों की है, आपको क्लास करनी है तो मोस्ट वेलकम, आपको क्लास नहीं करनी है, आप कुछ और करना चाहते हो तो दोस्त कर सकते हो, क्योंकि आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। आप जो भी करोगे अच्छा करोगे, इतना मुझे यकीन है। ठीक है मेरे साथी, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा इसी तरीके से पढ़ाऊंगा, ऐसा ही लेवल अभी रखूंगा, जहां मुझे जरूरत होगी लेवल उठाने की वहां जरूर उठाऊंगा, लेकिन जिस दिन क्लास खत्म करूंगा उस दिन ये कह के खत्म करूंगा कि जाओ उठा लो कोई सा भी क्वेश्चन, आपसे क्वेश्चन बनेगा, ये कह के क्लास खत्म करूंगा। ठीक है, बाकी आप लोगों को जो सोचना है सोचिएगा, लेवल बढ़ाना है लेवल बोलते रहिएगा, लेकिन बढ़ाऊंगा तभी जब चीजें बच्चा देख लूंगा कि हाँ अब बढ़ाने की जरूरत है। बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है, क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है 3.46 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या होगा। अच्छा एक बात मुझे ये बताइए, ये क्या दी हुई है आपके सामने, तो आप कहेंगे ये 3.4 सेंटीमीटर ऊंचाई दी हुई है। तो ऊंचाई होती क्या है, रूट थ्री बाई टू ए होती है। कैसे पता पड़ा समबाहु त्रिभुज है, क्वेश्चन ने बोला हुआ है। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई ये होती है, उसने दी कितनी है, तो आप कहेंगे 3.46 दी है, यही तो दी है। अब देखिए रूट थ्री की वैल्यू होती है one point seven three, one point seven three बटे टू ए, Is equal to three point four six, point से पॉइंट कट जाएगा, एक सौ तिहत्तर दूनी तीन सौ छियालीस हो जाएगा, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा। जो चीज भाग में है इधर आके गुणा में हो जाएगी। तो क्या आप कह सकते हैं, क्या आप कह सकते हैं उस समबाहु त्रिभुज की जो भुजा होगी, उस समबाहु इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो साइड होगी वो बेटा चार हो जाएगी, होगी या नहीं? अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा समझिए, उसने आपसे साइड थोड़ी ना पूछी है, उसने पेरीमीटर पूछा है, यानी उसने परिमाप पूछा है, यानी वो तीनों भुजाओं का योग आपसे पूछना चाह रहा है। तो समबाहु त्रिभुज की पहली भुजा भी चार होगी, दूसरी भुजा भी चार होगी और तीसरी भुजा भी चार होगी, तो तीनों भुजाओं का योग कितना आ जाएगा, तो आपका जवाब होगा जी वो बारह आ जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे साथी, आपका जवाब होगा जी वो बारह आ जाएगा। बात क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं समबाहु त्रिभुज का, बहुत शानदार। इस क्वेश्चन को होमवर्क में लिखिए, ग्यारह चार दो हजार बाईस में आपसे पूछा है, होमवर्क का क्वेश्चन है। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई पूछ रहा है जिसकी भुजा आठ सेंटीमीटर दी हुई है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। चलिए घोड़े द्वारा चरा गया, ये देखो ये घोड़े के क्वेश्चन आए हैं, आप लोग आसानी से बना नहीं पाओगे। ये घोड़े के क्वेश्चन आए हैं, लेकिन मैं कराऊंगा तब जब अभी थोड़ी देर में सेक्टर पढ़ा दूंगा। आज होगा तो ठीक है, नहीं तो कल हम लोग सेक्टर पढ़ रहे होंगे। ठीक है, इन क्वेश्चंस को दोस्त तब कराऊंगा। चलिए बहुत शानदार। चलिए अब बात करते हैं, अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ये ट्रायंगल का थोड़ा सा खेल था, ट्रायंगल का थोड़ा सा खेल था मेरे दोस्त। आप ना थोड़ी सी हेडिंग डालो, एक राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में थोड़ा सा और बता दूं, राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में थोड़ा सा और बता दूं दोस्त आप लोगों को। हेडिंग डालिए राइट एंगल ट्रायंगल, हेडिंग डालिए मेरे दोस्त राइट एंगल ट्रायंगल। केवल दो मिनट का टॉपिक है, इसके बाद जो है हम आयत शुरू करेंगे। आयत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेरे दोस्त। राइट एंगल ट्रायंगल की बात करने वाले हैं हम लोग, समकोण त्रिभुज की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं? तो हम लोग समकोण त्रिभुज की बात करने वाले हैं। समझिए दोस्त होता क्या है। अभी मैं आप लोगों को बताया, अभी मैं आप लोगों को बताया हूं कि समकोण त्रिभुज होता क्या है। समकोण त्रिभुज वह त्रिभुज होता है, समकोण त्रिभुज वह त्रिभुज होता है जो, हाँ <laughs> बस हो गए आप लोग, हो गए परेशान आप लोग, हा? चलो कोई बात नहीं। समकोण त्रिभुज वह त्रिभुज होता है जिसमें एक कोण 90 डिग्री का होता है। ये वाला कोण 90 डिग्री का है, तो ऐसे त्रिभुज को कहा जाता है समकोण त्रिभुज। ठीक है, अगर आप लोगों से कहा जाए समकोण त्रिभुज की पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, तो पाइथागोरस थ्योरम ये कहती है कि 90 के सामने वाली साइड जो है, यानी जो सबसे बड़ी साइड है वही 90 के सामने वाली साइड होती है। सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर जो होता है वो अन्य दोनों साइड के स्क्वायर के सम के बराबर आ जाता है, तो वो क्या कहलाता है, वो मेरा राइट एंगल ट्रायंगल कहलाता है। ठीक है भाई, अगर कोई सी भी दो साइड देके तीसरी साइड आप लोगों से पूछी गई है तो आप लोग पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। क्या लगा सकते हैं? रूट थ्री की वैल्यू कैसे निकालते हैं, याद कर लो, याद कर लो मेरे दोस्त, है ना। तो आप कहेंगे ए सी स्क्वायर जो होगा वो A B square plus B C square के बराबर होगा। सबसे बड़ी भुजा का वर्ग जो है अन्य दोनों भुजा के वर्गों के योग के बराबर होता है। ठीक है भाई, यहां पे अगर समकोण त्रिभुज का मैं आपसे क्षेत्रफल पूछूं तो एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई होता है, आधार गुणा ऊंचाई होता है। तो अगर मैं आधार और ऊंचाई की बात करता हूं तो ये आधार होता है, ये ऊंचाई होती है। तो मेरे दोस्त सबसे बड़ी भुजा, अगर आपको तीन भुजा दे दी, मान लो मैंने आपसे कहा कि ये समकोण त्रिभुज की ये तीन भुजा है, तो सबसे बड़ी भुजा को छोड़ दो, इन दोनों में से एक आठ होगी, एक पंद्रह होगी, तो दोनों की मल्टीप्लाई करके जस्ट आधा कर देना, इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा, इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा दोस्त। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब पानी आप लोग पी लो, मैं शुरुआत करने जा रहा हूं, शुरुआत करने जा रहा हूं दोस्त क्वाड्रिलेटरल की, यानी कि सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं रेक्टेंगल। ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है तो इसमें हम लोगों को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। रेक्टेंगल पढ़ने वाले हैं, आयत पढ़ने वाले हैं। रात जो कराऊंगा बस रेक्टेंगल और स्क्वायर ही कराऊंगा, हम लोग रेक्टेंगल और स्क्वायर ही कर रहे होंगे। ठीक है, चलिए, बहुत शानदार, बहुत लाजवाब। नहीं, सौ परसेंट स्कोर का तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। सौ परसेंट स्कोर जो डिपेंड करता है वो उस टाइम के कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपका दिमाग जो है वो किस स्तर का चल रहा है। मैं ये भी कह सकता हूं कि जो यहाँ सात आठ नौ का स्कोर कर रहे हैं वो वहाँ तेरह चौदह का भी स्कोर कर सकते हैं। जो यहाँ पंद्रह का स्कोर कर रहे हैं तो वो उस टाइम पीरियड में हो सकता है बारह तेरह पे पहुँच पाए। तो वो उस टाइम पे डिपेंड करता है कि हम लोगों का दिमाग किस तरीके से काम कर रहा है। ठीक है।
हेडिंग डालिए दोस्त अपनी कॉपी में, भाई रूट टू का मान क्या होता है? तो गुड्डा रूट टू का मान 1.414 होता है, रूट थ्री का मान 1.732 होता है। अब आप रूट फाइव का पूछोगे, रूट फाइव का एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, टू पॉइंट कुछ होता है, जरूरत नहीं पड़ती कभी भी। अगर वो रूट फाइव कहीं देगा तो क्वेश्चन में लिख के देगा कि use root five is equal to this. ठीक है दोस्त, चलिए मेरे साथी अब आप यहाँ पे चीजें समझ के चलिए। हम्म अब आप यहाँ पे चीजें समझ के चलिए कि मैं आप लोगों को रेक्टेंगल पढ़ाने वाला हूं। क्या अब अब आपके दिमाग में एक छोटी सी बात आएगी, क्या अब हम लोगों से त्रिभुज के क्वेश्चन सारे बन जाएंगे? तो मेरा जवाब होगा नहीं। शुरुआत में आप लोगों को दिक्कत होगी, लेकिन धीरे धीरे आप लोग क्वेश्चंस करेंगे तो यकीन मानना कि आपसे क्वेश्चन बनने स्टार्ट हो जाएंगे और आप लोगों का चैप्टर जो है सबसे मजबूत चैप्टरों में से एक चैप्टर होगा। ठीक है, तो अगर मैं रेक्टेंगल की बात करता हूं तो सबसे पहले ये एक चतुर्भुज होता है। चतुर्भुज मतलब चार भुजाओं वाला बहुभुज, चार भुजाओं वाला बहुभुज, एक ऐसा बहुभुज, एक ऐसी बंद आकृति जो चार भुजाओं से मिलकर बनी है, उसे हम लोग रेक्टेंगल कहते हैं, उसे हम लोग आयत कहते हैं। आयत अगर मैं आपसे पूछूं कि ये आयत की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है इसकी आमने सामने की भुजा बराबर होती है। ये वाली भुजा जो है इसके बराबर होगी और ये वाली भुजा इसके बराबर हो जाएगी। मेरे दोस्त इसकी लंबाई को हम लोग एल मान लेते हैं, इसकी चौड़ाई को हम लोग क्या मान लेते हैं, इसकी चौड़ाई को हम लोग बी मान लेते हैं। ध्यान से सुनिएगा, पहली प्रॉपर्टी मैं आप लोगों को बता रहा हूं, पहली प्रॉपर्टी, पहली प्रॉपर्टी ये कहती है कि आमने सामने की भुजा इक्वल होती है, अपोजिट साइड्स आर इक्वल. पहला पॉइंट खत्म। दूसरी प्रॉपर्टी ये कहती है कि इसके विकर्ण जो होते हैं वो बराबर होते हैं, यानी डायगोनल जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी खत्म। रेक्टेंगल के तीनों एंगल्स जो होते हैं, चारों एंगल जो होते हैं वो 90 डिग्री के होते हैं। प्रत्येक कोण, प्रत्येक कोण जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। यानी अगर मैं बेटा इसकी बात करता हूं तो ये भी 90 डिग्री का होता है, अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये भी 90 डिग्री का होता है, अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये भी 90 डिग्री का होता है, अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये भी 90 डिग्री का होता है। यानी कि मेरे साथी की रेक्टेंगल का प्रत्येक कोण जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। आमने सामने की भुजा जो है वो बराबर होती है। शायरी सुना दो सर, बोर नहीं होंगे। अच्छा ऐसा भी है तो शायरी एक काम करो, जहां जिस मोबाइल पे आप लोग वीडियो देख रहे हो उसके साइड में अगर कोई और मोबाइल हो तो उसमें एक टैब खोल लो और उसमें लिख लो शायरी। शायरी लिख लो दोस्त, शायरी लिख लोगे तो आपके पास दुनिया भर की शायरी आ जाएंगी, वहां से पढ़ लो, पर अपना मूड ऑफ मत करो। मतलब कुछ भी बता रहे हैं जी मैं शायरी सुना दूंगा तो आपका मूड ऑफ नहीं होगा, है।
लो सामने लगा दी है भानु ने शायरी। हमने उत्तर में जान ही दे दी, हमने उत्तर में जान ही दे दी, प्रश्न उसका निरस्त क्या करते, वही अपना ना हो सका अजहर, वही अपना ना हो सका अजहर, लेकर लेकर दुनिया समस्त क्या करते। वाह, ये देख रहे हो, खुश। <laughs> भाई अपनी शायरी खुद बनाओ, अपनी शायरी खुद खोल लो, है ना। ये उम्मीद मत करना कि आपको मैं आपका बोर से हटाने के लिए आपको मैं रंग बिरंगी शायरी सुनाऊंगा। <laughs> नवीन भैया से सीख लूंगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। यहाँ ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को बेटा। मैंने पहला पॉइंट क्या कहा कि कोई भी आयत एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसकी आमने सामने की भुजा जो होती हैं वो बराबर होती हैं, यानी ये भुजा इसके बराबर होगी, ये भुजा इसके बराबर होगी, ठीक है भाई। दूसरा पॉइंट मैंने ये पढ़ाया, प्रत्येक कोण जो होते हैं वो नब्बे डिग्री के होते हैं। तीसरा पॉइंट मैंने ये पढ़ाया कि विकर्ण जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। और कोई प्रॉपर्टी क्या इसकी बची? और कोई विकर्ण जहां कट करते हैं वहां नब्बे डिग्री का कोण नहीं बनता है। विकर्ण जहां कट करते हैं वहां नब्बे डिग्री का कोण नहीं बनता है, ठीक है भाई। चलिए बहुत शानदार। मैं यहां से कुछ फॉर्मूले आप लोगों से पूछना चाहूंगा। पहला फॉर्मूला मैं आपसे पूछना चाहूंगा, इसका एरिया कितना होता है? किसी भी आयत का एरिया कितना होता है, क्षेत्रफल कितना होता है। दूसरा फॉर्मूला मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा, इसका परिमाप कितना होता है, यानी कि इसका पेरीमीटर कितना होता है दोस्त, क्या पेरीमीटर कितना होता है। तीसरा फॉर्मूला आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि इसका विकर्ण कितना होता है। अगर इसका कभी डायगोनल हम लोगों से पूछ लिया जाए तो हम लोग कैसे निकालेंगे? तो आपसे जो पूछेगा केवल यही तीन चीजें पूछेगा, या इन्हीं तीन चीजों का जो यूज है आप लोगों को देखने को मिलने वाला है, ठीक है। <laughs> अर्पित सिंह, प्रिया दिखाना भी क्या है, प्रिय तुम रहना कुमारी, अभी तैयारी कर रहा है तुम्हारा अधिकारी। कुमारी होता है वो, है अभी अधिकारी, मतलब लिखने से ये सोच रहे हो कि लिखने से अधिकारी बन जाओगे। वो कुमारी होता है जिसे तुम कुमारी रखना चाह रहे हो, हैं? प्रिया मारेगी लात कि क्या यूज कर रहा है, कौन सी कुमारी है, तू बनेगा अधिकारी मेरे दोस्त, है? क्यों यार।
चलो कुमारी, देखो भाई अब यहां से मैं कहना चाह रहा हूं एरिया <laughs> और परिमाप और विकर्ण हम लोग पढ़ने वाले हैं। मैंने आपसे कहा एरिया क्या होगा, तो मेरे दोस्त अगर मैं आपसे कहूं इसकी लंबाई की गुणा चौड़ाई में कर दें, लंबाई की गुणा चौड़ाई में कर दें, लंबाई की गुणा चौड़ाई में कर दें, तो इसका एरिया निकल के आ जाएगा। तो आप लोगों को अगर मैं आयत के बारे में बताने की कोशिश करूं, मोबाइल तो नहीं दिखाऊंगा, फिर आप कहेंगे जी आईफोन दिखाना चाह रहे हो। एक मिनट रिमोट दिखा। ये जो है ये हमारी रेक्टेंगल है, ये बेटा इसकी लेंथ का काम करता है, ये इसका लेंथ का काम करता है, ये इसकी ब्रेथ का काम करता है, चौड़ाई का काम करता है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से सुनिएगा कि अगर मैं बात करूं कि लंबाई की गुणा अगर चौड़ाई में कर दूं, लंबाई की गुणा अगर मैं चौड़ाई में कर दूं तो इसका क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। और ये जो ऊपर का पार्ट आप लोगों को दिख रहा है ये इसका क्षेत्रफल दिख रहा है। <laughs> एक कह रहा है जी फिर यार तुम मत रहना कुंवारी, अब फिर फेल होगा तुम्हारा अधिकारी। <laughs> गजब कर दिया भाई लड़के। चलो <clears throat> बेटा अगर मैं आपसे परिमाप पूछूं तो परिमाप होता है चारों भुजाओं का योग। चारों भुजाओं का योग ही क्या होता है, परिमाप होता है। तो चारों भुजाओं का योग कर दो, ये L है तो सामने की भुजा ये भी L होगी, ये B है तो सामने की भुजा ये भी B होगी, तो L और L जोड़ोगे 2L हो जाएगा, B और B जोड़ोगे 2B हो जाएगा। और यहां से अगर आप देखोगे तो किसी भी आयत का परिमाप जो होता है वो 2L प्लस बी होता है। किसी भी आयत का परिमाप जो होता है वो 2L प्लस बी होता है। ठीक है भाई, ये चीज समझ में आ गई। अगर एरिया पूछेगा तो बेटा L इंटू बी यानी लंबाई की गुणा चौड़ाई में कर देना। अगर वो आपसे परिमाप पूछेगा तो वो आपसे चारों भुजाओं का योग पूछना चाह रहा है, चारों साइड्स का सम आप लोगों से पूछना चाह रहा है। अगर वो आपसे विकर्ण पूछता है तो वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है। तो बेटा विकर्ण जब आप पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो विकर्ण का फॉर्मूला बन जाएगा अंडर रूट के अंदर L square plus under root के अंदर बी स्क्वायर। यानी अगर कभी भी आप लोगों से डायगोनल पूछा जाता है तो अंडर रूट के अंदर L square plus B square होता है। ठीक है, L square plus B square होता है। ये चीज आप लोगों के समझ में आ गई या नहीं? तो आप कहेंगे जी बिल्कुल समझ में आ चुकी है। तीन चीजें आप लोगों को बतानी है बेटा। अगर मैं आपसे इसका एरिया पूछता हूं, एरिया पूछता हूं तो वो लंबाई गुणा चौड़ाई होना चाहिए। अगर मैं इसका परिमाप आपसे पूछता हूं तो वो टू एल प्लस बी होना चाहिए। अगर मैं आपसे विकर्ण इसका पूछता हूं तो अंडर रूट के अंदर L square plus B square होना चाहिए। बात समझ में आ गई या नहीं? तो आप कहेंगे जी बात तो समझ में आ चुकी है। क्या क्वेश्चन यहां से बनता है? क्वेश्चन यहां से बनता है। पूरी दुनिया ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करती है, लेकिन इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है वो मेरे दोस्त रास्ते होते हैं। तो अब बात करते हैं रास्ते की।
बात करते हैं बेटा किसकी, रास्ते की। इस पॉइंट में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? एक बार अगर दिक्कत नहीं है तो दोस्त एक बार थम्स अप करेंगे कि कोई दिक्कत नहीं है, रास्ते की तरफ आ जाओ, हमें रास्ते समझ रहे हैं। जल्दी से बताइए क्या इसमें किसी को कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है तो बेटा एक बार थम्स अप करेंगे। बहुत शानदार, बहुत शानदार। तो हेडिंग डालेंगे बेटा रास्ते, रास्ते। <clears throat> अब हम पढ़ने वाले हैं मेरे साथी रास्ते। देखो रास्ते को मैं एग्जाम्पल के थ्रू आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से सुनना। अगर उसने कहा कि एक आयताकार मैदान है, उसने कहा कि एक रेक्टेंगुलर फील्ड है, एक आयताकार मैदान है जिसकी लंबाई उसने दी हुई है 60 मीटर और उसकी चौड़ाई उसने दी हुई है 40 मीटर। बेटा ध्यान से सुनना, क्वेश्चन क्या कहा है। उसने कहा है एक आयताकार फील्ड है, एक रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसकी लंबाई है 60 मीटर और उसकी चौड़ाई कितनी दी हुई है, उसकी चौड़ाई है 40 मीटर। इसकी लंबाई के समानांतर यानी कि लेंथ के पैरेलल में एक रास्ता बना है, लंबाई ये है, इसके पैरेलल में एक रास्ता बना है, वो इस रास्ते की बात कर रहा है। उस रास्ते की चौड़ाई जो दी हुई है उसने 7 मीटर दी हुई है। कितने मीटर दी हुई है? उस रास्ते की चौड़ाई उसने 7 मीटर दी हुई है। तो मेरे दोस्त वो आपसे यहां से दो चीजें पूछ सकता है। पहली चीज वो आपसे कहेगा रास्ते का क्षेत्रफल कितना होगा। पहली चीज वो आपसे कहेगा रास्ते का क्षेत्रफल कितना होगा। दूसरी चीज वो आपसे कहेगा शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा। दूसरी चीज वो आप लोगों से बोलेगा शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा, यानी कि वो आपसे पाथ का एरिया पूछ सकता है, वो आपसे रिमेनिंग फील्ड का भी एरिया आपसे पूछ सकता है। ध्यान से सुनिएगा, अगर आप लोगों से ये कहूं कि भाई रास्ता जो है वो कौन सा है, एक बार उसे अंडरलाइन करके बता दो, तो क्या आप लोग अपनी कॉपी में इसे ही अंडरलाइन कर रहे होंगे? यही क्या रास्ता दिया हुआ है? क्या ये रास्ता आप लोगों को रेक्टेंगुलर नजर आ रहा है, आयताकार नजर आ रहा है? तो आप कहेंगे बिल्कुल आयताकार नजर आ रहा है। तो अगर मैं इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालना चाहता हूं तो गुड्डा ये वाली मैं आप लोगों से क्षेत्रफल पूछ रहा हूं, यही तो रास्ता है। तो रास्ते का क्षेत्रफल होगा रास्ते की लंबाई, रास्ते की लंबाई कितनी है, जितनी मैदान की लंबाई है, यहां से यहां तक 60 मीटर है, तो रास्ता भी तो 60 मीटर ही लंबा है। तो अगर मैं रास्ते की लंबाई की बात करूं तो वो 60 हो जाएगा।
अगर मैं रास्ते की चौड़ाई की बात करूं तो वो 7 मीटर का है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि रास्ते का जो क्षेत्रफल आएगा वो 420 मीटर स्क्वायर आएगा। कॉमन सेंस लगाना है थोड़ा सा कि अगर रास्ते का क्षेत्रफल मुझसे पूछा है तो रास्ता उतना ही लंबा होगा जितना मैदान लंबा है, तो रास्ते की भी लंबाई 60 मीटर ही हो जाएगी और रास्ते की चौड़ाई 7 दी है, लंबाई की गुणा चौड़ाई में करेंगे तो रास्ते का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। ये बात क्लियर हो गई क्या? दूसरी चीज मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूं, शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा? वो कौन से शेष भाग की बात कर रहा है? ये जो शेष भाग बचा हुआ है ये वाला, ये जो शेष भाग बचा हुआ है ये वाला, वो इसके क्षेत्रफल की बात कर रहा है, वो इसके एरिया की बात कर रहा है, वो रिमेनिंग पार्ट के एरिया की बात कर रहा है। तो आप लोग ये कहेंगे अगर पूरे एरिया में से, इस पूरे फील्ड के एरिया में से रास्ते का एरिया मैं घटा दूं, मैंने क्या बोला, अगर पूरे फील्ड के एरिया में से रास्ते का एरिया मैं हटा दूं तो जो बचेगा वही शेष भाग का क्षेत्रफल होगा। तो पूरे फील्ड का एरिया कैसे निकलेगा? पूरे फील्ड का एरिया निकलेगा लंबाई गुणा चौड़ाई। पूरे फील्ड की लंबाई 60 है, पूरे फील्ड की चौड़ाई 40 है, ये पूरे फील्ड का एरिया आ गया। अब पूरे फील्ड के एरिया में से क्या घटाना है? रास्ते का क्षेत्रफल घटाना है, 420 घटाना है। तो 2400 में से 420 जाएगा तो क्या आप कह सकते हैं कि शेष भाग का जो एरिया आएगा वो 1980 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो यहां से केवल दो चीजों वो आपसे पूछ सकता है या दो चीजों का यूज हो सकता है। हो सकता है वो आपसे कह दे कि भाई रास्ते पर मुझे पत्थर बिछाना है तो 5 रुपए के हिसाब से पत्थर बिछाने का खर्च कितना आएगा, तो रास्ते के क्षेत्रफल में 5 की गुणा कर देना, पत्थर बिछाने का खर्च आ जाएगा। वो आपसे कहे शेष भाग पे मुझे घास लगानी है, 6 रुपए मीटर स्क्वायर के हिसाब से घास लगाने का खर्च कितना आएगा, तो पहले शेष भाग का एरिया आप लोगों को पता होना चाहिए और उसकी गुणा 6 में करेंगे तो शेष भाग पे घास लगाने का खर्च आपके सामने आ जाएगा। तो जिस भी चीज का वो खर्चा आपसे पूछना चाह रहा है उस चीज का एरिया आप लोगों को सबसे पहले पता होना जरूरी है। क्या ये चारों बातें क्लियर हो गई? क्या ये चारों बातें क्लियर हो गई? फटाफट मुझे बताइए, क्या ये चारों बातें क्लियर हो गई? हाइट 33 लेके भी सेम ही आएगा ना, 33, अच्छा 7 कम कर दो, हाँ 33 लेके भी सेम आएगा, हाँ बिल्कुल सही है। चलिए बहुत शानदार, बहुत जानदार। अब देखिए ये पहले टाइप का रास्ता था। जब रास्ता लिख लीजिए यहां पे, जब रास्ता लंबाई के समानांतर हो, यानी लेंथ के पैरेलल हो, लंबाई के समानांतर हो, समांतर हो, समानांतर हो बेटा, समानांतर हो, तो उस केस में वो आपसे दो चीज पूछ सकता है। ठीक है, बहुत शानदार। फॉर्मूला याद नहीं करना है, फॉर्मूला कुछ होता ही नहीं है इसका। इसका तो जब ही तो मैं आपसे ट्रिक से बता रहा हूं, उसे मेथड से बता रहा हूं। सेकंड रास्ता कौन सा होता है, वो आपसे कहेगा एक आयताकार फील्ड है आपके सामने, आपने एक आयताकार फील्ड बना दिया, इसकी लंबाई को उसने दिया 60 मीटर और इसकी चौड़ाई को उसने दे दिया 40 मीटर। ठीक है, उसने कहा इसकी चौड़ाई के समानांतर एक 7 मीटर चौड़ा रास्ता बना है, चौड़ाई ये है, इसके पैरेलल में एक 7 मीटर चौड़ा रास्ता बना है, 7 मीटर चौड़ा रास्ता बना है। अब वो आपसे पूछेगा, फिर से पूछेगा कि भाई रास्ते का क्षेत्रफल बताओ, आपसे पूछेगा, फिर से आपसे पूछेगा रास्ते का क्षेत्रफल बताओ। दूसरा आपसे पूछेगा कि शेष भाग का क्षेत्रफल बताओ, शेष भाग का क्षेत्रफल आप लोगों को बताना है। तो अब आप लोग मुझे बताएंगे इन दोनों क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा। <coughs> आप लोग बताएंगे <clears throat> इन दोनों क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा, फटाफट बताएंगे भाई, छोटा करना है इसे। हाँ, फटाफट मुझे बताएंगे इन दोनों क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा। रास्ता बाहर से होता तो भाई बाहर का अंदर का सारे बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लो। 5 टाइप के रास्ते होते हैं, है ना, तो वेट कर लो मेरे दोस्त, अंदर का रास्ता भी बाहर का रास्ता भी, सारे रास्ते बताऊंगा, ध्यान से समझना मेरे दोस्त। सर इन सर्किल की रेडियस एंड सरकम रेडियस बेटा वो जरूरी नहीं होती है, लेकिन अगर फिर भी पूछना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूं। इन सर्किल की जो रेडियस होती है स्केलन ट्रायंगल की, वो r is equal to area upon S होती है, डेल्टा बाई एस होती है, और capital R is equal to A B C बटे फोर डेल्टा होती है। लेकिन जरूरत नहीं है, वो सारी चीजें जो हैं वो ज्योमेट्री की चीजें हैं, तो हम ज्योमेट्री नहीं पढ़ रहे हैं, हम लोग मेंसुरेशन पढ़ रहे हैं। ठीक है, रास्ते का क्षेत्रफल कैसे निकलेंगे भाई, कौन सा है रास्ता, तो आप कहेंगे यही तो रास्ता है। तो रास्ते की लंबाई कितनी है, तो आप कहेंगे रास्ते की लंबाई ये है। अच्छा ये कितनी है, जितनी इस मैदान की चौड़ाई है। मैदान की चौड़ाई कितनी है, 40 है। तो क्या रास्ते की भी लंबाई 40 हो जाएगी, क्योंकि जितना ये है उतना ही तो ये है। रास्ते की लंबाई 40 हो चुकी है, रास्ते की चौड़ाई 7 है, तो क्या आप लोग दावा ठोक के कह सकते हैं कि इस केस में रास्ते का जो क्षेत्रफल होगा वो 280 मीटर स्क्वायर होगा? क्या आप लोग दावे के साथ कह सकते हैं कि इस केस में रास्ते का जो क्षेत्रफल होगा वो 280 मीटर स्क्वायर होगा?
लेकिन अगर मैं आप लोगों से कहूं, अगर मैं आप लोगों से कहूं शेष भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, यानी ये तो आपके समझ में आ चुका है कि वो इसकी बात कर रहा है मेरे साथी, इसकी बात कर रहा है, तो ये कैसे निकलेगा? पूरे क्षेत्रफल में से पूरा क्षेत्रफल, पूरी लंबाई 60 है, पूरी चौड़ाई 40 है, तो पूरा क्षेत्रफल जो है वो 2400 आ जाएगा। उसमें से अगर रास्ते का क्षेत्रफल घटा दूं, 280 सेंटी, 280 मीटर स्क्वायर घटा दूं, तो 2120 जो है, 2120 जो है वो आप लोगों के पास शेष भाग का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। शेष भाग का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। क्या इन दूसरे रास्ते में कोई दिक्कत है? क्या इन दोनों रास्ते में कोई दिक्कत है? क्वेश्चन मोस्ट मतलब रेयरली यहां से पूछा जाएगा, बहुत कम यहां से पूछा जाएगा। इन दोनों से क्वेश्चन जो पूछा जाता है हमेशा तीसरे टाइप के रास्ते से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो हमेशा तीसरे टाइप के रास्ते से पूछा जाता है। कैसे बच्चा ध्यान से सुनिएगा, थर्ड टाइप का रास्ता है, इंपोर्टेंट रास्ता है। टोटल पांच रास्ते हम लोग पढ़ रहे होंगे। इंपोर्टेंट रास्ता है, बहुत प्यारा क्वेश्चन यहां से बनता है, आसान क्वेश्चन दोस्त यहां से बन रहा होता है। ठीक है, समझ में नहीं आया बेटा, समझो ना। रास्ते का क्षेत्रफल, इस वाले पार्ट का क्षेत्रफल आप लोग लोगों को निकालना है। क्षेत्रफल आप लोग जानते हैं लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। ये बताइए इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई उतनी है जितनी मैदान की चौड़ाई है। मैदान की चौड़ाई 40 दी है तो क्या इसकी भी लंबाई 40 हो जाएगी? लंबाई 40 है, चौड़ाई 7 है, तो 40 गुणा 7, लंबाई गुणा चौड़ाई, इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। पूरे क्षेत्रफल में से रास्ते को अगर साफ कर दोगे तो क्या शेष भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा? पूरा क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई कर दिया, पूरा क्षेत्रफल, उसमें से रास्ते का क्षेत्रफल घटा दिया, 280 घटा दिया, तो शेष भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक है भाई, चलिए इस क्वेश्चन को देखिए थोड़ा सा। थर्ड पार्ट क्या कहना चाह रहा है? थर्ड पार्ट ये कहना चाह रहा है कि एक आप लोगों के पास ना कोई भी एक आयताकार मैदान दिया हुआ है, इसकी लंबाई के समानांतर एक सात मीटर चौड़ा रास्ता है। कितने मीटर? सात मीटर चौड़ा रास्ता है। इसकी चौड़ाई के समानांतर भी एक सात मीटर चौड़ा है, जो एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं, जो एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं। यानी इस आयताकार मैदान के अंदर जो है वो दो रास्ते बने हुए हैं, इस एक लंबाई के समांतर रास्ता है और एक चौड़ाई के समांतर रास्ता है। ठीक है, यहां से वो दो चीजें पूछ सकता है। पहली चीज वो आपसे पूछ सकता है भैया रास्ते का क्षेत्रफल कितना होगा, ये जो दो रास्ते बने हुए हैं इनका क्षेत्रफल कितना होगा। या दूसरी चीज वो आपसे पूछ सकता है कि इन रास्तों से अलग शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा।
इन रास्तों से अलग शेष भाग का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? वो आपसे ये दो क्वेश्चन बेटा पूछ सकता है। पहला क्वेश्चन उसने क्या कहा? पहला क्वेश्चन उसने ये कहा कि रास्तों का क्षेत्रफल बताइए, इन दोनों रास्तों का क्षेत्रफल बताइए। दूसरा क्वेश्चन उसने ये कहा कि शेष भाग का क्षेत्रफल मुझे बताइए कि शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा। तो ध्यान से सुनिएगा मेरे साथी, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अगर वो रास्ते का क्षेत्रफल पूछना चाहता है तो क्या वो इन दोनों रास्तों का क्षेत्रफल पूछना चाह रहा है? एक रास्ता तो ये हो गया और एक रास्ता दोस्त ये हो गया। क्या इन दोनों का क्षेत्रफल पूछना चाह रहा है? अगर मैं आप लोगों से ये कहूं, अगर मैं आप लोगों से ये कहूं मेरे साथी कि इसका क्षेत्र, इसका रास्ता हम लोग कैसे निकालेंगे, तो आप कहेंगे इसकी लंबाई कितनी है। मैं कहूंगा देखो बेटा, लंबाई तो इसकी साठ ही दी हुई है, लंबाई तो साठ दी है और चौड़ाई जो दी है आयताकार मैदान की वो चालीस मीटर दी हुई है। तो अब मुझे बताइए इन रास्तों का क्षेत्रफल कितना होगा, इन रास्तों का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए ध्यान से सुनना मेरी बात को। जब आप इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालते हैं तो इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है ये, और ये किसके बराबर है? मैदान की लंबाई के बराबर है जो कि साठ मीटर है। इसकी चौड़ाई कितनी है? सात दी हुई है। तो क्या इस रास्ते का क्षेत्रफल चार सौ बीस आ जाएगा? तो आपने कहा जी बिल्कुल आ जाएगा। फिर आपने इस रास्ते का क्षेत्रफल निकाला। इस रास्ते का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा? इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है इसके बराबर जो कि चालीस है, और इसकी चौड़ाई कितनी है जो कि सात है। तो क्या इस रास्ते का क्षेत्रफल दो सौ अस्सी आ जाएगा? ठीक है, आपने दोनों को जोड़ लिया तो आपने कहा दोनों रास्तों का क्षेत्रफल सात सौ मीटर स्क्वायर आ गया। लेकिन एक चीज आप लोग महसूस करो, वो चीज कौन सी है? जब आप इस रास्ते का क्षेत्रफल निकाल रहे थे तब भी आपने इसको काउंट कर लिया था, जब आप इस रास्ते का क्षेत्रफल निकाल रहे हो तब भी आपने इसको काउंट कर लिया है। यानी ये वाला पार्ट जो है क्या वो इससे दो बार आप लोग काउंट कर चुके हो? तो क्या एक बार आप लोगों को घटाना होगा इसका क्षेत्रफल? अगर टोटल में से इसकी लंबाई कितनी है भाई? इसकी लंबाई सात है। इसकी चौड़ाई कितनी है भाई? इसकी चौड़ाई भी सात है। तो लंबाई की गुणा चौड़ाई में कर देंगे, यानी उनचास को घटा देंगे, तो क्या आप कह सकते हैं रास्तों का जो क्षेत्रफल आएगा वो छह सौ इक्यावन मीटर स्क्वायर आएगा? क्या आप लोग कह सकते हैं, क्या आप लोग कह सकते हैं रास्तों का जो क्षेत्रफल आएगा वो छह सौ इक्यावन मीटर स्क्वायर आएगा? क्या ये बात आपको समझ में आ चुकी है? तो आप कहेंगे जी बिल्कुल समझ में आ चुकी है। आपने क्या किया, आपने इसका क्षेत्रफल निकाला, इसका क्षेत्रफल निकाला और उसमें से इसके कॉमन क्षेत्रफल को घटा दिया, तो आपके पास रास्ते का क्षेत्रफल आ जाएगा।
लेकिन क्या हमें इतना करना जरूरी था? क्या हमें इतना करना जरूरी था? जब भी आप लोगों को दो रास्ते दिए हुए हों और दोनों एक दूसरे को समकोण पर काट रहे हों, यानी इस टाइप की इमेज बनी हुई हो, तो आप लोग रास्ते का क्षेत्रफल डायरेक्टली इस फॉर्मूले से निकाल देना। आप लोग डायरेक्टली इस फॉर्मूले से रास्ते का क्षेत्रफल निकाल देना। ये x क्या होती है? x होती है रास्तों की चौड़ाई जो कि सात दी हुई है। L क्या होती है? मैदान की लंबाई जो कि साठ दी हुई है। B क्या होती है? मैदान की चौड़ाई। और X क्या होती है? रास्तों की चौड़ाई। ठीक है, साठ और चालीस सौ, सौ में से सात जाएगा तो तिरानवे बचेगा। नौ तिया सत्ताईस को सात हासिल लगे दो, तिरानवे तो बचेगा। तिरानवे के सात में करेंगे, अच्छा ये बाहर सात है, ये नौ नहीं है सात है। तिरानवे की सात में करेंगे तो सात तिया इक्कीस होगा, हासिल दो, नौ सत्ते तिरसठ और दो पैंसठ हो जाएगा। क्या डायरेक्टली आप लोगों का आंसर आ जाएगा? तो जब भी आप लोगों को दो रास्ते दिए हुए हों, दोनों एक दूसरे को समकोण पर काट रहे हों, तो बेटा इस वाले फॉर्मूले को लगा देना, X L plus B minus X होता है। और एक्स क्या होता है? एक्स होता है रास्ते की चौड़ाई। एक्स क्या होता है? रास्ते की चौड़ाई। एल क्या होता है? मैदान की लंबाई। क्या होता है? एल जो होता है वो मैदान की लंबाई होता है। बी क्या होता है? मैदान की चौड़ाई होता है। क्या होता है? मैदान की चौड़ाई होता है। कब लगता है? जब ये दोनों एक दूसरे को समकोण पर काट रहे हो। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई क्या? शेष भाग का क्षेत्रफल आप लोग निकाल लेंगे। अगर x सेम ना हो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, फिर इससे जाना। अगर x सेम ना हो तो इस फॉर्मूले को मत लगाना। रास्ते की चौड़ाई अगर अलग अलग दी हुई है तो फिर इस फॉर्मूले से जाना। पहले इसका क्षेत्रफल निकालना, फिर इसका क्षेत्रफल निकालना, फिर इस रास्ते की चौड़ाई की इस रास्ते की चौड़ाई में गुणा कर देना, उसको घटा देना, तो फिर आ जाएगा शेष भाग का क्षेत्रफल। ठीक है, हाँ मेरी बात समझ में आ गई क्या? बहुत शानदार, बहुत शानदार। अब शेष भाग का क्षेत्रफल आप लोग निकाल लेंगे। पूरी लंबाई कितनी है? साठ है, पूरी लंबाई चालीस है, तो आप लोग साठ की गुणा चालीस में क्या पूरा क्षेत्रफल चौबीस सौ आ जाएगा। और पूरे क्षेत्रफल में रास्ते का क्षेत्रफल आप लोग घटा दोगे तो तेरह सौ उनचास नहीं अठारह सौ, सत्रह सौ उनचास जो है वो इसका क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। तो अगर पूरे के क्षेत्रफल में से, पूरे के क्षेत्रफल में से मैं रास्तों का क्षेत्रफल घटा दूं तो मैं आप लोगों से कह दूं सत्रह सौ उनचास आ जाएगा। बेटा बता तो दिया, रेसलिंग, एक रास्ते में से दूसरे की ब्रेथ कम कर दें। ठीक है भाई, बहुत शानदार, कंफ्यूजन क्रिएट हो गया। बताओ कहाँ कंफ्यूजन क्रिएट हो गया, फटाफट मुझे बताओ कहाँ कंफ्यूजन क्रिएट होगा। भाई कंफ्यूजन क्रिएट तो किया ही नहीं है, आप देख रहे हो कि ये दो बार दो बार काउंट हो चुका है, और अगर दोनों के क्षेत्रफल में से इसके क्षेत्रफल को घटा दोगे तो सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। सर एक्स अगर अलग अलग हो, लो एक्स अलग अलग का ले लो बेटा एक क्वेश्चन। ये आपके पास एक आयताकार मैदान है, इसकी लंबाई 60 मीटर है, इसकी चौड़ाई जो है वो 40 मीटर है, एक रास्ता जो है वो 7 मीटर चौड़ा है और एक रास्ता जो है वो 5 मीटर चौड़ा है। अब मुझे बता दो रास्तों का क्षेत्रफल। बेटा सीखा होता तो शायद ये क्वेश्चन ही नहीं पूछ रहे होते, आप ना रटने की कोशिश कर रहे हो। ठीक है, कैसे निकालेंगे भाई? इस वाले रास्ते का क्षेत्रफल निकालो पहले, तो आप कहेंगे लंबाई गुणा चौड़ाई। लंबाई कितनी है 60, चौड़ाई कितनी है 7, तो इस वाले का क्षेत्रफल आएगा 420 मीटर स्क्वायर। इस वाले का क्षेत्रफल बताओ, लंबाई कितनी है, ये लंबाई कितनी है 40 के बराबर है, और इसकी चौड़ाई कितनी है 5 है, तो क्या इसका क्षेत्रफल 200 मीटर स्क्वायर आएगा। टोटल आ गया 620 मीटर स्क्वायर। लेकिन एक चीज आप ये देखो, क्या इसको आपने दो बार काउंट कर लिया है? क्या इसको आपने दो बार काउंट कर लिया है? तो भाई एक बार तो घटाना होगा। लंबाई कितनी है इसकी 7, चौड़ाई कितनी है इसकी 5, तो 7 पंजे 35 आपको घटाना होगा, तो आप लोग कह देंगे 585 मीटर स्क्वायर आएगा। तो चाहे लेंथ अलग अलग दी हो, ब्रेथ जो है ये वाली अलग अलग दी हो, चाहे सेम दी हो, बस यहां फॉर्मूला नहीं लगा पाओगे। ये बात समझ में आ गई क्या? बहुत शानदार। अब देखिए बेटा चौथे टाइप का रास्ता, केवल 5 टाइप के रास्ते हैं, 5 टाइप्स के केवल रास्ते हैं मेरे दोस्त। चौथे टाइप का रास्ता बता रहा हूं जब रास्ता अंदर की साइड हो, और पांचवें टाइप का रास्ता होगा जब रास्ता बाहर की साइड हो। फोटो कैसे बनेगी? एक आपके पास जो है, एक आपके पास जो है आयताकार मैदान है, ये आयताकार मैदान है, ठीक है। आयताकार मैदान आपको दे दिया और इसकी लंबाई जो है वो 60 मीटर आप लोगों को दे दी, और इसकी चौड़ाई जो है वो 40 मीटर आप लोगों को दे दी। इसके बाहर एक रास्ता बना हुआ है, इसके बाहर एक रास्ता बना हुआ है, उस रास्ते की चौड़ाई 5 आप लोगों को दे दी, 5 मीटर। तो आपसे रास्ते का क्षेत्रफल पूछना चाह रहा है। ये लास्ट टाइप का रास्ता है, देखिए, ठीक है।
रास्ते का क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये होता है बेटा, जब भी कोई रास्ता बाहर की साइड बना होता है, किसी भी आयताकार मैदान के बाहर की साइड बना होता है तो उसका फॉर्मूला ये होता है। और जब भी कोई रास्ता अंदर की साइड बना होता है, जैसे ये आयताकार मैदान है, इसके अंदर की साइड एक रास्ता बना होता है, तो उस रास्ते का क्षेत्रफल जो होता है वो ये होता है। उस रास्ते के क्षेत्रफल में बस यहां माइनस आ जाएगा। अगर रास्ता अंदर बना होगा तो यहां माइनस आ जाएगा, अगर रास्ता बाहर बना होगा तो यहां प्लस आ जाएगा। ठीक है, रास्ता अगर बाहर बना है, बाहर बने रास्ते का क्षेत्रफल जो है वो ये आ जाएगा, बाहर बने रास्ते के क्षेत्रफल में यहां प्लस आएगा। और अगर अंदर रास्ता बना है, अंदर रास्ता बना है तो इसमें माइनस आएगा। एक बच्चा कह रहा है सर बीच में तो बीच में तो यहाँ वर्ग बन रहा है। बेटा वर्ग बनो या कुछ भी बनो, वर्ग भी तो आयत ही होता है। वर्ग की लंबाई की गुणा वर्ग की चौड़ाई में कर रहे हैं तो क्या क्षेत्रफल नहीं निकल के आ जाएगा? तो वर्ग भी एक आयत ही होता है। ठीक है, तो अब आप लोग देखिए दोनों का क्षेत्रफल अब आप लोग निकाल लेंगे। अंदर बने, देखिए यहां ध्यान से, x क्या होता है? रास्ते की चौड़ाई जो कि पांच है। L क्या होता है? मैदान की लंबाई। B क्या होता है? मैदान की चौड़ाई। X पांच पांच दूनी दस हो जाएगा। साठ और चालीस एक सौ दस, एक सौ दस और साठ और चालीस सौ और दस एक सौ दस, एक सौ दस की गुणा दस में, तो यहाँ जो एरिया आ जाएगा वो ग्यारह सौ मीटर स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ जो एरिया आएगा, यहाँ वैल्यू पुट कर देना, लंबाई जो है वो मेरे दोस्त साठ मीटर है, चौड़ाई जो है वो चालीस मीटर है और रास्ते की चौड़ाई जो है वो पांच मीटर है। तो यहाँ जो एरिया आएगा वो नौ सौ मीटर स्क्वायर आ जाएगा। क्या ये चीजें समझ में आ गई? अगर बाहर रास्ता बना है तो फॉर्मूला ये लगेगा, अगर अंदर रास्ता बना है तो फॉर्मूला ये लगेगा। और इससे पहले तीन टाइप के फॉर्मूले मैं आप लोगों को बता चुका हूं। क्या ये चीजें आप लोगों के समझ में आ चुकी हैं? एक बार समझ में आ चुकी हैं तो दोस्त दिल से स्वागत किया जाए कि हाँ ये चीजें जो है वो आपके समझ में आ चुकी हैं। सूत्र कहां से आया है फर्क नहीं पड़ता बेटा, कहां से आया है कहां से नहीं, सूत्र याद करना है। और अगर सूत्र याद नहीं करोगे तो बेटा ये मेथड से भी हो जाएगा। क्या ये चीजें आप लोगों को समझ में आ चुकी हैं? फटाफट से बताइए भाई। बहुत शानदार, बहुत शानदार। कितने लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया है अभी और लाइक करना चाहते हैं? जो नहीं करना चाहते हैं उनके लिए तो खैर कुछ कोई बात है ही नहीं। कितने लोगों ने लाइक नहीं किया है और वो लाइक करना चाहते हैं? अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। और नहीं करना चाहते हैं तो दोस्त जरूरत ही नहीं है मेरे साथी। चलिए बताइए क्या ये चीज़ें समझ में आ गई? तो आज हम लोगों ने जो है वो ये चीज़ें पढ़ ली हैं मेरे दोस्त, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली हैं। मैं इसकी पीडीएफ आप लोगों को दे दूंगा मेरे साथी, जो ये पीडीएफ है आप लोगों के सामने।
कल जो है यहीं से हम लोग कंटिन्यू कर रहे होंगे, वर्ग पढ़ेंगे और ज़्यादा बड़ा जो है वो चैप्टर नहीं होगा, अगले तीन दिन में ख़त्म हो जाएगा। ठीक है मेरे साथी, आज के लिए इतना ही। आज के लिए मेरे दोस्त इतना ही। कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन मेरा बनता है आपसे होमवर्क में देने का, एक क्वेश्चन आपसे बनता है होमवर्क में दे देना देने का। जो चीज पढ़ा चुका हूं उसी से एक क्वेश्चन देने जा रहा हूं मेरे साथी, उसी का एक क्वेश्चन होगा। कोशिश करना कि सारे लोग जो है उसका जवाब दे पाए, सारे लोग जो है वो उसका जवाब दे पाए, ऐसी आपको कोशिश करनी है। ठीक है, ये रहा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में एक क्वेश्चन पूछा है, उम्मीद करूंगा कि आप लोग इसका जवाब देंगे, नहीं देंगे तो दोस्त कल की शुरुआत जो है हम लोग इसी से कर रहे होंगे। बाकी कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा। कोशिश की है आपको एक एक चीज समझाने की, बस मैं ये कहूंगा कि बीच में क्लास मत छोड़ देना, पीछे को मत टाल देना कि हम पीछे कर लेंगे, रिकॉर्डेड फॉर्म में देख लेंगे। दोस्त नहीं करना है। मेंसुरेशन में मैं जैसे बोलता हूं वैसे करो। जिस दिन हम चैप्टर खत्म करेंगे उस दिन आप लोग ये सोचेंगे कि हाँ अब हम लोगों को मेंसुरेशन हो गया है। ठीक है, मैं ये आप लोगों से प्रॉमिस करता हूं। ठीक है भाई, ओके, टाटा बाय बाय। आराम से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए दोस्त। और जिन बच्चों ने क्लास को लाइक नहीं किया है और वो करना चाहते हैं, अच्छी लगी है तो जरूर करिएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा। ठीक है, अच्छा भला बुरा जैसा हो जेन्युइन फीडबैक दीजिएगा। आपका हर एक फीडबैक जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है दोस्त, ओके, टाटा बाय बाय।